Hello friends, welcome back to another video. उम्मीद करता हूँ आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ School Management Website कैसे बनाई जाती है उसके बारे में डिटेल में बात करने वाला हूँ, आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। ये वेबसाइट उन लोगों के लिए बहुत यूजफुल होने वाली है जिनका अपना खुद का स्कूल है या फ्यूचर में प्लान करें स्कूल बनाने के बारे में, या फिर आप लोग फ्रीलांसिंग करते हैं या फिर वेब डेवलपमेंट वर्क करते हैं, तो आप लोगों के पास अगर ऐसा कोई प्रोजेक्ट आता है या फिर आया है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर मैं पूरा डिटेल में सब कुछ बताने वाला हूँ। जो तरीका मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ उसमें मल्टीपल स्कूल को भी ऐड कर सकते हैं। स्कूल के अंदर जितनी भी चीज़ें होती हैं, स्टाफ होता है, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो अकाउंटेंट हो, लाइब्रेरियन हो, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट हो या फिर स्टूडेंट हो। स्टूडेंट का लॉगिन का ऑप्शन रहेगा, टीचर का लॉगिन का ऑप्शन रहेगा, इवन पेरेंट भी लॉगिन करके चेक कर सकते हैं कि उनके स्टूडेंट का क्या अपडेट चल रहा है। एंड इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे क्लासेस होते हैं, सेक्शन होते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होते हैं, ऑनलाइन फीस पेमेंट का ऑप्शन होता है, इंक्वायरी होती है, जैसे लॉगिन होता है, सब कुछ मैंने आपको बताया ही है। इवन जो आपका क्लास होता है, क्लास का Timetable हो गया, चाहे एग्जाम होने वाला एग्जाम के बारे में, एग्जाम के Results हो गए, एग्जाम का जो Timetable होता है, Admit Card होता है, सारी चीज़ें कंप्लीट जो एक स्कूल के अंदर होती हैं सारी आज के इस वीडियो में आप लोगों को डिटेल में जानने को मिलने वाली है। तो अगर आप लोग ऐसा कुछ प्लान कर रहे हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को शुरू से क्लास तक पूरा देख लेना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि एक एक स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अलग अलग बहुत सारे मॉड्यूल हैं इसके अंदर। तो ये बेसिकली वीडियो जो हमारी है मेन डेवलपमेंट के ऊपर है, इसकी जो फंक्शनैलिटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो उसके ऊपर ही मैं अपना ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। डिजाइनिंग के ऊपर भी हम बात करेंगे, मगर मेन जो इस वेबसाइट में होता है, स्कूल की वेबसाइट्स के अंदर होता है, वो होता है डेवलपमेंट वर्क। उसमें जो मॉड्यूल्स होते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले सारे बताए हैं। तो ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम डिटेल में करने वाले हैं। अगर आप लोग सब कुछ सीखना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से क्लास तक पूरा देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, लोगों के साथ शेयर जरूर करना, और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। चलते हैं मेरी लैपटॉप स्क्रीन के अंदर। सबसे पहले मैं आपको डेमो वेबसाइट दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि इतनी लंबी वीडियो जो बनने वाली है ये आपके मतलब की है या फिर नहीं है। तो चलते हैं मेरी लैपटॉप स्क्रीन के अंदर, वहाँ पर पहले आपको डेमो वेबसाइट दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, हम अपनी लैपटॉप स्क्रीन के अंदर यहाँ पे आ चुके हैं। सबसे पहले चलते हैं अपनी डेमो वेबसाइट को देखते हैं। ये हमारी डेमो वेबसाइट जिसमें कि टॉप में आप देख रहे हैं एक स्ट्रिप है, टॉप स्ट्रिप कह सकते हो इसको, टॉप सेक्शन कह सकते हो, जिसमें कि for admission inquiry call this number, toll free number दे सकते हैं। एंड यहाँ पे ऊपर स्टूडेंट एंड टीचर लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके स्टूडेंट या फिर टीचर लॉगिन कर सकते हैं। और ये स्कूल के सोशल नेटवर्क्स के कुछ लिंक हो सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम के। एंड उसके नीचे यहाँ पे हमारा मेन्यू सेक्शन आता है, जिसमें कि हमारा लोगो और नेविगेशन मेन्यू वगैरह आते हैं, जिसमें कि लेफ्ट साइड में हमारा स्कूल का लोगो रहेगा, जिस पर क्लिक करके मतलब मेन होम पेज का ही लिंक होता है इसके ऊपर। एंड राइट साइड में यहाँ पे हमारे नेविगेशन है, जैसे कि होम हो गया, अकेडमिक्स हो गया, एक्टिविटीज़ हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, ऑनलाइन एडमिशन किसी को कराना है उसका ऑप्शन हो सकता है। एंड उसके साथ में यहाँ पे ऑप्शन है पे फी ऑनलाइन, जिसमें कि पेमेंट का सीधा पेमेंट का ऑप्शन रहेगा। एंड यहाँ पे आके पेमेंट सक्सेसफुल स्टूडेंट की कर सकते हैं पेरेंट्स। एंड उसके नीचे यहाँ पे बैनर का सेक्शन है, जिसमें कि बैनर फिक्स पोजीशन पे रखा है मैंने। और यहाँ पे ऊपर कोई भी हेडलाइंस हो सकती हैं, टेक्स्ट हो सकता है, कुछ भी आपकी टैगलाइन हो सकती है। और उसके नीचे small description and our academics पे क्लिक करके सीधा उस पेज पे हम रीडायरेक्ट करवा सकते हैं। Then उसके नीचे यहाँ पे लर्निंग बिगिंस विद अस, मतलब अबाउट अस टाइप भी हो सकता है, या फिर आप कुछ और कंटेंट शो करना चाहो उसके मतलब डिज़ाइन के ऊपर भी मैं आपको बात करूँगा।
ये आपको जो भी डिज़ाइन दिख रहा होगा बहुत ही सिंपल सोबर सा डिज़ाइन दिख रहा होगा फिलहाल आपको जिस हिसाब से लग रहा होगा ये, मगर क्योंकि स्कूल्स की जो वेबसाइट होती है उनमें मेन फोकस होता है उनके जो डेटाबेस है या फिर उसमें जो फंक्शनैलिटीज़ होती है उसके ऊपर होता है, बट हम डिज़ाइन के ऊपर भी बात करेंगे। एंड मैंने अपने चैनल के ऊपर एलिमेंट्री डिज़ाइनिंग के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, तो वो भी मैं आपको ट्यूटोरियल के अंदर ही बताऊँगा कौन सी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं, सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। एंड उसके नीचे यहाँ पे स्कूल के बारे में जो भी उसका है two K plus current enrolment, qualified staff, club activities, बाकी सारी चीज़ें जो होती हैं। एंड स्कूल की पिक्चर, इस पर क्लिक करके आप वीडियो भी ओपन करवाना चाहो वो भी करवा सकते हो। एंड एक कुछ कह सकते हो कि कुछ कोर्स टाइप का हो गया सेक्शन। और करिकुलम ओवरव्यू में यहाँ पे आप इस तरह से देख रहे हैं how mouse over पे इमेज फ्लोट करती है और उसमें उसका कलर बढ़ जाता है, थोड़ा लाइट होता है बाद में डार्क हो जाता है। एनिमेशन टाइप का थोड़ा है माउस ओवर पे। और उसमें यहाँ पे कंप्यूटर साइंस, फाइन आर्ट्स जो कि उनके सब्जेक्ट्स वगैरह होंगे उसके बारे में दिखा सकते हैं। एंड उसके नीचे यहाँ पे थोड़ा एक सेक्शन है, थोड़ा इस तरीके से स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ से रिलेटेड है। यहाँ पे athlete, in house publications, performing arts and music, इस तरह का सेक्शन। एंड then उसके नीचे यहाँ पे एक सब्सक्राइब का ऑप्शन है, wish to know more about admission and update, subscribe now, इस तरीके का ऑप्शन है। एंड उसके नीचे सिंपल सा हमारा फुटर, मतलब डिज़ाइन आपको बहुत सिंपल सा लग रहा होगा, बट इसके अंदर की जो बाकी चीज़ें हैं वो बहुत मेन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मगर हम डिज़ाइन के ऊपर भी बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, उसके बारे में भी आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताऊंगा। कुछ चेंज करना हो तो वो कैसे होगा वो सब कुछ आपको डिटेल में जानने को मिलेगा। अबाउट इसका पेज भी बहुत सिंपल सोबर से रखा है, कुछ ज़्यादा खास इसमें चेंजेस नहीं किए हैं मैंने। एंड इसी तरीके से यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्ट का एक पेज है जिसमें कि किसी को कुछ इंक्वायरी करनी है कॉन्टैक्ट से रिलेटेड यहाँ पे सबमिट करके सीधा इंक्वायरी कर सकता है। और एक्टिविटी से रिलेटेड भी एक पेज है, एकेडमिक से रिलेटेड एक पेज है, अलग अलग तरह के मैंने कुछ इस तरीके से पेज बना रखे हैं। तो मैंने जैसे आपको कहा कि डिज़ाइनिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं किया है मैंने, मगर डिज़ाइनिंग भी बहुत अच्छी बन सकती है। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि मैं आपको ट्यूटोरियल बताऊँ, मेन ये फंक्शनैलिटी वाला ट्यूटोरियल है जिसमें कि स्कूल से रिलेटेड जो जो मेन मेन फंक्शनैलिटीज़ होती हैं उन सब के ऊपर हम बात कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे चाहे उसकी लॉगिन से रिलेटेड ऑप्शन हो, चाहे वो online fee submission से रिलेटेड हो, ऑनलाइन एडमिशन से रिलेटेड हो, किसी को कुछ इंक्वायरी करनी है एडमिशन से रिलेटेड उससे रिलेटेड हो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि डिटेल में आपको जानने को मिलने वाली है। अगर मैं आपको इसका डैशबोर्ड भी दिखाना चाहूँ तो डैशबोर्ड के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें आपको दिखा सकता हूँ। जैसे मैंने लॉगिन कर रखा है अपने WordPress के डैशबोर्ड के अंदर, ये हमारी डेमो वेबसाइट जो कि मैंने आपको दिखाई है उसका मैंने लॉगिन कर रखा है, जिसमें कि school management का ऑप्शन होता है, स्कूल क्लासेस सेक्शन सेटिंग्स, उस स्कूल्स की इंक्वायरी सेटिंग, एकेडमिक के अंदर dashboard, class section, subject, time table, attendance, school leave, materials, homework, notice board, event, live classes, staff rating and dashboard, admission, student I card, promote कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, सर्टिफिकेट्स हो गए, नोटिफिकेशंस हो गए। एडमिनिस्ट्रेटर के अंदर बहुत सारे चीज़ें होती हैं, एडमिन हो गया, उनके रोल्स हो गए, स्टाफ की लिस्ट हो गई, स्टाफ की Attendance हो गई, स्टाफ की लीव्स हो गई, और स्टाफ की लिस्ट में आप स्टाफ में यहाँ पे आप बहुत सारे एंड रोल्स में आके बहुत सारे आप स्टाफ क्रिएट कर सकते हो, लाइक टीचर हो गया, प्रिंसिपल हो गया, लाइब्रेरियन हो गया, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का हो गया, अकाउंटेंट हो गया, इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। एंड अकाउंटिंग के अंदर यहाँ पे उनकी income, expenses, fee invoice, fees type, बहुत सारी चीज़ें। एंड एग्जामिनेशन के अंदर यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि है डैशबोर्ड है, उसका मैनेज कर सकते हो आप, एग्जाम उसके ग्रुप बना सकते हो, Admit Card इशू कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, एग्जाम के Results को आप ऑनलाइन डाल सकते हो। एंड इसी तरीके से लाइब्रेरी का भी एक ऑप्शन, आपकी स्कूल में लाइब्रेरी है उसमें बुक्स बुक्स किस किस को इशू कर रखी है, लाइब्रेरी कार्ड बनाना स्टूडेंट्स के लिए, वो सारे ऑप्शन। एंड ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो व्हीकल है वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसके रूट को हम डिफाइन कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं। हॉस्टल का भी इसमें एक ऑप्शन है, अगर आप हॉस्टल वगैरह का कुछ ऑप्शन है तो हॉस्टल भी यहाँ पे बना सकते हो, उसको भी क्रिएट कर सकते हो। तो बहुत ही डिटेल वीडियो है ये, ये सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं इस आज के इस वीडियो में, जो कि डेमो वेबसाइट थी मैंने आपको दिखा दी है। सो इस तरह की वेबसाइट आज के इस वीडियो में आप लोगों को सीखने को मिलने वाली है। उम्मीद करता हूँ आपको डेमो वेबसाइट एंड उसकी फंक्शनैलिटी पसंद आई होगी, आपको समझ आ गया होगा कि आगे जाके इस वीडियो में क्या क्या होने वाला है, क्या क्या सीखने को आपको मिलने वाला है। तो सब कुछ जानना चाहते हैं वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि बहुत सारे मॉड्यूल जैसे कि मैंने आपको बताया है, सारी चीज़ें हमें कवर करनी है, कब कौन से स्टेप पे क्या क्या चीज़ होंगी सारा मैं टाइम टाइम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वहाँ पे जाके आप उस पर्टिकुलर सेक्शन पे भी जाके उस चीज़ को देख सकते हैं एंड सीख सकते हैं। एंड वीडियो अगर आप लोगों को लंबी लग रही है तो वीडियो को फास्ट करके भी आप देखना चाहो तो देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस ट्यूटोरियल को। सो फ्रेंड्स, किसी भी तरह की वेबसाइट बनाने के लिए आपको बेसिकली दो चीज़ों की तो ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, बाकी आगे जाके उसकी फंक्शनैलिटी कैसी है उस पर डिपेंड करता है। बट किसी भी तरह की वेबसाइट हो, चाहे वो एक सिंपल वेबसाइट हो, एक बिजनेस वेबसाइट हो, एक ब्लॉग हो, एक ई कॉमर्स वेबसाइट हो, एक एफिलिएट मार्केटिंग वेबसाइट हो, किसी भी तरह की वेबसाइट के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। एक होता है Domain नेम और एक होता है होस्टिंग। अगर आपको इसके बारे में पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको नहीं पता थोड़ा सा उसके बारे में आपको बता देता हूँ। Domain बेसिकली जैसे आपको बाहर दिखाई दे रहा है S M dot webtechnicaltips dot in, ये एक सब Domain है। जैसे कि अगर मेरे Domain की बात करें तो मेरा Domain है webtechnicaltips dot com, जो कि मेरा Domain है, जिस पे कि आप जानते हो अगर मेरे वेबसाइट के बारे में या फिर मेरे यूट्यूब चैनल को आप देख रहे हैं तो मेरी जो वेबसाइट है उसका Domain नेम क्या है, webtechnicaltips dot com, ये Domain नेम है। एंड ये Domain नेम तब तक मेरा कुछ काम नहीं करेगा जब तक ये किसी होस्टिंग के साथ या फिर किसी सर्वर के साथ कनेक्ट नहीं होगा। तो वो कनेक्ट क्या होता है, वो मतलब एक सर्वर होता है जो कि चौबीस घंटे आपके लिए चलता रहता है, जिसके अंदर कि आपकी वेबसाइट का जितना भी डेटा है, चाहे वो लोगो हो, चाहे वो टेक्स्ट हो, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो पीडीएफ हो, चाहे वो ग्राफिक्स हो, कुछ भी हो, जितनी भी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं वो सारी कहाँ स्टोर होती है, होस्टिंग के अंदर, जो कि एक सर्वर होता है, चौबीस घंटे चलता है हाई स्पीड के साथ। तो Domain एंड होस्टिंग जब तक कनेक्ट नहीं होगा तब तक ब्राउज़र पे वो नहीं खुलेगा। अगर आप ये कनेक्ट कर लेंगे, Domain होस्टिंग बाय कर लेंगे, then उसके बाद ही आप सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हैं एंड दूसरों को भी अपनी वेबसाइट एक्सेस करवा सकते हैं। तो सिंपल तरीके से मैंने आपको समझा दिया कि Domain होस्टिंग किसी भी बिजनेस वेबसाइट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग अपने आप को ऑनलाइन लाना चाहते हो तो आपको एक Domain की ज़रूरत पड़ती है और उसके अंदर काम करने के लिए आपको होस्टिंग की ज़रूरत पड़ती है। एंड मैं यहाँ पे जो होस्टिंग रिकमेंड करता हूँ, मैं उसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, उसकी स्पीड अच्छी है, जो कि मेरी खुद की वेबसाइट भी उस कंपनी के ऊपर ही होस्ट है। सो, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर अभी आपको नोटपैड में भी दिखाई दे रहा होगा, सामने दिखाई दे रहा है होस्टिंग लिंक।
Webtechnicaltips dot com slash go slash Bluehost. आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करना है या फिर सिंपल आप इस डोमेन को, इस यूआरएल को ब्राउज़र पे अपने डाल सकते हैं एंड वहाँ से जाके होस्टिंग को बाय कर सकते हैं। एंड मैं ये होस्टिंग क्यों रिकमेंड करता हूँ, इसके पीछे काफ़ी सारे रीज़न है। मेरी खुद की वेबसाइट और ऑलमोस्ट मैं चार पाँच साल से इस होस्टिंग को यूज़ कर रहा हूँ, मुझे आज तक बिल्कुल भी कभी भी कोई दिक्कत नहीं आई है। एंड यहाँ पे बात की जाए अगर इस होस्टिंग की, तो जो इसका रेट है बहुत ही अफोर्डेबल है। इसका जो सपोर्ट है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है, चाहे आप कॉल पे करो चाहे आप चैट पे करो। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इसमें आपको डोमेन फ्री मिलता है फर्स्ट ईयर के लिए, पूरे एक साल के लिए बिल्कुल फ्री मिलता है डोमेन, जिसका आपको कोई चार्ज नहीं लिया जाता। फ्री में एसएसएल मिलता है, फ्री में आपको सीडीएन मिलता है। और यहाँ पे जो इनका सपोर्ट सिस्टम है, इसमें सिक्योरिटी है, वो मतलब बहुत ही अमेजिंग है। इसलिए मैं इस होस्टिंग को यूज़ भी करता हूँ, लोगों को रिकमेंड भी करता हूँ। अगर आपके पास डोमेन होस्टिंग नहीं है तो मैं आपको स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके इसी लिंक से होस्टिंग को बाय करें, क्योंकि इनकी होस्टिंग रियल में बहुत अच्छी है। तो सबसे पहली बात, यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे आप सिंपल क्लिक कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे होस्टिंग में आके शेयर होस्टिंग के ऊपर भी आप लोग क्लिक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आने के बाद आप सिंपली नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे सर्वर का लोकेशन मिलता है, यूएसए का या फिर इंडिया का। अब आपका डिपेंड करता है कि ऑडियंस कहाँ की है। इंडिया की ऑडियंस है, इंडिया में आप स्कूल के लिए कर रहे हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर किसी बाहर के स्कूल के लिए प्लान कर रहे हैं, या फिर किसी और कंट्री से आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप डिपेंड करता है उसके ऊपर, आप उसके हिसाब से यूएसए भी सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर इसकी प्लान की बात की जाए तो यहाँ पे basic plus, choice plus and pro plus, मतलब चार प्लान रहते हैं, जिसमें कि बेसिक में क्या रहता है, आपको एक वेबसाइट का ही ऑप्शन मिलता है, ठीक है। इसमें आप एक ही वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं। बट अगर आपका फ्यूचर में प्लान है कोई और ब्लॉग बनाने का या फिर कोई और भी बिजनेस है आपकी, और भी मल्टीपल वेबसाइट्स को आप लोग ऑपरेट कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा इनके चॉइस प्लस प्लान के साथ जा सकते हैं, जिसमें कि आपको unlimited website, unlimited storage, bandwidth सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, अनलिमिटेड सब डोमेन सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। डोमेन तो फ्री मिलेगा ही मिलेगा एक साल के लिए, साथ में S S L, C D N वगैरह सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। आप यहाँ पे आके सब कुछ चेक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ अगर आप सिंपल बेसिक के साथ भी जाते हैं तो सिंपल आपको सेलेक्ट के बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो रहता है कि क्रिएट अ न्यू डोमेन और सेकंड ऑप्शन है use a domain you own. इसका मतलब यहाँ ये है कि अगर आप बिल्कुल फ्रेश से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे आना है, आपका जो भी डोमेन नेम आप सोच के बैठे हैं कि मेरी वेबसाइट का डोमेन नेम ये होना चाहिए, वो यहाँ पे आके आपको सर्च करना है। और उसका यहाँ पे एक्सटेंशंस हैं, जो भी एक्सटेंशन आप रखना चाहते हैं, डॉट कॉम, डॉट इन, जो भी आप सोच के बैठे हैं, और आपको उसको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। अगर वो अवेलेबल होगा तो वो नेक्स्ट स्क्रीन पे पहुँच जाएगा। अगर किसी और ने ऑलरेडी वो बाय करके रखा हुआ है तो आप कैसे कर सकते हैं, तो आपको दोबारा कुछ और सर्च करना पड़ेगा। एंड सेकेंड ऑप्शन में क्या रहता है कि आपके पास ऑलरेडी डोमेन नेम है, आपने पहले से ही अपने बिजनेस के लिए डोमेन को सिक्योर कर रखा है, बाय करके रखा हुआ है, बस अभी आप होस्टिंग पहले आपने बाय नहीं करी थी, आप होस्टिंग बाय करके सिंपल से कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आपको डोमेन नेम डालना है, नेक्स्ट करना है, देन वो आपके Domain के साथ ये होस्टिंग कॉन्फ़िगर रहेगी। देन आपको इसका जो भी आपका नेम सर्वर है वो आपके डोमेन में जाके वहाँ पे ऐड करना होता है। देन आपकी होस्टिंग डोमेन आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। तो मैं इस स्टेप को यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मुझे कोई होस्टिंग बाय नहीं करनी, मैं खाली आपको एक प्रोसेस बता रहा हूँ। एंड यहाँ पे आने के बाद सिंपल सा है, आप गूगल से भी साइन इन कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे अपना जो बेसिक जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, नाम हो गया, लास्ट नेम हो गया, कंट्री हो गया, most important email address and phone number जो आप डालेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका अपना होना चाहिए जिसका एक्सेस आपके पास हो, क्योंकि इसी से आगे जाके आप पासवर्ड भी रीसेट करेंगे। एंड उसके बाद नीचे आना है, आपको सेलेक्ट करना है। अब आप थ्री ईयर के लिए जाना चाहते हैं, टू ईयर के लिए या फिर वन ईयर के लिए। वन ईयर के लिए जाएंगे तो टू सेवेंटी नाइन पर मंथ के हिसाब से आपको पड़ेगा और जिसका प्राइस आपका thirty three hundred forty eight rupees पड़ेगा, विदाउट टैक्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे। एंड अगर यहाँ पे आप थ्री ईयर के लिए जाते हैं, थर्टी सिक्स मंथ के लिए, तो आपको यहाँ पे six thousand eighty four rupees का पड़ेगा। तो ऑलमोस्ट बड़ा प्लान लेने में ही आपको फ़ायदा रहता है। एक साल का आपको यहाँ पे पड़ रहा था ऑलमोस्ट थर्टी थ्री हंड्रेड का, एंड वहीं तीन साल का आपको पड़ रहा है आपको छः हज़ार रुपये का। तो समझ सकते हैं कि एक साल का आपको ऑलमोस्ट फ्री पड़ जाता है अगर आप तीन साल के लिए जाते हैं। एंड उसके नीचे यहाँ पे कुछ ऑप्शन हैं, इन सब ऑप्शन की आपको फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं होती है, इसको अनटिक ही रहने देना। एंड यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको I have read agreement वगैरह सब कुछ करके सबमिट के बटन पे सिंपल आपको क्लिक करना होता है और अपनी होस्टिंग को परचेज कंप्लीट करनी होती है। देन आप जब कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद का क्या प्रोसेस रहेगा वो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। सिंपली आपको Bluehost की वेबसाइट के ऊपर जाना है जब आप बाय कर लेंगे तो। एंड यहाँ पे आने के बाद ये लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, इस लॉगिन के बटन पे आपको क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे आपका डोमेन नेम एंड पासवर्ड डालना है। बट अभी आपको पासवर्ड सोच रहे हो कि पासवर्ड हमारे पास तो है नहीं, हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए मैं यहाँ पे आपको एक स्क्रीन दिखा देता हूँ। जैसे कि आप ये देख रहे हैं स्क्रीन आपके सामने है, ऐसे ही आपके पास एक मेल आई होगी। जैसे ही आप होस्टिंग को बाय कर लेंगे तो आपके पास एक मेल आई होगी जिसमें आपका डोमेन नेम होगा, यूज़र नेम होगा, F T P user name होगा और यहाँ पे ऑप्शन होगा पासवर्ड चेंज योर पासवर्ड। आपको सिंपली उस पर क्लिक करके पहले अपना पासवर्ड चेंज करना है, मतलब कि आपको इस पर क्लिक करना है, जो स्क्रीन ओपन होगी। देन उसके बाद वहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम डालना होगा, जो कि आपका डोमेन नेम आपने बुक करते टाइम डाला होगा। एंड अब आपको अपना पासवर्ड डालना है, अब बनाना है, मतलब कि आपको अपना एक न्यू पासवर्ड क्रिएट करना होता है और इसको आपको नोट करके कहीं रख लेना है, फ्यूचर में आपके ये काम आने वाला है, ताकि आप इसे भूलो ना। तो ये यूज़र नेम और पासवर्ड वगैरह सब कुछ आपको सेव करके रख लेना है। देन जब आप क्रिएट कर लेंगे तो आप इस स्क्रीन पे आएंगे, लॉगिन करेंगे अपना डोमेन नेम, पासवर्ड और सिंपल लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे। एंड जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद अभी हम यहाँ पे WordPress हमारा ऑटोमेटिक इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। मगर उसके लिए, क्योंकि मेरा तो ये पुराना अकाउंट है, इसके अंदर बहुत सारे डोमेन हैं, बट जब आप फर्स्ट टाइम आ रहे होगे तो आपको ऐसी स्क्रीन नहीं आएगी। वो हो सकता है कि फर्स्ट टाइम आप जब आप तो आपसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछेगा, किस तरह की वेबसाइट बनानी है, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए, ब्लॉग है, वेबसाइट, सारी चीज़ें पूछेगा। आपसे थीम वगैरह के बारे में भी पूछेगा कि कौन सी थीम आपको चाहिए, किस पर्पज़ से आप कर रहे हैं, किस तरह का बिजनेस वगैरह, सारी चीज़ें पूछेगा। आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको स्किप का ऑप्शन दिखेगा एक लास्ट में नीचे, आपको सिंपल करना है स्किप दिस स्टेप. आपको दो तीन बारी ऐसा करना पड़ेगा, शायद मेरे को हो सकता है। एंड उसके बाद आप लास्ट में ऐसे स्क्रीन पर पहुंचोगे जहाँ पे कि आपको home, my site, market place इस तरह का ऑप्शन दिखेगा।
आपको सिंपल माई साइट के ऊपर क्लिक करना है। जब आप माई साइट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ तो मेरा मेरे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, बहुत सारे मेरे डोमेन सब डोमेन यहाँ पे चलते रहते हैं इसके अंदर ट्यूटोरियल में क्योंकि बनाता रहता हूँ। बट आपके केस में आपको खाली एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा जो कि आपके डोमेन नेम का होगा और उसमें मैनेज साइट का ऑप्शन होगा। आपको सिंपली क्या करना है, जब आप डोमेन होस्टिंग बाय कर लेंगे तो आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आने के बाद एक बार लॉगिन करके चेक कर लेना, मैनेज साइट पे क्लिक करना, तो यहाँ पे आने के बाद देख लेना ये सेटिंग में एच टी टी पी एस है या नहीं है, और सिक्योरिटी में आके चेक कर लेना कि यहाँ पे आपका एस एस एल एक्टिव है और उसका जो enforce H T P S active है या नहीं है। अगर नहीं होगा तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ 15-20 मिनट के लिए इसको छोड़ देना, क्योंकि अभी जस्ट आपने नया डोमेन होस्टिंग बाय किया, आपस में उनका कनेक्शन होता है, देन उसके बाद एस एस एल का आपस में कॉन्फ़िगरेशन वगैरह सब कुछ होता है, तो इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। अगर आप स्मूथ वर्क एक्सपीरियंस चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ 15-20 मिनट के लिए इसको छोड़ देना। उसके बाद आना, लॉगिन करना, यहाँ पे चेक करना एस होगा, अगर नहीं होगा तो सिंपली आपको एस डालना होगा, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। हो सकता है कि आपका ऐसे हो, आपको एस डालना पड़ेगा और उसके बाद इस पर क्लिक करके यहाँ पे भी एस डालना होगा, इसमें भी एस नहीं होगा, ठीक है, एस डालना होगा। एंड उसके बाद सिंपली सेव अपडेट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो सिक्योरिटी वाले टैब में आके कुछ चीज़ चेक करनी है, यहाँ पे जो आपका एस एस एल है ये ऑन है कि नहीं है। अगर नहीं होगा तो इसको भी ऑन करना है, इसको enforce H T T P S को भी ऑन करना है। देन इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है लॉग इन इनटू WordPress, इस पर क्लिक करना है, आप WordPress के ऊपर रीडायरेक्ट हो जाएंगे, आपका WordPress इंस्टॉल हो चुका होगा अब तक। तो यहाँ पे मैं जो आज के इस ट्यूटोरियल में जो डोमेन यूज़ करने वाला हूँ उसको फटाफट से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ मैं फाइंड कर लेता हूँ एस एम। तो ये डोमेन मैंने यहाँ पे आज के लिए बना रखा है। इस पे तो मेरा जो ऑलरेडी आपको मैंने डेमो दिखाया है अभी S M dot webtechnicaltips dot in वो चल रहा है। अभी ये बिल्कुल फ्रेश है, आपको अगर दिखाना तो मैंने साइट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ and log in into WordPress, इस पर मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। सो फाइनली गाइस हम लोग अपने WordPress के डैशबोर्ड के ऊपर आ चुके हैं। ये तो Bluehost का आपको दिखाई दे रहा होगा, ये हमारा WordPress का डैशबोर्ड है। यहीं से हमारे को अपनी पूरी वेबसाइट क्रिएट करनी है, बनानी है, ऑपरेट करनी है, सारी चीज़ें यहीं से हम कंट्रोल करने वाले हैं। तो सबसे पहले आने के बाद यहाँ पे WordPress में कुछ इसकी बेसिक सेटिंग्स होती हैं, उन सेटिंग्स को फटाफट से देख लेते हैं। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम WordPress को ऑपरेट कर रहे हैं तो बहुत सारी आपको चीज़ें दिख रही होगी, आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। एक एक चीज़ को मैं ढंग से आपको एक्सप्लेन करूंगा, साथ साथ करते रहेंगे, साथ साथ समझाता रहूँगा, तो बिल्कुल भी यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे सेटिंग पे हम क्लिक करते हैं, इसकी कुछ बेसिक सेटिंग होती है उसको फटाफट से देख लेते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको जो भी साइट का टाइटल रहेगा, जैसे कि आपका मैंने तो school management के नाम से रखा हुआ है, आपका जो भी टाइटल रहेगा, स्कूल का जो भी नाम रहेगा वो आप सिंपली यहाँ पे डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे स्कूल का मैंने यहाँ पे नाम रखा हुआ है स्टडी इंटरनेशनल स्कूल, तो मैं यहाँ पे उसको सिंपल यहाँ पे डाल देता हूँ। अगर उसकी कुछ टैगलाइन वगैरह है तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं या फिर इसको छोड़ सकते हैं। एंड इसके नीचे आपको यहाँ पे मेक श्योर ध्यान रखना है, इसमें भी और इसमें भी दोनों में एच टी टी पी एस होना चाहिए। वैसे ये बाय डिफॉल्ट H T T P S ही आएगा क्योंकि हमने पीछे सेटिंग करके आए हैं अपने डैशबोर्ड से, यहाँ से हम सेटिंग करके आए हैं। जैसे कि सिक्योरिटी टैब में मैंने आपसे करवाया था, एस एस एल का ऑन रखना है।
और यहाँ पे सेटिंग में भी हमने एस रखा था और उसके बाद नीचे वाले सेक्शन में भी एस रखा था। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एस आएगा, अगर ना आए तो आपको एस करना है। एंड यहाँ पे आपकी जो एडमिन ईमेल आईडी है वो रहेगी, इस ईमेल आईडी का एक्सेस आपके पास होना चाहिए। एंड उसके नीचे एनी वन कैन रजिस्टर का ऑप्शन आपको रखना है। एंड टाइम जोन में आने के बाद, टाइम जोन आने के बाद आपको आपकी कंट्री का टाइम जोन यहाँ पे सेलेक्ट करना है, क्योंकि मैं इंडिया से हूँ और इंडिया का जो टाइम जोन है वो कोलकाता का है, तो यहाँ से मैं कोलकाता सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद नीचे यहाँ पे आना है मुझे। एंड यहाँ पे एक चीज़ का और ध्यान रखना है, अगर आप मेरी बताए हुए रिकमेंडेड होस्टिंग से आएंगे यहाँ पे तो आपको यहाँ पे कैशे लेवल का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे भी आपको स्टार्टिंग में इसको ज़ीरो कर देना है, क्योंकि अभी हम वेबसाइट बना रहे हैं, अभी हमारी वेबसाइट डेवलपमेंट मोड पे है हम, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें बनानी है, लाइव टेस्ट करनी होती है, तो बार बार कैशे पंगे ना पड़े, इसलिए इसको लेवल टू से लेवल ज़ीरो कर देना। एंड जब आपकी साइट पूरी कंप्लीट हो जाए तो ये मेक श्योर इसको आके लेवल टू ज़रूर कर देना। तो अभी इसको ज़ीरो कर देते हैं एंड सेव चेंजेस के बटन पे सिंपल क्लिक करते हैं। एंड एक चीज़ और है यहाँ पे, इसका जो परमालिंक सेक्शन है इसमें भी एक बार फटाफट से आ जाते हैं। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको ध्यान रखना है ये पोस्ट नेम ही होना चाहिए, अगर ना हो कोई और सिलेक्टेड हो तो पोस्ट नेम कर देना और इसको सेव कर देना, क्योंकि ये S C O friendly U R L होता है हमारे वेबसाइट के लिए, तो इसको हमारे को इसी को सिलेक्ट करना होता है। एंड उसके नीचे यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जिनकी फ़िलहाल हमारे को अभी आगे जाके ज़रूरत पड़ेगी, मैं आपको बता दूंगा, साथ साथ करते रहेंगे, देखते रहेंगे। अभी एक काम करते हैं, सेटिंग होने के बाद सबसे पहले हमारे WordPress के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट काफ़ी सारे थीम एंड प्लगइन्स इंस्टॉल हमें होके मिलते हैं, तो जिसकी हमारे को शायद ज़रूरत नहीं होती है। तो अभी सबसे पहले क्या करते हैं, प्लगइन सेक्शन में जाएंगे, सारे प्लगइन्स को हम रिमूव कर देंगे। एंड इसी तरीके से अपीयरेंस में जाएंगे, जितनी एक्स्ट्रा थीम होगी उसको हम रिमूव करके अपनी जो काम की थीम है खाली उसको ही रखेंगे। तो यहाँ पे जाएंगे सेलेक्ट ऑल, एंड यहाँ पे हम जो Bluehost का प्लगइन है इसको मैं छोड़ दे रहा हूँ, क्योंकि ये अभी हम WordPress जो हम लॉगिन करके आए हैं Bluehost पैनल से ही लॉगिन करके आए हैं, वो कनेक्शन बना रहे, इसीलिए मैं यहाँ पे इसको छोड़ रहा हूँ। बाकी सबको मैं यहाँ पे डीएक्टिवेट करके डिलीट कर देता हूँ। Apply and select all, Bluehost को दोबारा अनटिक करके यहाँ पे डिलीट, अप्लाई, ओके। तो अभी हमारे जितने एक्स्ट्रा प्लगइन्स हैं हमारे को जिनकी ज़रूरत नहीं है उनको यहाँ से हमने रिमूव कर दिया है। अब बारी आती है यहाँ पे हमारे थीम सेक्शन की, उस थीम को भी जाके फटाफट से जितनी भी एक्स्ट्रा थीम है उसको हम डिलीट करके अपने काम की थीम को इंस्टॉल करते हैं। अब जाएंगे यहाँ पे अपीयरेंस में थीम के अंदर, एंड यहाँ पे आप देख रहे हैं दो तीन प्लगइन थीम यहाँ पे डले डले हमारे को मिल जाती हैं, इनकी हमारे को फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, delete, okay, select, delete, okay. अभी बेसिकली थीम और प्लगइन होते क्या, थोड़ा इसके बारे में भी आपको बताता हूँ। थीम हमारा क्या है, अभी मैं अगर आपको अपनी वेबसाइट दिखाना चाहूँ तो वेबसाइट अगर मैं यहाँ पे ओपन करूँगा विजिट साइट, तो कुछ इस तरीके की वेबसाइट हमारे को दिखाई देगी, जो कि हमारी बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्टेड थीम है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की, तो वो हमारे को दिखाई दे रही है। ठीक है, तो थीम बेसिकली हमारी वेबसाइट का डिज़ाइन होता है, उसका लेआउट होता है, किस तरीके से दिखेगा, वो सारी चीज़ें थीम से हमारे को पता चलती हैं। एंड प्लगइन क्या करता है, प्लगइन एक तरह से आपकी वेबसाइट के अंदर फंक्शनैलिटीज़ को ऐड करता है, एड ऑन्स करता है, एक तरह से कहते हो कि काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर होता है जो प्लगइन हमारे काम करता है। हमारे कुछ फंक्शनैलिटी ऐड करनी है तो हम प्लगइन्स को यूज़ करके उसमें ऐड कर लेते हैं। तो यही दोनों काम होता है थीम और प्लगइन का। तो अभी हम अपने थीम को इंस्टॉल कर लेते हैं। एक थीम बाय डिफॉल्ट हमेशा रहती है, इसको हम डिलीट नहीं कर सकते जब तक हम दूसरी थीम को इंस्टॉल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे WordPress O R G themes के अंदर हम जाएंगे। सो आज के इस ट्यूटोरियल में जो मैं थीम यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है एस्ट्रा। तो सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है और यहाँ पे आप पहली पहली थीम देख रहे हो एस्ट्रा के नाम से। इस पर आपको सिंपल क्लिक करना है इंस्टॉल, एंड इंस्टॉल होने के बाद सिंपली आपको इसको करना है एक्टिवेट। अब ये एक्टिवेट हो चुकी है तो हम इसको अब चाहें तो हम इसको हम डिलीट कर सकते हैं। तो इसको सिंपल क्लिक सेलेक्ट करके डिलीट ओके कर देंगे, क्योंकि एक थीम हमेशा एक्टिवेट रहेगी। अभी हमारी ये थीम एक्टिवेट हो चुकी है। तो एस्ट्रा का अपने आप में एक प्लगइन है जो कि है स्टार्टर टेम्पलेट्स के नाम से। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको इसको यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाते हैं बने बनाए। तो सिंपली आपको गेट स्टार्टेड के बटन पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे हमारा जो स्टार्टर टेम्पलेट था वो इंस्टॉल हो चुका है। जैसे कि आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में आपको दिखाई दे रहा है स्टार्टर टेम्पलेट। एंड यहाँ पे हमारी वेबसाइट को अगर देखेगा तो हमारे को वेबसाइट नहीं दिखेगी, हमें कमिंग सून पेज दिखाई देगा। जैसे कि अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ, यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ डोमेन को और यहाँ पे इंकॉग्निटो मोड में जाता हूँ और यहाँ पे सिंपल इसको पेस्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आपको कमिंग सून पेज दिखाई देगा, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमारी होस्टिंग में भी कमिंग सून पेज ही ऑन हो रखा है, इस तरीके से दिखाई देगा। बट अभी मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो मुझे दिखाई दे रही है मेरी वेबसाइट, क्योंकि मैंने यहाँ पे WordPress लॉग इन कर रखा है, इसलिए सिर्फ मुझे दिखाई दे देगा जो भी मैं काम करूँगा, बट रियल टाइम में किसी को नहीं दिखाई देगा। तो ये सब चीज़ें करने के लिए ठीक पहले आपको कमिंग सून पेज से आपको लॉन्च योर वेबसाइट पे क्लिक करना है। यहाँ पे once you ready launch your website, जब आपकी वेबसाइट बन जाए तो आपको लॉन्च यहाँ से करना है। मैं पहले कर लेता हूँ ताकि मुझे बाद में ना करना पड़े। आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे करना होगा। लॉन्च विद कॉन्फिडेंस, इस पर क्लिक करना है, लॉन्च योर साइट। तो यहाँ पे आपकी साइट लॉन्च हो चुकी है। अभी आप दोबारा से इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। आपको जो भी थीम आपने डाली है वो थीम आपको यहाँ पे दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। अभी आप देख रहे हैं कमिंग सून पेज हट चुका है और वो थीम भी चेंज हो चुकी है हमारी, जो हमने चेंज करी है। अब इस तरह से थीम का डिज़ाइन हमारा कुछ दिख रहा है। तो यहाँ पे इसको बंद कर देते हैं, इसको भी बंद कर देते हैं। सो अभी यहाँ पे स्टार्टर टेम्पलेट में हम जाएंगे एंड यहाँ पे हमारे को पहले अपना एक टेम्पलेट को सिलेक्ट करना है अपने स्कूल की वेबसाइट बनाने के लिए। उससे रिलेटेड कुछ टेम्पलेट्स को हम देखते हैं एंड जो ठीक लगता है उसको फटाफट से यहाँ पे हम एक्टिवेट कर लेते हैं और अपनी वेबसाइट के अंदर लाइव कर देते हैं उसको। तो यहाँ पे आना है सिंपली आपको बिल्ड योर वेबसाइट नाउ. हमें यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं पेज बिल्डर के, एक ब्लॉग एडिटर, एक एलिमेंटर, एक बीवर बिल्डर। तो यहाँ पे हम एलिमेंटर को यूज़ करने वाले हैं पेज बिल्डर एज ए, जो कि मेरा फेवरेट पेज बिल्डर है फिलहाल।
एंड यहाँ पे आने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे ऑल में प्रीमियम, ऑल फ्री भी है और प्रीमियम भी है, दोनों ऑप्शन इसके अंदर होते हैं। तो हमें तो फ्री टेम्पलेट को ही यूज़ करना है। पॉपुलर एंड लेटेस्ट का यहाँ पे सॉर्टिंग का ऑप्शन है। तो सिंपल आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं सर्च को स्कूल, स्कूल नाम से सर्च करता हूँ। सो मैंने यहाँ पे स्कूल अपना कीवर्ड डाला है और उसके बाद यहाँ पे मुझे बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये प्रीमियम है, ये प्रीमियम है, ये फ्री है, ये फ्री है, ये प्रीमियम है, ये प्रीमियम है, ये प्रीमियम है। तो यहाँ पे मुझे दो टेम्पलेट मिलते हैं फ्री वाले, एक ये वाला और एक डे केयर सर्विसेज से रिलेटेड। तो मुझे स्कूल चाहिए था और यही वाला टेम्पलेट मैंने यूज़ किया, तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिलता है लोगो चेंज करना है, तो मैं यहाँ पे लोगो चेंज कर सकता हूँ। And don't have logo no problem, लोगो की विड्थ यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं और स्किप कर सकते हैं। तो मेरे पास लोगो है तो मैं काम करता हूँ, लोगो अपलोड कर ही देता हूँ हाथों हाथ। अपलोड फाइल, सेलेक्ट फाइल, और ये रहा मेरा लोगो। और यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जितनी भी आप इमेजेस यूज़ करेंगे उसका ऑल टेक्स्ट आपको ज़रूर डालना होता है, एस ई ओ पर्पज़ से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेलेक्ट यहाँ पे आ गया और यहाँ पे आई थिंक इसका 170 था शायद, तो मैं इसको यहाँ से 170 कर लेता हूँ। ओके, तो 170 इसकी विड्थ थी जहाँ तक मुझे याद है। तो मैंने यहाँ पे करके इसको सिंपल कंटिन्यू कर दिया। और इसी तरीके से यहाँ पे आपको टेम्पलेट का जो कलर है उसको भी ऑप्शन मिलता है, आपको कौन सी थीम में रखना है, इसमें रखना है, इसमें रखना है, इस तरीके से, इस तरीके से बहुत सारे आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, है ना, अलग अलग बहुत से ऑप्शन मिलते हैं आपको। इस तरीके से कर सकते हो, इस तरीके से, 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 इस मतलब मैंने तो ये वाला यूज़ किया आई थिंक, हाँ यही वाला मैंने यूज़ किया, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। और ये फॉन्ट वॉन्ट का ऑप्शन आ रहा है, इसको हम बाद में जाके वहीं पे सेट कर लेंगे। तो अभी कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। और यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आते हैं, इसको आप नहीं भी भरेंगे तब भी ये काम कर जाएगा। तो यहाँ पे simply submit and build my website, इस पर आपको क्लिक करना है। अभी ये जितने भी प्लगइन और थीम रिक्वायर्ड होंगे, मतलब इस थीम से रिलेटेड जितने भी प्लगइन होंगे, चीज़ें होंगी, उसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर देगा और हमारी वेबसाइट हमारे को रेडी करके दे देगा। ओके, सो फाइनली यहाँ पे हमारा जो सारी चीज़ें थी वो कंप्लीट हो चुकी है, हमारी वेबसाइट बिल्कुल रेडी हो चुकी है यूज़ करने के लिए। तो व्यू योर वेबसाइट के बटन पर भी सिंपल क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं किस तरीके की दिख रही है आपकी वेबसाइट। सो कुछ इस तरीके की वेबसाइट दिख रही है, थोड़ी डिफरेंट है जो कि मैंने आपको डेमो दिखाया है उससे, क्योंकि ये मैंने करने के बाद इसके अंदर थोड़े चेंजेस वगैरह किए थे, आपको जो दिखाया है डेमो वेबसाइट में वो भी मैं करूँगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। जब डिज़ाइनिंग के ऊपर काम करेंगे उस टाइम वो सब चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा, समझाऊंगा। अभी हमारी टेम्पलेट आ चुकी है जो हमारे को यूज़ करनी है, अब इस पर हम काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं सबसे पहले अपने डैशबोर्ड के ऊपर, ये सब चीज़ें बंद कर देते हैं, ये Bluehost के पैनल को भी बंद कर देते हैं यहाँ से, ठीक है। ये मेरे पुराना डोमेन, पुरानी जो वेबसाइट है डेमो की वो है, उसका डैशबोर्ड है, और ये जो अभी करंट मैंने इंस्टॉल किया है उसका डैशबोर्ड है। अभी यहाँ पे आने के बाद आपको आ, सबसे पहले स्क्रीन ऑप्शन पे आना है, ये जितने भी टिक हैं इनको सबको अनटिक करना है।
क्योंकि ये भीड़ भाड़ की हमें ज़रूरत नहीं है। नीट एंड क्लीन हमारा होना चाहिए डैशबोर्ड, ताकि हम काम पे सही से फोकस कर सकें। सो अभी सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई है, मगर School management जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है, बहुत ही अपने आप में बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं, बहुत ही एडवांस चीज़ है। इसमें स्कूल्स हैं, क्लासेस हैं, सेक्शन हैं, सब्जेक्ट्स हैं, रोल्स हैं, टीचर हैं, स्टाफ हैं, टीचर असाइन करना होता है, क्लास का Timetable है, फीस स्ट्रक्चर होता है, ट्रांसपोर्टेशन डिपार्टमेंट का ऑप्शन होता है, अकाउंट्स डिपार्टमेंट का ऑप्शन होता है, एडमिशन से रिलेटेड इंक्वायरी होगी, फीस इनवॉइस हो गया, लॉगिन, एडमिशन, मतलब बहुत सारी चीज़, लाइव क्लासेस एंड टीचर और स्टूडेंट्स के मॉड्यूल्स हैं बहुत सारे, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसे नहीं हो सकती, इसको करने के लिए आपको एक Premium Plugin की ज़रूरत पड़ती है जो कि बहुत ही रिलायबल कॉस्ट में आपको फ़िलहाल मिल रहा है। एंड मैं सच कह रहा हूँ कि ये प्लगइन बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। आपको वन टाइम सिर्फ बाय करना है इसको, ऐसा नहीं है मोस्टली प्लगइन्स का क्या होता है या फिर थीम्स का क्या होता है, आपको हर साल उसको रिन्यू कराना पड़ता है। बट ये एक ऐसा प्लगइन है जिसमें कि सिर्फ वन टाइम आपकी इन्वेस्टमेंट है सिर्फ और सिर्फ फोर्टी नाइन डॉलर की। आपको एक बार ही पे करना है और लाइफ टाइम इसको आप यूज़ कर सकते हो अपने स्कूल की वेबसाइट के अंदर। अगर देखा जाए तो मतलब हर साल इसका मतलब चाहे कितने भी अपडेट आएँ, साल में एक अपडेट आए या बारह अपडेट आए, जितने मर्जी अपडेट आए, आपको सिर्फ एक बार ही इसकी पेमेंट करनी है और उसके बाद आप इसको School Management System को, एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी इसमें लर्निंग सिस्टम सारे आप यूज़ कर सकते हो लाइफ टाइम के लिए। तो मैं इसी को रिकमेंड करूँगा। आपको सिंपली यहाँ पे आना है, इसको ऐड टू कार्ट करना है, बाय करना है, पेमेंट कंप्लीट करनी है। जब आप बाय कर लेंगे देन उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का, यहीं पे आपके इसी में डाउनलोड का आपको ऑप्शन मिलेगा। डाउनलोड सेक्शन में जाके इस फाइल को आप डाउनलोड कर लेंगे। एंड जब डाउनलोड कर लेंगे तो कुछ इस तरीके की आपको जिप फाइल मिलेगी। हो सकता है कि आपको मेन एक कॉम्बो फाइल मिले, उसके अंदर एक्सट्रैक्ट करके आपको ये फाइल मिले, तो आप चेक कर लेना। कभी आपको बाहर के डायरेक्ट ये, ये जिप फाइल मिल, ये जिप फाइल मिल सकती है और हो सकता है पूरा एक फोल्डर मिले, उसके बाद आपको एक्सट्रैक्ट करके उसके अंदर ये फाइल मिलेगी। तो आपको सिंपली ये वाला प्लगइन है जो कि आपकी वेबसाइट के अंदर इंस्टॉल करना है। तो मैं फटाफट से इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। सिंपल आऊँगा अपने प्लगइन वाले सेक्शन में, ऐड न्यू में, और ऐड न्यू में आने के बाद अपलोड, चूज़ फाइल, अपने प्लगइन को ओपन, इंस्टॉल नाउ। एंड एक चीज़ और है, यहाँ पे आपको छः महीने का सपोर्ट भी मिलता है कंपनी की तरफ से, जिस कंपनी का सॉफ्टवेयर है। अगर आपको छः महीने के अंदर कोई भी दिक्कत आती है तो आप इसको आ, कभी भी यहाँ पे सपोर्ट के लिए कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है यहाँ पे सपोर्ट में आप बात कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और सिंपल यहाँ पे आपको लाइव डेमो मिलता है, यूज़र गाइड्स भी मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। पूरी डिटेल में आपको एक एक चीज़ जानने को यहाँ पे मिल जाती है। बाकी मैं अपने ट्यूटोरियल में पूरी कोशिश करूँगा एक एक चीज़ कवर कर पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये प्लगइन बाय करना है, उसको सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल करना है और एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पे सिंपली इंस्टॉल होने के बाद आपको इसको एक्टिवेट प्लगइन के बटन पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही ये हमारा प्लगइन एक्टिवेट हो जाएगा उसके बाद आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको यहाँ पे School management में लाइसेंस के अंदर यहाँ पे आना है। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको अपना ये लाइसेंस की को डालना होगा, जो कि आपको अभी आपने बाय किए जहाँ से एनवाटो से, आपके अकाउंट के अंदर ही आपको आपका लाइसेंस की मिलेगा। इसको डालना है, एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के बाद अब इसके सारे मॉड्यूल्स को आप इजीली यूज़ कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने स्टेप बाय स्टेप बहुत सारी चीज़ें लिख रखी हैं। इसी फ्लो को हम यूज़ करते करते अपनी पूरी वेबसाइट को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे को काम यहाँ पे करना है ऐड स्कूल। हमारे को स्कूल ऐड करने हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले स्कूल ऐड करने के लिए आपको school management में जाना है। यहाँ पे आपको स्कूल्स का ऑप्शन मिल रहा है। तो बाय डिफ़ॉल्ट एक डिफ़ॉल्ट स्कूल यहाँ पे डला डला है आपको मिलता है। आप उसको एडिट करना चाहो तो सिंपली यहाँ से एडिट भी कर सकते हो। और आपको कोई नया स्कूल ऐड करना है, हो सकता है आप एक ऐसा सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हो जिसमें कि मल्टीपल स्कूल्स हों, है ना, उसको भी आप मैनेज करना चाहो तो मैनेज कर सकते हो। या फिर अलग अलग ब्रांचेस हों, उस ब्रांच के हिसाब से भी आप मैनेज करना चाहो। एक ही स्कूल की अलग अलग बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, उसके हिसाब से भी आप मैनेज करना चाहो तो मैनेज कर सकते हो। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ एडिट पे, और यहाँ पे मैं अपने स्कूल का नाम डाल देता हूँ, जो भी मेरे को स्कूल का नाम रखना है। तो यहाँ पे स्टडी इंटरनेशनल स्कूल के नाम से मैं रख लेता हूँ। तो यहाँ पे स्कूल का नाम है स्टडी इंटरनेशनल स्कूल। एंड यहाँ पे उसका फ़ोन नंबर वगैरह जो भी आप डालना चाहो तो मैं यहाँ पे रैंडम कुछ भी कुछ भी ऐसे डाल देता हूँ, demo number. And email ID भी डाल देता हूँ, तो उसकी डाल देता हूँ info at the rate of study international school के नाम से ही मैं डाल देता हूँ। एंड उसके बाद उसका एड्रेस, जो भी आपके स्कूल का एड्रेस हो, तो मैं यहाँ पर रैंडम कुछ भी डाल देता हूँ, जैसे कि द्वारका दिल्ली, है ना, और कुछ भी रैंडम पिन कोड डाल देता हूँ। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन स्कूल के बारे में कुछ दो तीन लाइनें लिखनी हो तो लिख सकते हैं आप, या फिर इसको स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। एंड राइट साइड में यहाँ पे एनरोलमेंट प्रीफिक्स का ऑप्शन है, एनरोलमेंट बेस नंबर का ऑप्शन है, एनरोलमेंट बेस पैडिंग का ऑप्शन है। इसका मतलब यहाँ पे ये है, अगर कोई एनरोलमेंट होती है तो वो किस हिसाब से शुरू होगी, उसकी कुछ प्रीफिक्स वगैरह रहेगी। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो ई एन, स्टार्टिंग में ई एन लिखा हुआ है, ज़ीरो से स्टार्ट हो और उसकी सिक्स पैडिंग होनी चाहिए, फाइव होनी चाहिए, तो फाइव में कम हो जाएगा, टू कर देंगे टू में और कम हो जाएगा। अगर आप फाइव रखेंगे तो इस तरीके से, सिक्स रखेंगे तो इस तरीके से, इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। एंड उसके बाद यहाँ पे एडमिशन प्रीफिक्स का ऑप्शन इसी तरीके से है। एडमिशन के लिए हम ए डी यूज़ कर सकते हैं, स्टार्टिंग में ए डी लिखा हुआ है, और सेम वही बेस नंबर और पैडिंग वगैरह सेम वैसे ही चलेगी। तो इस तरीके से आप इसको एक्टिवेट रख के यहाँ पे अपडेट स्कूल पे क्लिक करेंगे और आपका एक स्कूल वहाँ पे ऐड हो जाएगा, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया है। स्कूल ऐड होने के बाद यहाँ पे क्लासेस ऐड करने का ऑप्शन होता है। सो सिंपली आपको क्लासेस के बटन पे जाना है और यहाँ पे आपको क्लासेस ऐड करने का ऑप्शन आता है। जैसे कि यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्योंकि स्कूल बना हुआ था तो वन टू ट्वेल्व यहाँ पे डला हुआ है। अगर आप इसको वन टू ट्वेल्व नहीं रखना चाहते तो मैं यहाँ से सिंपल इसको डिलीट कर दूँगा, कन्फर्म। मैं चाहता हूँ कि वन टू फिफ्थ तक ही मैं अपने स्कूल को शो करना चाहता हूँ ना, इस तरीके से, क्योंकि ज़्यादा फिर डेटा मुझे एंट्री करना पड़ेगा, वीडियो लंबी हो जाएगी, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आपको मेन जो कॉन्सेप्ट है वो समझ आना चाहिए, उस पर हम बात करते हैं। तो फटाफट से मैं बाकी डिलीट कर लेता हूँ। वन टू फिफ्थ तक ही हम अपनी फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक ही अपनी क्लास स्कूल में रखेंगे क्लासेस, बाकी सारे मैं डिलीट कर लेता हूँ।
सो यहाँ पे फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक की क्लासेस मैंने यहाँ पे ऐड कर दी हैं। अब यहाँ आप कोई नहीं ऐड करना चाहते तो ऐड न्यू करेंगे सिंपल, और यहाँ से भी नई क्लासेस को ऐड करना चाहो तो सिंपल आप क्लास का नाम डालना है, ऐड लेबल करना है, मतलब ऐड न्यू क्लास करना है और सिंपल आपका हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारी क्लासेस बन चुकी हैं। क्लासेस के बाद अब बारी आती है यहाँ पे सेक्शन की। तो यहाँ पे ये सेशन है, सेशन और सेक्शन में दोनों में बहुत फ़र्क है। जो हमारे सेक्शन होते हैं वो क्लास के सेक्शन होते हैं, class first A, first B, first C, second A, B, C, मतलब इस तरीके से सेक्शन बनते हैं। और सेशन होता है कौन से सेशन का ये हमारा ईयर चल रहा है। जैसे कि अभी सेशन चल रहा होगा आई थिंक ये ट्वेंटी थ्री और टू, टू और थ्री चल रहा होगा, हाँ twenty three, twenty four, twenty four, twenty five, इस तरीके से सेक्शन है। ये जो स्टार्ट होगा हमारा वन फोर टू थ्री से and three thirty one first March twenty twenty four को एंड हो जाएगा। तो इस तरीके से सेशन है, सेक्शन नहीं है। सो गाइस फिलहाल यहाँ पे हमारी क्लासेस तो जनरेट हो चुकी हैं, मगर ये भी हमने किसी स्कूल को असाइन नहीं की है। जैसे कि यहाँ पे मल्टीपल स्कूल्स हो सकते हैं, अब वो क्लासेस किसी भी स्कूल की हो सकती है ना, मल्टीपल स्कूल्स के हिसाब से। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे को क्या काम करना होता है, हमारे को सेक्शन बनाने से पहले जो हमने क्लासेस बनाई है वो हमारे को असाइन करनी होती है स्कूल को। तो उसके लिए सिंपल आपको स्कूल में जाना है। अभी हमने जो स्कूल क्रिएट किया है उसमें यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा असाइन क्लासेस का। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी जितनी भी क्लासेस हैं सेलेक्ट ऑल, इस स्कूल में first, second, third, fourth, fifth, fifth तक क्लासेस हैं, इसको यहाँ पे आपने सेलेक्ट कर लिया है, सेलेक्ट ऑल कर दिया है हमने। एंड इसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको असाइन क्लासेस करना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लासेस असाइन कर देंगे आपको दिखाई दे रहा है इस तरीके से फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक क्लासेस यहाँ पे आपको दिखनी शुरू हो जाएंगी। अब क्लासेस क्योंकि असाइन हो चुकी हैं हमारी, अब इसके बाद बारी आती है सेक्शंस की। जैसे कि मैंने यहाँ पे नोट करके रखा हुआ है ऐड सेक्शंस, तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे आना है एस एम अकेडमी के अंदर क्लास सेक्शंस, इस पर सिंपल आपको क्लिक करना है। अब आपको आपकी सारी क्लासेस दिखने लग जाएंगे, first, second, third, fourth, fifth and इसके अंदर नंबर ऑफ सेक्शंस। तो सिंपली आपको जैसे फर्स्ट क्लास है इसके अंदर आप मैनेज पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप चाहते हैं इसके कितने सेक्शन होने चाहिए। अभी सेक्शन ए तो बाय डिफ़ॉल्ट होता ही है, तो अभी आप चाहते हैं सेक्शन बी भी हो, सेक्शन सी भी हो, इसको सिंपल आप क्लिक करेंगे add new section, section B यहाँ पे ऐड हो जाएगा हमारा। अभी आप चाहते हैं कि एक सेक्शन और हो इसका, तो ऐड सेक्शन करेंगे, सेक्शन सी भी यहाँ पर हमारा ऐड हो जाएगा। एंड डिफ़ॉल्ट जो हम सेलेक्ट कर देंगे वो हमारा डिफ़ॉल्ट रहेगा, तो वो सेक्शन ए जो है वो हमारा अभी फ़िलहाल यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है। तो इस तरीके से आप सेक्शंस भी ऐड कर सकते हो अपनी क्लासेस के अंदर। सो अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन सेक्शन दिखाई दे रहे हैं, फर्स्ट में, सेकंड में वन, थर्ड में वन, फोर्थ में वन, फिफ्थ में वन। तो बाकियों में भी ऐड करने की कोई सेंस नहीं, क्योंकि एक बार मैंने आपको करके दिखाना था। ऐसे में एक एक में डेटा में ज़्यादा टाइम लगाऊंगा तो वीडियो काफ़ी हमारी लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पे सेक्शन वाला काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। सेक्शन के बाद आती है सब्जेक्ट्स की। अभी हमारे को सब्जेक्ट्स पे काम करना है, तो सब्जेक्ट्स वाला ऑप्शन भी उसके नीचे ही आपको मिल रहा है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है सब्जेक्ट्स पे। तो यहाँ पे सिंपल सब्जेक्ट्स में आने के बाद ऐड न्यू सब्जेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है। अब यहाँ पे मैं बेसिक चार सब्जेक्ट लेके चलूँगा, Hindi, English, math, science, basic जो सब्जेक्ट्स होते हैं। तो यहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट का एच एन कुछ भी डाल लो जो आपका मन करे यहाँ पे, आपके हिसाब से थ्योरी, प्रैक्टिकल, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव। तो मैं नॉर्मल थ्योरी सेलेक्ट करके चल रहा हूँ। एंड क्लास फर्स्ट और मतलब मतलब कौन कौन सी क्लास में रहेगी हिंदी, ऑलमोस्ट फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक सारी क्लास में ही होती है। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर ली है और यहाँ पे ऐड न्यू सब्जेक्ट पे क्लिक करूँगा, मेरा एक सब्जेक्ट क्लियर हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। इसी तरीके से मुझे बाकी चार सब्जेक्ट भी, मतलब तीन सब्जेक्ट भी ऐड करने हैं, वो भी मैं फटाफट से ऐड कर लेता हूँ। सो, मैंने यहाँ पे सब्जेक्ट भी अपने चार ऐड कर लिए हैं, हिंदी, इंग्लिश और मैथ साइंस, जैसा कि आपको भी दिखेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट के सारे कर लिए हैं, फर्स्ट के, फर्स्ट का, सेकंड का, थर्ड का, फोर्थ का, फिफ्थ का हिंदी, एंड इसी तरीके से इंग्लिश का फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक का, एंड मैथ्स का इसी तरीके से फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक का, एंड इसी तरीके से साइंस का फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक का। अब इसके बाद बारी आती है यहाँ पे हमें टीचर असाइन करना होता है, बट टीचर असाइन करने से पहले हमारे को टीचर बनाना भी तो पड़ेगा ना। तो टीचर बनाने के लिए हमारे को सबसे पहले यहाँ पे ऐड रोल डिफाइन करने होते हैं। रोल्स में अलग अलग तरह के रोल्स हो सकते हैं, जैसे कि टीचर हो गया, आपका लाइब्रेरियन हो गया, अकाउंटेंट हो गया, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है तो उसका हमें रोल पहले क्रिएट करना होता है। तो रोल क्रिएट करने के लिए हमारे को यहाँ पे सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटर में आना होता है, एस एम एडमिनिस्ट्रेटर में, एंड यहाँ पे हमारे को रोल्स का ऑप्शन मिलता है। हमारे को पहले रोल डिफाइन करने होते हैं, तो रोल फटाफट से यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं थोड़े। तो यहाँ पे ऐड न्यू रोल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे टीचर, और टीचर का रोल क्या क्या रहेगा वो भी यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होता है। आप सारे रोल तो टीचर को नहीं दे सकते ना, वो खाली पढ़ाई से रिलेटेड ही चीज़ें करेंगे, अकाउंट से रिलेटेड उनका कोई मतलब नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन में वो कुछ नहीं, ड्राइविंग वगैरह करनी या फिर लाइब्रेरियन का इनका कोई रोल नहीं देगा। तो हर टीचर का हर हर रोल के हिसाब से यहाँ पे आपको चीज़ें सेलेक्ट करनी होती हैं। तो टीचर अब क्या कर सकता है, मैनेज इंक्वायरी नहीं, मैनेज एडमिशन नहीं, manage student, delete student and staff से कोई मतलब नहीं है, स्टूडेंट प्रमोशन से ठीक है, ट्रांसफ़र स्टूडेंट भी ठीक है, मैनेज सर्टिफिकेट भी ठीक है, मैनेज क्लास सेक्शन भी ठीक है, delete class section, manage subject, manage time table, view time table, manage student attendance बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड मैनेज स्टाफ Attendance से कोई मतलब नहीं इनका, मैनेज स्टूडेंट लीव ये ठीक है, मैनेज स्टाफ लीव से मतलब नहीं है, मैनेज स्टडी मटेरियल ठीक है, manage homework, manage live classes, manage library नहीं, लाइब्रेरी से इनका कोई रोल नहीं है, मैनेज ट्रांसपोर्ट से भी इनका कोई रोल नहीं है, मैनेज नोटिस बोर्ड नहीं, manage event, manage notice board ठीक है, मैनेज एग्ज़ाम, एक्सपेंस से कोई मतलब नहीं है, इनकम से कोई मतलब नहीं है, इनवॉइस से कोई मतलब नहीं है, डिलीट इनवॉइस से कोई मतलब नहीं है, delete payment, view payment, amount, fees ठीक है, एक्सपेंस से कोई, इनकम से कोई नहीं, मैनेज फीस नहीं, सेंड नोटिफिकेशंस ठीक है, मैनेज सेटिंग से कोई मतलब नहीं, मैनेज लॉग से कोई मतलब, मैनेज हॉस्टल से, ओनली मैनेज असाइंड क्लास ठीक है। तो ये सारे जो रोल होते हैं टीचर के रोल होते हैं जो मैंने सेलेक्ट किए हैं। तो इसको सिंपल आपको ऐड न्यू रोल करना है। इसी तरीके से आप चाहो तो यहाँ पे जो अकाउंटेंट होते हैं है ना। जो हमारे अकाउंटेंट होते हैं उनका रोल भी आप डिसाइड कर सकते हो। तो अकाउंटेंट के रोल में क्या रहेगा, यहाँ पे इंक्वायरी से कोई मतलब नहीं है, एडमिशन से उनको कोई मतलब नहीं है, स्टूडेंट से कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पे आपका जो रहेगा, हाँ जैसे कि यहाँ पे हो गया manage expense, manage income, manage invoice, delete invoice, delete payment, view state payment, ठीक है, expense, income, manage fees type. Fees type आप देखो ये भी बना सकते हैं, पर फीस टाइप एडमिन ही बनाया तो वो ठीक रहेगा, इनसे कोई मतलब नहीं है, बाकी ठीक है। तो जो अकाउंटेंट का रोल होता है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ऐड न्यू रोल पे क्लिक करेंगे। अभी हम ट्रांसपोर्टेशन का कर लेते हैं और उसके बाद लाइब्रेरियन का करेंगे। ट्रांसपोर्टेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन में यहाँ पे मैनेज ट्रांसपोर्ट, मेरे को लगता है खाली एक ही ऑप्शन है ट्रांसपोर्ट का, तो इसको सिलेक्ट करके ऐड न्यू रोल करेंगे। इसी तरीके से लाइब्रेरियन का भी काम होगा। एंड लाइब्रेरियन में यहाँ पे आपको मैनेज लाइब्रेरी का ऑप्शन मिलता है जस्ट, तो इसको आपको सिलेक्ट करना है, ऐड न्यू रोल। तो मैंने यहाँ पे चार रोल आपको क्रिएट करके दिखा दिए हैं। अगर आपको दिखाना चाहूँ यहाँ पे मैं चार रोल मैंने क्रिएट कर दिए हैं और उनका क्या क्या रोल है वो भी मैंने वहाँ पे सेट कर दिया है। सो यहाँ पे देख रहे हैं आप रोल तो डिफाइन हो चुके हैं हमारे, मगर यहाँ पे हमारे को अब स्टाफ ऐड करना है कि कौन सा स्टाफ का क्या काम है, कौन सा रोल है, वो हमें डिफाइन करना होगा। तो यहाँ पे स्टाफ लिस्ट में जाएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा ऐड रोल के बाद ऐड टीचर, मतलब कि स्टाफ को हम ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम स्टाफ को ऐड करना है, तो उसके लिए क्या करना है, add new staff. For example मैं टीचर को ऐड कर रहा हूँ, तो यहाँ पे टीचर का नेम जो भी हो सकता है, तो मैं यहाँ पे टीचर वन ही रख दूंगा ताकि कन्फ्यूज़न ना रहे मुझे आगे जाके। मेल या फीमेल जो भी आपको लगता है वो, उनकी डेट ऑफ बर्थ जो भी रहेगी, उनकी डेट ऑफ बर्थ आपके टीचर की, वो आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ से। तो यहाँ से मान के चलता हूँ ये टीचर है, ठीक है, ठीक है। उनका एड्रेस जो भी रहेगा वो, उनका फ़ोन नंबर है अगर, तो फ़ोन नंबर आपको ऐड रखना चाहिए, आपको पता होना चाहिए उनके बारे में। उनकी पर्सनल जो भी ईमेल आईडी है teacher one at Gmail dot com, ताकि उनसे कांटेक्ट कर सकें। ज्वाइनिंग डेट आप डाल सकते हो, उनकी जो भी ज्वाइनिंग डेट रहेगी, है ना, जब भी उन्होंने आपके स्कूल को ज्वाइन करा हो, आपकी डेटाबेस के लिए भी ठीक है वो। अब उनका रोल यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है, मतलब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितने भी आप स्टाफ ऐड करोगे तो उसमें जो उनका रोल है वो आपको सिलेक्ट करना है। अकाउंटेंट है तो अकाउंटेंट, टीचर है तो टीचर, लाइब्रेरियन है तो लाइब्रेरियन, ट्रांसपोर्टेशन तो ट्रांसपोर्टेशन। अब उसकी डिस्क्रिप्शन आप डालो, टीचर की जो भी डिस्क्रिप्शन आपको डालनी है, उसकी सैलरी आपको डालनी है, सैलरी आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो। ओके, तो सैलरी के बाद अब आ जाती है यहाँ पे डेजिग्नेशन की, उनकी जो भी डेजिग्नेशन है, उनका नाम है, मतलब कोई क्लास टीचर हो सकती हैं, वो किसी सब्जेक्ट की टीचर हो सकती हैं, तो उसके हिसाब से उनकी डेजिग्नेशन को आपको सेट करना है यहाँ पे। तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्लास फर्स्ट टीचर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, एंड उसके बाद उनकी क्वालिफिकेशन जो भी रहेगी, उनकी क्वालिफिकेशन हम यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे कि बीएड हो गई, है ना, जो भी उनकी क्वालिफिकेशन होगी। क्लास फर्स्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेक्शन ए सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये फर्स्ट ए की क्लास टीचर हैं और ये बस के इंचार्ज है या नहीं यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हो। कई टीचर होती हैं जो बस की इंचार्ज भी होती हैं। अगर आप यहाँ से येस कर देंगे तो वो इंचार्ज बन जाएंगी, नहीं तो वो बस की इंचार्ज नहीं रहेंगी। और इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है लॉगिन का, तो यहाँ पे आपको सिंपल न्यू यूज़र रखना है। जो भी आपके टीचर का user name, email ID, password आप देना चाहते हैं उनको दे सकते हैं, ताकि वो लॉगिन करके चेक कर सकें अपने स्टूडेंट को कुछ भी उनको मैसेज करना है या फिर स्टूडेंट के साथ जो भी इंटरेक्शन रहेगा वो सब चीज़ें वहाँ पे सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो टीचर है तो मैं यहाँ पे उनका नॉर्मल रैंडम कुछ भी रख देता हूँ, टीचर वन, ताकि मुझे भी याद रहे, बाद में लॉगिन करके मैं आपको दिखाऊंगा ना कि किससे क्या हो रहा है, कैसे चीज़ें क्या चीज़ मैनेज करनी है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक अकाउंट बना दिया है। अभी ये लाइव क्लासेस का मैं आपको बाद में सिखाऊंगा, बाद में बताऊंगा कैसे करना है। ठीक है, अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ और इसके बाद एक्टिव करना है ऐड न्यू स्टाफ। तो अभी आपका एक टीचर यहाँ पे एज अ स्टाफ ऐड हो जाएगा। अगर स्टाफ लिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पे आके आप चेक कर सकते हैं, एक लिस्ट यहाँ पे ऐड हो जाएगी आपके टीचर की, है ना। और ये एक्टिव है, Attendance रिपोर्ट भी यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ से एडिट करके बाकी सब चीज़ें आप चेक करना चाहो तो कर सकते हो। तो अभी यहाँ पे हमारे ये एक स्टाफ में हमने ऐड कर लिया एज अ टीचर। अब इसको हमें क्या करना है, इनको असाइन करना है टीचर को, आ, कौन सा सब्जेक्ट इनका है, कौन से टीचर क्लास के लिए, सब कुछ आपको हमें असाइन करना है। डेजिग्नेशन यहाँ पे इनकी क्लास फर्स्ट के टीचर है वो हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, मगर इनको सब्जेक्ट असाइन करना है तो उसके लिए हमारे को सब्जेक्ट्स में जाना होगा। तो सब्जेक्ट हमारे को कहाँ मिलेंगे, सब्जेक्ट हमारे को मिलेंगे यहाँ पे एस एम अकेडमी के अंदर। सब्जेक्ट्स के ऊपर आपको सिंपल क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के लिए, क्योंकि फर्स्ट ए की टीचर है ये, तो मैं फर्स्ट ए के लिए इनको हिंदी के एज ए टीचर असाइन कर रहा हूँ। ओके, सो सब्जेक्ट वाले सेक्शन में आने के बाद आपको दिखाई दे रहा है आपके सब्जेक्ट उसकी क्लासेस से रिलेटेड। तो यहाँ पे फर्स्ट हिंदी की टीचर मैं असाइन करना चाहता हूँ, असाइन टीचर। एंड यहाँ पे हमारे को टीचर दिखाई देगी हमारी, जो भी हमने टीचर भी क्रिएट किया है। तो मैं यहाँ पे टीचर सर्च कर लेता हूँ। तो टीचर फर्स्ट यहाँ पे जो आ रही है, मैंने इसको असाइन टीचर कर दिया यहाँ पे आ, हिंदी सब्जेक्ट के लिए क्लास फर्स्ट के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने टीचर असाइन कर दिया। तो इसी तरीके से आप टीचर को असाइन करेंगे। आपको सब्जेक्ट में जाना है, जोन से क्लास के लिए, जोन से सब्जेक्ट को, जोन से टीचर को आपको असाइन करना है, सिंपली आप असाइन कर सकते हैं। इसी तरीके से चाहता हूँ मैं सेकंड क्लास के लिए भी, आ, मतलब कि सेकंड क्लास में भी हिंदी के लिए मैं इनको असाइन करना चाहता हूँ। तो दोबारा मैं जाऊँगा यहाँ पे असाइन टीचर और दोबारा से मैं यहाँ पे सर्च करूँगा फर्स्ट असाइन टीचर। तो मैंने हिंदी के लिए दो क्लास के लिए इस टीचर को असाइन कर दिया है, फर्स्ट क्लास के लिए, सेकंड क्लास के लिए। तो इस तरीके से टीचर को असाइन किया जाता है। अब बात आती है यहाँ पे क्लास के Timetable की। तो उसके नीचे यहाँ पे Timetable का आपको ऑप्शन मिल रहा है एस एम अकेडमी के नीचे, इस पर सिंपल आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप क्लास का Timetable बना सकते हैं, जैसे कि ऐड न्यू रूटीन पे सिंपल हम क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे कौन सी क्लास के लिए, फर्स्ट क्लास के लिए है, सेक्शन ए के लिए है। अब यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे कौन से सब्जेक्ट का है। हिंदी का हमारा पहला सब्जेक्ट होगा और उसका जो स्टार्टिंग टाइम होगा वो हमारा होगा अराउंड दस बजे के आसपास। तो यहाँ से मैं सिंपली दस बजे कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ ज़ीरो और ये कर देते हैं यहाँ से हम इसको ए एम ठीक है। तो मैंने यहाँ पे दस बजे का कर दिया, दस बजे शुरू होगा और जो ये ख़त्म होगा वो होगा अराउंड हमारा, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ और इसको हाफ एन आवर का रहेगा या फिर फोर्टी फाइव मिनट्स का रहेगा, जो भी रहेगा। तो यहाँ पे हाफ एन आवर रखता हूँ थर्टी, तो इलेवन थर्टी पे ये एंड होगा। और डे कौन से रहेंगे, सेलेक्ट ऑल कर देते हैं और संडे को और सैटरडे को हम इसको क्लोज रखेंगे क्योंकि हमारी जो स्कूल में क्लासेस हैं मंडे से लेके फ्राइडे तक ही होती हैं। तो उसके बाद अब रूम नंबर क्या रहेगा, रूम नंबर मैं टेन और टीचर जो हमारे रहेंगे टीचर मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब आ गया ऐड न्यू रूटीन। अब इसी तरीके से मैं एक और सब्जेक्ट करना चाहूँ कर सकता हूँ, तो वो भी क्लास फर्स्ट के लिए है, सेक्शन ए के लिए है। सब्जेक्ट अब रहेगा इंग्लिश और उसका स्टार्ट टाइम क्या रहेगा, क्योंकि साढ़े दस बजे वो ख़त्म हो रहा था तो यहाँ पे हम उसको टेन फोर्टी से स्टार्ट कर सकते हैं, आई थिंक टेन फोर्टी। और जो एंड टाइम रहेगा वो अराउंड रहेगा eleven ten, half an hour का रहेगा सिंपल। और डे सेलेक्ट ऑल करके Monday to Friday, room number ten में ही रहेगा क्योंकि क्लास फर्स्ट ए की रूम नंबर टेन है। और यहाँ पे टीचर क्योंकि मैंने इंग्लिश का कोई असाइन किया नहीं है इसलिए नहीं दिखाई दे रहा, वरना यहाँ पे टीचर भी आ जाता। ठीक है, तो इस तरीके से ये रहेगा। ऐड न्यू रूटीन करेंगे और एक सेक्शन में और ऐड कर लेता हूँ क्लास फर्स्ट के लिए ही। आप लोगों को खाली समझाने के लिए कर रहा हूँ ये इस तरीके, मतलब सब्जेक्ट आप बड़े सारे हो सकते हैं और Timetable भी कभी अप कभी डाउन हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि सेम डे ही सारे कोर्स मतलब सब्जेक्ट हों, अप ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो अभी हमारा जो टाइम था वो इलेवन टेन पे हमारी वो क्लास ख़त्म हुई थी, तो इलेवन ट्वेंटी से स्टार्ट होगा ये और ये हमारा जो ख़त्म होगा इलेवन फिफ्टी पे, हाफ एन आवर का रखेंगे हम सारा। सेलेक्ट ऑल करके ये दो अनटिक और रूम नंबर टेन के अंदर ही रहेगा और इसको ऐड न्यू रूटीन। तो अभी मैं आपको दिखाना चाहूँ, व्यू ऑल कर लेते हैं एक बारी क्लास फर्स्ट का, इस पर क्लिक करेंगे। सो इस तरीके से आपके सामने Timetable बन जाएगा। यहाँ से भी अगर आप कुछ एडिट करना चाहो, डिलीट करना चाहो तो कर सकते हो। तो क्लास फर्स्ट ए का जो Timetable है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। सैटरडे संडे ऑफ है, बाकी मंडे से लेके फ्राइडे तक तीन क्लास ही मैंने बनाई है, मतलब तीन सब्जेक्ट का ही बनाया था इसलिए तीन इस तरह की दिख रहा है। ये तो आप तो अपने टाइम के हिसाब से मैनेज कर सकते हो। उसमें स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी होती हैं और भी बड़ी सारी चीज़ें होती हैं ना। और इस तरीके से आप प्रिंट करना चाहो तो प्रिंट क्लास Timetable भी कर सकते हो और आप अपने जो भी Timetable है उसको सेट कर सकते हो, अपने अकाउंट से मैनेज कर सकते हो। कैंसिल करते हैं इसको। अब Timetable के बाद बारी आती है create fees type. Fees type create करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। तो फीस टाइप कैसे क्रिएट होगा? फीस टाइप हमारा क्रिएट होता है अकाउंट्स में जाके। तो ये आपको एस एम अकाउंटिंग में जाना है और यहाँ पे हमारे dashboard, income, expense, fees invoice और फीस टाइप। आपको सबसे पहले फीस टाइप पे क्लिक करना है। अब फीस टाइप भी अलग अलग तरीके हो सकती हैं, जैसे कि एडमिशन फ़ीस हो गई, ट्यूशन फ़ीस हो गई, ट्रांसपोर्टेशन फ़ीस हो गई, है ना, अलग अलग तरह की फ़ीस हो सकती हैं। यहाँ पे ऐड न्यू फीस टाइप करते हैं और फीस टाइप में जाएंगे, यहाँ पे हम इसको करेंगे एडमिशन फ़ी, ओके, और क्लास कौन सी क्लास के लिए है ये, ये आप सेलेक्ट ऑल कर सकते हैं कि फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक क्लास की जो एडमिशन फ़ीस है वो सेम है और ये वन टाइम रहेगी, बार बार नहीं ली जाती। तो यहाँ पे वन लाख रुपीज़ के आसपास हम इसको मान सकते हैं, जो हमारी एडमिशन फ़ीस है वो वन लाख रुपीज़ के आसपास है। Auto generate invoice on admission, ठीक है, एंड इसको डिसेबल भी कर देंगे तो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, आप इसको चलो एक्टिवेट ही रहने दो। एंड ये चीज़ क्या है, डैशबोर्ड डिसेबल, अगर आप इसको एक्टिवेट कर देंगे तो if enable user can not access dashboard until fees is paid fully. तो मतलब वो लॉगिन करके बाकी चीज़ें ना देख पाए ना, कि मतलब स्टूडेंट अगर पैसे नहीं दे रहा तो बाकी चीज़ें वो नहीं कर पाएगा ऑनलाइन, तो उसको सिर्फ पेमेंट का ही पहले ऑप्शन दिखेगा। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको बंद ही रहने देते हैं। ऐड न्यू फीस टाइप करते हैं। एडमिशन फ़ीस के बाद हम एक फ़ीस और ले सकते हैं जो कि हो सकती है मेंटेनेंस फ़ीस ले सकते हैं, है ना, मेंटेनेंस फ़ीस। एंड ये भी आपकी सेलेक्ट ऑल करता हूँ, वन टाइम ही रहेगी ये भी, और इसको हम कर सकते हैं टेन थाउजेंड रुपीज़, पूरे साल की टेन थाउजेंड रुपीज़ है, और इसको भी यहाँ पे हम ऐड न्यू फ़ी कर सकते हैं। इसी तरीके से एक ट्यूशन फ़ीस हो सकती है जो कि मंथली बेस पे रहेगी, ट्यूशन फ़ी, और जो कि सेलेक्ट ऑल, और ये रहेगी हमारी मंथली, और मंथली हम कर सकते हैं अराउंड एट थाउजेंड रुपीज़ या फिर फाइव थाउजेंड रुपीज़ रखते हैं, चलो फाइव थाउजेंड रुपीज़, और ऐड न्यू फीस टाइप। तो इस तरीके से मैंने तीन फीस टाइप बना दी हैं जो कि आगे जाके हमारे काम आने वाली हैं। और अब यहाँ पे व्हीकल वगैरह का भी काम कर लेते हैं, ऐड व्हीकल टाइप और जो उसका रूट वगैरह होते हैं वो सब भी कर लेते हैं। तो उसके लिए हमारे को कहाँ जाना पड़ेगा, ट्रांसपोर्ट में आना पड़ेगा। यहाँ पे व्हीकल्स में जाएंगे। अब आपके जो स्कूल होता है उसमें बहुत सारी बसेस होती हैं, अलग अलग रूट की अलग अलग बसेस होती हैं, अलग अलग बसेस का नंबर होता है, अलग अलग ड्राइवर्स होते हैं। तो यहाँ पे ऐड न्यू व्हीकल करेंगे, तो यहाँ पे व्हीकल नंबर हम डाल देते हैं, कुछ भी रैंडम कुछ भी डाल रहा हूँ, ऐसे मैंने डाल दिया ये, या फिर इसको एक काम करते हैं ज़ीरो वन, ठीक है, D L four S V G, ठीक है। व्हीकल का मॉडल क्या है, टू थाउजेंड एटीन। ड्राइवर का नेम क्या है, ड्राइवर वन, और ड्राइवर का फ़ोन नंबर। तो ड्राइवर से कांटेक्ट करना हो तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए। ऐड न्यू व्हीकल, इसी तरीके से एक बस आपको और ऐड करनी है तो वो भी आप कर सकते हो। उसका वन डाला था, इसका मैंने टू डाल दिया, और इसका भी मॉडल नंबर सेम ही डाल देते हैं। ड्राइवर का name driver two, phone number random कुछ भी, ऐड न्यू व्हीकल। ये तो हमने ड्राइवर की इन्फॉर्मेशन हो गई, गाड़ी की इन्फॉर्मेशन हो गई। अब बात आती है उसके रूट की कि कौन से रूट पे कौन सी बस जाएगी, कौन से रूट पे कौन सा ड्राइवर कौन सी बस लेके जाएगा। तो यहाँ पे ऐड न्यू रूट करेंगे। अब यहाँ पे रूट का नेम हो सकता है, फॉर एग्जांपल स्कूल है द्वारका में, मैं दिल्ली में रहता हूँ द्वारका में। अब वो द्वारका से हो सकता है किसी साउथ साइड में जा रहा हो, ईस्ट साइड में जा रहा हो, वेस्ट साइड में जा रहा हो, अलग अलग रूट हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ जो कि द्वारका से द्वारका में ही जाती हो, मतलब द्वारका भी काफ़ी बड़ा है हमारा दिल्ली में, तो द्वारका में भी अलग अलग बहुत सारे सेक्टर हैं। तो हम सेक्टर कर सकते हैं द्वारका सेक्टर 12, 18, 15, 20, 22, ये बस हमारी ये सेक्टर में जाएगी। और जो इसका फेयर रहेगा वो रहेगा 3000। और ये बस हमने सेलेक्ट कर दी ये वाली बस का, ये हमारी बस जाती है इस रूट पे, इसका प्राइस ये है, ऐड न्यू रूट। इसी तरीके से एक हम और कर सकते हैं जिसका मैं रखता हूँ आउट ऑफ द्वारका, उसका फेयर हम कर सकते हैं 4500 और उसको हम करते हैं ये वाला ड्राइवर और ये वाली बस। इस तरीके से अलग अलग बस अलग अलग रूट पे हम डिफाइन करना चाहें तो कर सकते हैं। अब बात आती है यहाँ पे दो चीज़ हमने कर ली, add new student, add student admission. तो स्टूडेंट का एडमिशन कैसे होगा, सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आएंगे सबसे पहले एस एम स्टूडेंट में, यहाँ पे एडमिशन का ऑप्शन आ रहा है, सिंपल इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप सारी चीज़ें डालोगे स्टूडेंट की जो भी रहेंगी और सारी चीज़ें आगे काम करेंगी। तो यहाँ पे स्टूडेंट नेम में जाएंगे, स्टूडेंट वन मेल है, डेट ऑफ बर्थ क्या है कुछ भी डाल लेते हैं, 2016 फर्स्ट जनवरी। रिलीजन कुछ भी हो सकता है, हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लिम, है ना, कुछ भी हो सकता है। कास्ट आप अपने हिसाब से जो भी डालनी हो डाल सकते हो या फिर लीव भी कर सकते हो। ब्लड ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये स्कूल में पता होना चाहिए किस बच्चे का कौन सा ब्लड ग्रुप है। आगे मतलब कोई अगर इमरजेंसी वगैरह होती है तो पता होना चाहिए स्कूल को। तो जो भी आप डालना चाहो डाल सकते हो। एंड एड्रेस उस बच्चे का क्या है वो आपको डालना चाहिए। उसका फ़ोन नंबर क्या है, मतलब पेरेंट का फ़ोन नंबर क्या है वो ऑब्वियसली यहाँ पे आएगा, या फिर स्टूडेंट बड़ा है तो उसका नंबर अपना खुद का भी हो सकता है। बाकी पेरेंट का ही नंबर यहाँ पे मोस्टली आएगा मोस्टली केसेस में, और उसकी जो ईमेल आईडी है स्टूडेंट की वो आ सकती है। एंड उसके बाद कौन सी सिटी से है, स्टेट से है, कंट्री से है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आएंगी। तो न्यू दिल्ली, दिल्ली स्टेट, इंडिया से है। उसकी कोई अगर आईडी प्रूफ है तो वो आईडी प्रूफ आपको अपलोड करवानी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं रैंडम कुछ भी अपलोड कर देता हूँ फिलहाल। अब उसके बाद यहाँ पे आती है एडमिशन डेट, कौन सी डेट को एडमिशन हो रहा है वो सब आप डाल सकते हो। कौन सी क्लास के लिए हो रहा है, फर्स्ट के लिए हो रहा है, कौन से सेक्शन के लिए हो रहा है, सेक्शन ए के लिए हो रहा है। एडमिशन नंबर जो भी स्टूडेंट को आप दे रहे हैं, A D zero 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 two या फिर वन कर सकते हैं ना, तो फर्स्ट स्टूडेंट ही है। रोल नंबर आप जो भी देना चाहते हो उसको zero one. Upload photo, student की फ़ोटो अपलोड करनी है यहाँ पे। एंड उसके बाद रेगुलर टाइप है, प्राइवेट है, अदर अलग। अब यहाँ पे पेरेंट्स की डिटेल आएंगी। पेरेंट्स का नाम क्या है, father one, father business, mother one, बिजनेस, उनकी आईडी प्रूफ जो भी हो वो आप अपलोड कर सकते हैं यहाँ पे सिंपली। तो रैंडम मैं कोई भी इमेज डाल रहा हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। अब यहाँ पे लॉगिन डिटेल में दो ऑप्शन आए, जैसे कि मैंने कहा था student login and parent login. तो यहाँ पे आपको न्यू करना है, स्टूडेंट का लॉगिन भी आप जनरेट कर सकते हैं एंड पेरेंट का लॉगिन भी आप जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन के लिए simple user name student one, student one at Gmail dot com, उसका पासवर्ड आप कुछ भी रखेंगे और वो आपको स्टूडेंट को देना होगा। इसी तरीके से आपके पेरेंट रहेंगे जो भी रहेंगे, तो पेरेंट वन उनकी जो ईमेल आईडी है, मैं इजी रखने के लिए सब कुछ कर रहा हूँ ताकि आगे जाके मुझे कंफ्यूजन ना हो। ठीक है। एंड यहाँ पे स्टूडेंट का जो फीस स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से है, जो हमने अभी डिफाइन किया था, fees type admission fees one time one lakh rupees, fees type maintenance one time ten thousand rupees, fees type tuition fees monthly five thousand rupees, ठीक है। एंड उसमें सब्जेक्ट कौन कौन से, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस, ठीक है। डिस्काउंट अगर आप कुछ दे रहे हैं तो डिस्काउंट आएगा, वरना नहीं आएगा। अब इस स्टूडेंट का रूट क्या है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो स्टूडेंट कहाँ से आ रहा है, कौन से रूट की इसको देनी है, द्वारका वाली देनी है, द्वारका से बाहर वाली देनी है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ द्वारका के रूट आगे। हॉस्टल इसको चाहिए नहीं चाहिए, हमने स्टोर हॉस्टल का फिलहाल इसमें कुछ ऑप्शन नहीं रख रहे स्कूल में, तो इसको एक्टिव करके सिंपल सबमिट के बटन पर क्लिक करना है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे हमारा एक स्टूडेंट है जो कि एडमिशन ऐड हो गया सक्सेसफुल स्टूडेंट का। अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे एडमिशन पे जाएंगे हम, स्टूडेंट पे जाएंगे सॉरी, और यहाँ पे हमारे को एक लिस्ट दिखाई देगी जो कि अभी हमने जस्ट ऐड किया है। स्टूडेंट ये father name, phone number, email ID, user name, admission, enrolment number, registration from front no, session record, यहाँ पे जो भी रहेंगे, जो भी उसकी चीज़ें सारी आपको डिटेल में दिखाई देंगी, जो भी उसका सेशन रिकॉर्ड है, कौन से सेशन का है, रोल नंबर, क्लास वगैरह सब कुछ। एंड उसके बाद उसका आईडी कार्ड, स्टूडेंट की ID proof, print student details, attendance report, fees structure, सारी चीज़ें यहाँ से मैनेज हो जाएंगी। अब आती है यहाँ पे फ़ीस इनवॉइस की बारी। अब जो स्टूडेंट की फ़ीस है वो पेमेंट वगैरह भी तो करेंगे ना, तभी तो मतलब सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी। एडमिशन हो गया, जो पेमेंट का प्रोसेस है वो कैसे रहेगा वो भी एक बार फटाफट से देख लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे आपको सिंपली आना है अकाउंटिंग में, एंड यहाँ पे आना है आपको फ़ी इनवॉइस पे। अब यहाँ पे क्या आ रहा है आपको, इस तरीके से ये आ रहा है, अनपेड है, ठीक है। और ये डॉलर में आ रहा है, डॉलर को भी हम चेंज कर देंगे, इसको रुपीज़ में कर देंगे सेटिंग में जाके। और ये या तो आप मैनुअल कलेक्ट कर रहे हैं पेमेंट, ठीक है, एडमिशन कर रहे हैं, मैनुअल कलेक्ट कर रहे हैं, तो आप सिंपली यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कलेक्ट पेमेंट पे करेंगे क्लिक।
और यहाँ पे आएंगे आप, सिंपली आपका जो अमाउंट है वो फुलफिल दिख रहा है। यहाँ पे आ, आपका एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये का अमाउंट दिखाई दे रहा है, जो कि बनता है आपका दस हज़ार, पाँच हज़ार और एक लाख रुपये, ठीक है। और ट्रांजेक्शन आईडी, अगर ये ऑनलाइन होता तो यहाँ पे ट्रांजेक्शन आईडी आती, बट क्योंकि यहाँ पे कैश ले रहे हो आप या फिर चेक ले रहे हो, तो यहाँ पे कैश ले रहे हो तो कैश का कुछ आपको नोट डालना है, और अगर चेक दे रहे हो तो चेक का नंबर आप डाल सकते हो। एंड बैंक ट्रांसफ़र है तो बैंक ट्रांसफ़र की डिटेल भी यहाँ पे डाल सकते हो, ट्रांजेक्शन आईडी वगैरह सेट कर सकते हो। फिलहाल कैश सेलेक्ट कर लेते हैं, payment date, add new payment करेंगे, सिंपल कंफर्म करेंगे तो ये एक पेमेंट सक्सेसफुल डन हो जाएगी। इसी को ऑनलाइन तरीके से करना हो तो उसका भी मैं ऑप्शन आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। तो वो सारी चीज़ें भी हम अभी आगे जाके जानने वाले हैं कि वो अगर किसी को लॉगिन करके पेमेंट वगैरह करनी है तो वो कैसे पेमेंट वगैरह कर सकता है। तो यहाँ पे फ़ी इनवॉइस का भी हमारा काम हो गया। अब यहाँ पे हमारे कुछ यूज़फुल पेजेस हैं, जैसे कि login, admission, fee submission, student registration, इस तरह के बहुत सारे पेजेस होते हैं, वो हमारे को क्रिएट करने, तब उसके बाद ही सारी चीज़ें काम करेंगे ना। तो उसके लिए सबसे पहले आपको सबसे इंपॉर्टेंट है आपको जाना है पेजेस पे। पेजेस में आने के बाद यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हमने जो थीम डाली है उसमें कुछ पेजेस हमारे को मिलते हैं, और ये दो पेज हमारे काम के नहीं, तो इसको सेलेक्ट करके सिंपल हम यहाँ पे ट्रैश अप्लाई। अच्छा, तो यहाँ पे सिंपल आपको ऐड न्यू के बटन पे क्लिक करना है और अभी हमारे को क्या करना है, लॉगिन का पेज बनाना है। तो सिंपली इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे ऐड न्यू मैंने कर दिया है, क्रॉस लॉगिन। अभी मुझे इसका शॉर्ट कोड चाहिए, मुझे कैसे पता चलेगा कि क्या शॉर्ट कोड डालूँ, किस तरीके से लॉगिन यहाँ पे सारी चीज़ें प्रोसेस काम करेगी। तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे school management के अंदर ही आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है और यहीं पे आने के बाद आपको यहाँ से आप एक्टिव सेशन सेलेक्ट करेंगे, डेट फॉर्मेट ठीक है, ये सब चीज़ें अगर आपको इनेबल करनी है तो आप कर सकते हो, जीडीपीआर पॉलिसी जो भी होती हैं। बाकी जो हमारे शॉर्ट कोड है हमारे को यहाँ से मिलेगा। तो हमारे को लॉगिन करवाना है, तो लॉगिन के लिए क्या है, to display fee submission form ये है, to display fee submission form management की रजिस्ट्रेशन का ये है, मैनेजमेंट का ये है, school management account, to display login form and student dashboard on page post, so use this. तो यहाँ पे सिंपली आना है, मुझे इसे कॉपी करना है लॉगिन फॉर्म वाला, ये मैंने कॉपी कर लिया। यहाँ पे आना है प्लस वाले साइन पे, यहाँ पे मुझे सर्च करना है शॉर्ट कोड, सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मुझे मेरा शॉर्ट कोड पेस्ट करना है, दैट्स इट, और मुझे इसको पब्लिश करना है। एक बार मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ एक बारी, इसको मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी लिंक, यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ। सो इस तरीके से कुछ हमारा लॉगिन पेज दिखाई देगा। अगर मैं इसको लॉगिन करके देखना चाहूँ स्टूडेंट के उससे या फिर पेरेंट के उससे, तो वो भी एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो मैंने स्टूडेंट का लॉगिन डिटेल रखी थी आई थिंक स्टूडेंट वन, और जो उसका पासवर्ड रखा था लॉगिन। तो फिलहाल लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा, स्टूडेंट का नेम, स्कूल का नाम, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, है ना, ये सब चीज़ें, स्टूडेंट की फ़ोटो, उसका नाम, admission number, session, class, roll number, father name, ID card, print करना हो तो आईडी कार्ड यहाँ से हम प्रिंट कर सकते हैं।
और Attendance यहाँ दिखेगी, ट्रांसपोर्टेशन डिटेल दिखेगी, कौन से रूट का है, व्हीकल नंबर क्या है, फेयर क्या है, ड्राइवर नेम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, क्लास की फ़ीस टाइप क्या है, पेबल इतनी हो गई, टोटल पेड इतनी है, है ना, अभी इतनी होनी है, इतनी हो चुकी है। एंड उसके बाद नहीं, टोटल पेबल जो है ये है, और अभी जो पेड की है वो हमने ये की है, बाकी अभी इतनी मंथली वाई होती रहेगी, है ना। एंड उसके बाद यहाँ पे फ़ी इनवॉइस स्ट्रक्चर सारी चीज़ें बाद में सारी चीज़ें एक एक कवर करनी है हमारे को। मैंने खाली आपको लॉगिन करके दिखाना था कि लॉगिन कर कैसे लॉगिन हो सकता है, कैसे शॉर्ट कोड वगैरह काम करते हैं। अब उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पेज बनना है वो है ना एडमिशन इंक्वायरी का। तो एडमिशन इंक्वायरी के लिए भी आपको एक पेज क्रिएट करना होगा, तो एक ऐड न्यू कर लेते हैं, पेज क्रिएट करते हैं फटाफट से, ऐड न्यू। और यहाँ पे अब आएंगे, अब आपको जो बाकी पेजेस मिलेंगे वो यहाँ पे नहीं मिलेंगे, बाकी पेज आपको मिलेंगे एस एम स्कूल के अंदर। आपको इसकी सेटिंग में जाना है। और एक चीज़ और है यहाँ से, सॉरी मैं कौन से उसमें चला गया ये, सॉरी सॉरी इस वाले पेज पे करना है ना मुझे, हाँ ठीक है। तो अभी यहाँ पे आना है मुझे और यहाँ पे मुझे जो मिलेगा वो मिलेगा एस एम स्कूल के अंदर, इसकी सेटिंग में जाना है मुझे। और एक काम करता हूँ, पेजेस को मैं कर लेता हूँ नए पेज में ओपन, ताकि मैं एक पेज भी नया बना लूँ, यहाँ पे साथ साथ काम करता रहूँ। अभी मैंने क्या किया है, लॉगिन का बनाया था, अभी मुझे एक और पेज बनाना है ऐड न्यू। तो यहाँ पे आना है मुझे जनरल में ही, यहाँ पे सेट करेंसी का ऑप्शन आता है, इसको मुझे सिंपल क्या करना है I N R, I N R. जैसे मुझे इसको I N R करना है, बाकी जितनी भी जगह डॉलर दिख रहा था सारी जगह ये दिखना शुरू हो जाएगा। सो यहाँ पे करेंसी हमने सेट कर दी है। उसके बाद जो बाकी चीज़ें जैसे इनवॉइस कॉपी, इसकी admin will be able to print school and student copies of invoice, ठीक है, इसको ऑन करना है, आप पढ़ के इसके हिसाब से ऑन ऑफ वगैरह कर सकते हैं। एंड यहाँ पे ऑटो जनरेट इनवॉइस का ऑप्शन है, इसको आप कर सकते हैं। Monthly invoice will be auto generated, ठीक है। जनरेट इनवॉइस पेमेंट हिस्ट्री, इसको आप कर सकते हो। एंड उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट जैसे कि अपलोड स्कूल लोगो, स्कूल का लोगो आप अपलोड कर सकते हो यहाँ। एंड आपके स्कूल का अगर कोई सिग्नेचर वगैरह है तो वो भी आप अपलोड करना चाहते हो, वो भी आप अपलोड कर सकते हो यहाँ से, ताकि कोई भी आपकी जैसे I card issue करते हो या फिर स्कूल के कोई डॉक्यूमेंटेशन है वहाँ पे बार बार आपको साइन वगैरह करने की जरूरत ना पड़े, तो यहाँ से एक बार आप अपलोड कर दोगे, हर जगह जितने भी जगह हो वहाँ पे आपके लोगो और जो स्कूल की ई सिग्नेचर वगैरह होते हैं वो सबमिट होते रहेंगे वहाँ पे अपने आप। एंड उसके बाद redirect U R L after log out, log out के बाद आप कौन से पेज पे रीडायरेक्ट करना चाहते हो, होम पेज पे रीडायरेक्ट करना चाहते हो, कर सकते हो। तो इस तरीके से ये सब चीज़ें काम करती हैं। आप इसको सिंपल बेसिक सेव कर दो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जिस काम के लिए हम यहाँ पे आए थे वो हमारे को मिलना है यहाँ से शॉर्ट कोड से। हमारे को शॉर्ट कोड ढूंढने हैं बाकी चीज़ों के लिए। तो अभी यहाँ पे हमारे को क्या, कौन सा पेज क्रिएट करना है, हमारे को पेज क्रिएट करना है एडमिशन इंक्वायरी का। सिंपल है, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे आ रहा है school management inquiry school ID one, इसको सिंपल आपको कॉपी करना है और यहाँ पे आना है, जैसे कि अभी हमने किया था शॉर्ट कोड पेस्ट करना है यहाँ पे सिंपली। और ये क्या है, ये एडमिशन इंक्वायरी है, तो सिंपल इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं टाइटल में पेस्ट कर देता हूँ।
और इसको सिंपल यहाँ पे पब्लिश करेंगे, पब्लिश करेंगे। और हमारा जो नेक्स्ट पेज है वो है फ़ीस सबमिशन का, तो उसके लिए भी एक पेज यहाँ पे हमारे को बनाना है, फटाफट से बना लेते हैं। ये रहा हमारा school management fee submission, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ऐड न्यू, ऐड न्यू, पहले शॉर्ट कोड डाल लेता हूँ फटाफट से, शॉर्ट कोड। अब यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ फीस सबमिशन, कॉपी पेस्ट, ठीक है। बट यहाँ पे ये टाइटल हाइड करना है मुझे, इसका ध्यान रखना है। इससे पहले वाला जो पेज था उसमें भी हाइड करना है, क्योंकि उसके पीछे रीज़न है, जब ये शॉर्ट कोड डलता है वहाँ पे तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो इनकी कोडिंग है उसमें लिखा हुआ आता है online fee submission वगैरह का ऑप्शन, तो बार बार दो दो बार रिपीट होगा, इसलिए इसको टाइटल को यहाँ से हम जो आईज है इस पर क्लिक करेंगे तो ये टाइटल डीएक्टिवेट हो जाएगा, टाइटल नहीं दिखेगा पेज के ऊपर, है ना। पब्लिश, जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँ, कॉपी, और यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट, online fee submission लिखा हुआ है ना, मैं टाइटल लाता दो दो बार लिखा हुआ था तो कोई सेंस नहीं बनती है उसकी, इसलिए मैंने इसको नहीं रखा। एंड लास्ट वाले पेज में भी मैं इसको डीएक्टिवेट कर दूंगा अभी। बाकी जो हमारा जो नेक्स्ट पेज एक रह गया वो रह गया है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का, तो उसको फटाफट से बना लेते हैं। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का हमारा है जो वो ये रहा, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे आएंगे ऐड न्यू, यहाँ पे शॉर्ट कोड हमें पेस्ट करना है, शॉर्ट कोड सिंपल पेस्ट, यहाँ पे हमारा जो टाइटल है उसको फटाफट से कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन, और इसको भी हमें करना है हाइड और पब्लिश, पब्लिश। तो हमारे जो बेसिक चार पांच पेज थे वो मैंने बना दिए हैं। अभी यहाँ पे और भी बहुत सारे पेज जैसे कि डिस्प्ले स्टाफ रजिस्ट्रेशन फॉर्म, है ना, अगर स्टाफ को कोई एडमिट आपने रजिस्ट्रेशन करवाना है कोई किसी पोस्ट के लिए तो वो आप दिखा सकते हो। डिस्प्ले नोटिस बोर्ड आप दिखा सकते हो, डिस्प्ले एग्जाम का Timetable आपका जो है वो आप दिखा सकते हो, Admit Cards वगैरह का आप ऑप्शन दिखा सकते हो, डिस्प्ले एग्जाम Results भी आप दिखाना चाहो दिखा सकते हो अपनी वेबसाइट के अंदर। तो ये सारे शॉर्ट कोड्स को आपको यूज़ करना है। जैसे ही आप यहाँ पे सारी चीज़ें ऐड करते जाएंगे, अगर आपका Result आपने अनाउंस कर दिया है तो आपको ये शॉर्ट कोड कॉपी करना है, एक पेज बनाना है Results के नाम से, वहाँ पे शॉर्ट कोड डालना है और उसको अपनी वेबसाइट के अंदर मेन्यू में ऐड कर देना है। जस्ट आपका Result पे कोई क्लिक करेगा वहाँ पे उसको Results का ऑप्शन मिल जाएगा और Result अपने स्टूडेंट का चेक कर सकता है या फिर स्टूडेंट अपना Result खुद चेक कर सकता है। तो इस तरीके से बहुत सारे शॉर्ट कोड्स हैं, आप अलग अलग तरह के बहुत सारे शॉर्ट कोड्स को यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे मैनी मोर लिखा था। तो अभी चार पेज हमारे बन गए हैं। तो अभी एक काम करते हैं, ऐड Live Class का, Live Class का भी ऑप्शन यहाँ पे हम फटाफट से ऐड कर लेते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, सिंपली है, ये सब पेज हमारे बन गए हैं। इस पेज में एक पेज हमारा था कौन सा, registration, login, fee submission, admission inquiry, I think admission inquiry पे क्लिक करते हैं। यस, ये हमारा विजिबल है, इसको भी हमारे को डीएक्टिवेट करना है और अपडेट करना है। तो फिलहाल अब हमारी जो बारी आती है वो नेक्स्ट आ रही है लाइव क्लासेस का ऑप्शन। जूम लाइव क्लासेस का ऑप्शन ऐड करने का ऑप्शन हमारे को अपनी वेबसाइट के अंदर ऐड करना है। तो वो कैसे करना है, अब लाइव क्लास कौन लेता है, टीचर्स लेते हैं। तो टीचर्स को हम यहाँ पे ऑप्शन देंगे कि वो क्लासेस वगैरह कैसे लाइव लेंगे, उसके सब चीज़ों को सेट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आएंगे, आ, आपको दिखाना चाहूँ लाइव क्लासेस का ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा। आपको एस एम अकेडमी के अंदर लाइव क्लासेस का ऑप्शन मिलेगा। मगर इससे पहले हम यहाँ पे जो हमारे टीचर्स हैं, टीचर्स के अंदर जो हमने रोल असाइन किए थे, आपको अगर दिखाना चाहूँ यहाँ पे मैं स्टाफ लिस्ट में जाते हैं एंड यहाँ पे आने के बाद आप सिंपली इसको एडिट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप देख रहे हैं, आपको मैंने बोला था बाद में बताऊँगा ये सब चीज़ें कैसे होती हैं, जूम ए पी आई की, जूम सीक्रेट की वगैरह सारी चीज़ें। तो यहाँ पे to access A P I key secret create a J W key application on market place. तो ये कहाँ से मिलेगा, click here for more information, इस लिंक पे आपको सिंपल क्लिक करना है या फिर गूगल पे सिंपली आप सर्च कर सकते हो जूम जे डब्ल्यू टी एप्लीकेशन वगैरह, तो आप इस पेज पे पहुँच जाओगे जो कि पेज अभी आपके सामने आपको दिख रहा है। सो अभी यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, क्रिएट ऐप के बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको, अगर आपका जूम का कोई अकाउंट नहीं है तो पहले आपको अपना एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ मैं फटाफट से अपना लॉगिन कर लेता हूँ। सो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है एंड लॉगिन करने के बाद ये ऑप्शन दिख रहा है आपको जे डब्ल्यू टी, और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो व्यू here का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। जैसे बाकियों में क्रिएट दिख रहा है, ये क्रिएट दिख रहा है, ये क्रिएट दिख रहा है ना, इसी तरीके से जब आप फर्स्ट टाइम आएंगे यहाँ पे तो आपको भी क्रिएट का ऑप्शन दिखेगा। एंड जब आप क्रिएट के बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। इस तरह की आपको स्क्रीन दिखेगी जिसमें के अंदर आपको आपकी ऐप का नेम डालना होगा, उसकी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन डालनी होगी, कंपनी का नाम डालना होगा, अपना नाम डालना होगा, ईमेल आईडी डालना होगा, कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको ऐप क्रेडेंशियल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको आपकी ए पी आई की वगैरह सारी चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको आपकी ए पी आई की, आपका ए पी आई सीक्रेट दिखेगा। तो आपको सिंपली इसको कॉपी करना है यहाँ पे। और एक चीज़ और है यहाँ पे कि जैसे कि मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए खाली, एंड इसको भी मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसको भी यहाँ पे मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको सिंपल मैं अपडेट स्टाफ कर दूंगा। मगर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जितने भी आपकी क्लासेस होंगी, जैसे कि फर्स्ट से फिफ्थ तक है, फाइव क्लासेस हो गई, तो फाइव टीचर का आप अलग अलग अकाउंट बना लेंगे तो बेटर रहेगा आपके लिए, उसमें थोड़ा इजी रहेगा आपके लिए। बाकी आप सिंपली ऐसे डालेंगे, आपको ए पी आई की और सीक्रेट यहाँ से मिलेगा। सो इस तरीके से आपको सिंपली इसको अपडेट स्टाफ करना है और उसके बाद आपको ये सब सेटअप हो जाएगा ऑनलाइन क्लासेस वाला। और इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। आपको क्लासेस बनानी है तो सिंपली आपको आना है यहाँ एस एम अकेडमी के अंदर, यहाँ पे लाइव क्लासेस में जाएंगे आप। अब यहाँ पे आपको ऐड न्यू क्लासेस करनी है सिंपल, और यहाँ पे class first section A, subject Hindi, class teacher ये। अब ये रिकरिंग है या फर्स्ट वन टाइम होनी है या फिर फिक्स टाइम है, इसी टाइम पे रोज़ होगी, इस तरीके से शेड्यूल क्लास कर सकते हैं आप। कर सकते हैं यहाँ पे फिफ्टीन के लिए, आज ही के लिए शाम को कर सकते हैं अराउंड, मैं जिस टाइम कर रहा हूँ पाँच पैंतालीस हो रहे हैं, तो यहाँ पे हम इसको सिक्स फोर्टी फाइव की कर सकते हैं, ड्यूरेशन फोर्टी मिनट की, और इसका पासवर्ड आप सिंपल कुछ भी रख सकते हैं, है ना। और उसके बाद टॉपिक जो भी रहेगा आपका हिंदी क्लासेस, और उसके बाद नॉर्मल सी चीज़ें हैं बाकी सारी, ऐड न्यू लाइव क्लासेस, इस तरीके से। अब मैं आपको यहाँ पे एक बार लॉगिन करके दिखाना चाहूँगा, जैसे कि यहाँ पे लॉगिन स्टूडेंट वन लॉगिन। अब ये सब चीज़ें भी हम सेट करेंगे, बटन वटन इसका अच्छा सा बना लेंगे हम सी एस एस वगैरह डाल के। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लाइव क्लासेस का ऑप्शन। ये लाइव क्लासेस अभी अभी जस्ट बनाई है मैंने, हिंदी क्लास 40 मिनट्स की, 15 ये शेड्यूल क्लास ज्वाइन करके सिंपल यहाँ से पासवर्ड उसका ये दिख रहा है आपको। तो इस तरीके से लाइव क्लासेस वाला सेक्शन भी काम करता है। आप सिंपल इस पर क्लिक करेंगे, आपको बोलेगा भाई आपके जूम का जो भी है उसको अपना डाउनलोड कर लो, उसके बाद वो सब चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। इस तरीके से जूम लाइव क्लासेस भी आप अपनी वेबसाइट के अंदर ऐड कर सकते हो इस school management system की हेल्प से। तो ये तो था, चलो हमारा जूम क्लासेस का हो गया। अब उसके बाद जो हमारी चीज़ आती है, टेस्टिंग करनी है हमारे को स्टूडेंट की, टीचर की, ऑल मॉड्यूल्स की। तो एक तरफ से काम करता हूँ मैं टीचर की लॉगिन कर लेता हूँ और एक जगह मैं स्टूडेंट का लॉगिन कर लेता हूँ। आपस में सारी चीज़ें हम टेस्ट करते जाएंगे और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें भी हैं जो कि आपको जाननी बहुत ज़रूरी हैं। तो फटाफट से काम करता हूँ, यहाँ पर मैं एक जगह कर लेता हूँ टीचर का लॉगिन और एक जगह कर लेता हूँ स्टूडेंट का लॉगिन। तो इसमें मैं यहाँ पर कर लेता हूँ टीचर का लॉगिन। तो टीचर का मैंने बनाया था टीचर वन के नाम से और उसका पासवर्ड डाल लेता हूँ, login. There is no student और parent record, teacher one log out. But मुझे यहाँ पे इसमें जाना है ऊपर डैशबोर्ड में, क्योंकि टीचर तो एज अ एडमिन के अंडर ही आएगी ना, तो टीचर तो बता सकते हैं क्या करना है। स्टूडेंट के लिए सिंपल लॉगिन होना चाहिए था। अब यहाँ पे स्कूल, अकेडमी, स्टूडेंट, एग्जामिनेशन, ये सारे ऑप्शन मिले हुए हैं, टीचर को हमने असाइन किए हुए हैं। तो यहाँ पे सिंपल इसको हाइड कर देते हैं पहले। अब यहाँ पे वन बाय वन सारी चीज़ें हम टेस्ट करते जाएंगे और चेक करते जाएंगे। तो एक काम करता हूँ, एक ब्राउज़र के ऊपर मैं स्टूडेंट को भी लॉगिन करा लेता हूँ फटाफट से, लॉगिन, और यहाँ पे करते हैं स्टूडेंट का, स्टूडेंट वन, और यहाँ पे लॉगिन। सो यहाँ पे एक तरफ मैंने स्टूडेंट का लॉगिन कर लिया है और एक तरफ मेरा टीचर का लॉगिन हो रखा है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें वन बाय वन सेट करते हैं, देखते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको पहले दिखाया था स्टूडेंट का, ये सब सारी चीज़ें आपको मैंने बताई थी अभी थोड़ी देर पहले ही। एंड यहाँ पे हम लेफ्ट साइड में आए तो यहाँ पे डैशबोर्ड है, फ़ी इनवॉइस है, जो कि जितने भी उसके इनवॉइस होंगे वो पेंडिंग वो यहाँ पे इसको दिखाई देंगे। सो यहाँ पे इसका ये फ़ीस स्ट्रक्चर है, admission fees, maintenance fees, tuition fees जैसे कि था। फीस स्ट्रक्चर के बाद यहाँ पे बात आती है पेमेंट हिस्ट्री की। यहाँ पे आके अपनी पेमेंट हिस्ट्री वगैरह सब यूज़र चेक कर सकते हैं, स्टूडेंट चेक कर सकते हैं कि उनका रिसिप्ट नंबर क्या है, अमाउंट कितनी है, पेमेंट कैश मेथड में हुई थी एंड डेट कब हुई थी, रजिस्ट्रेशन का जो इनवॉइस है, मतलब प्रिंट भी करना चाहो तो प्रिंट भी कर सकता है यूज़र यहाँ पे आके, स्टूडेंट हो या फिर पेरेंट्स हो, यहाँ पे आके सब कुछ वो चेक कर सकते हैं। उसके बाद जो ऑप्शन आता है वो नेक्स्ट आता है स्टडी मटेरियल। ये सब चीज़ें अब स्टूडेंट और टीचर का साथ साथ चलेगा और मैं साथ साथ आपको करता हुआ दिखाऊंगा। सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे टीचर के डैशबोर्ड के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले उसको एस एम स्कूल डैशबोर्ड दिख रहा है और लीव रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे काम करते हैं, लीव रिक्वेस्ट, जैसे कि टीचर है वो स्टूडेंट के साथ तो इंटरेक्ट करेगी करेगी, बट उसको अगर लीव चाहिए किसी भी रीज़न से तो वो लीव के लिए भी तो अप्लाई कर सकती है ना। एडमिन वो लीव अप्रूव करता है या नहीं करता, वो सब चीज़ें पता होनी चाहिए। तो सिंगल डे के लिए चाहिए, फॉर एग्जांपल 18 को चाहिए, रीज़न कुछ भी हो सकता है, एनी रीज़न, है ना। सबमिट लीव रिक्वेस्ट, ओके। सारी चीज़ें साथ साथ चेक करते रहेंगे, जहाँ पे स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन होगा वो चेक करेंगे, जहाँ पे एडमिन के साथ इंटरेक्शन होगा वो सब चीज़ें चेक करेंगे। तो यहाँ पे इसने अप्लाई कर दिया है, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ रहा है रीज़न एनी रीज़न। अभी ये अनअप्रूव्ड है और कब किया है वो आ गया। अब मैं काम करता हूँ, एडमिन पे चलता हूँ, है ना, और यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ school management पे। अब यहाँ पे हम चेक करते हैं एडमिनिस्ट्रेटर के पास लीव रिक्वेस्ट पहुँची नहीं पहुँची। एस एम एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर सारे काम करेगा ये। और यहाँ पे स्टाफ लीव के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे चेक करते हैं teacher one phone number, teacher user name, any reason, 18 तारीख को अभी अनअप्रूव्ड है। अगर यहाँ से अप्रूव करता है एडमिन तो सिंपल ये वो एडिट करेगा और इसको अप्रूव कर देगा। अपडेट स्टाफ लीव यहाँ पे अपडेट हो गई। अब मैं एज अ टीचर यहाँ पे चेक करूँगा रिफ़्रेश करके, तो यहाँ पे लिखा हुआ आएगा अप्रूव्ड, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट टीचर को अगर लीव एप्लीकेशन के लिए करना है तो वो कर सकती है। अब उसके बाद लाइव क्लासेस का ऑप्शन है, जैसे कि हमने देखा था अभी लाइव क्लासेस वाला, यहाँ पे उसके पास बना हुआ आ रहा है। अभी हमने एक ही बनाया था तो लाइव क्लासेस का यहाँ बना हुआ आ रहा है। जितने पीछे से बनते जाएंगे जिस जिस टीचर के लिए उसके डैशबोर्ड में वो सारी चीज़ें दिखती जाएंगी। होस्ट आईडी ये है, ड्यूरेशन ये है, मीटिंग ये है, स्टार्ट क्लास कर सकते हैं यहाँ से, और ज्वाइन यूआरएल ये रहा और इसका पासवर्ड वगैरह ये रहा। तो इस तरीके से लाइव क्लासेस वाला सेक्शन चलेगा, जो कि मैंने आपको यहाँ पे भी दिखा दिया। और यहाँ पे अगर मैं दिखाना चाहूँ स्टूडेंट के डैशबोर्ड में तो यहाँ पे भी आपको लाइव क्लासेस का सेम ही पैटर्न दिखेगा। ओके, अब इसके बाद बारी आती है यहाँ पे एस एम अकेडमी में जाते हैं। डैशबोर्ड, क्लास सेक्शन से कोई मतलब नहीं है, सब्जेक्ट का कोई मतलब नहीं है। क्लास का जो Timetable है यहाँ से वो देख सकती है टीचर कि जो हमारा क्लास का Timetable है वो क्या है। क्लास फर्स्ट ए के लिए यहाँ पे इस पर क्लिक करेगी और टीचर को पता चल जाएगा कि उसका क्लास का Timetable क्या है। यहाँ पे लोगो बना हुआ आ गया, जैसे कि मैंने कहा था जहाँ लोगो अपलोड कर दोगे वहाँ लोगो अपने आप डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा, और जहाँ पे सिग्नेचर की जरूरत होगी वहाँ सिग्नेचर ऑटोमेटिक दिखना शुरू हो जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे Attendance भी इंपॉर्टेंट है, Attendance ठीक है, Attendance पे क्लिक करते हैं। First section A month February, यहाँ से व्यू Attendance करके व्यू कर सकते हैं, और अगर आपको Attendance लेनी है तो आपको सिंपली टेक Attendance के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डेट डालनी है, आपकी जो भी आज की डेट डालेंगे, मैनेज Attendance. और यहाँ पे आपको जितने भी स्टूडेंट्स होंगे, अभी तो एक ही स्टूडेंट है, एक दिख रहा है, जितने होंगे सारे सबकी लिस्ट दिखने लग जाएगी। प्रेजेंट कर सकते हैं, एब्सेंट कर सकते हैं, हॉलीडे हॉलीडे मार्क कर सकते हैं, अनडिफाइन है, mark all present, mark all absent, इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। तो मैं इसको प्रेजेंट कर देता हूँ, सेव चेंजेस कर देता हूँ, सेव।
और इसी तरीके से स्टूडेंट भी चेक कर सकता है उसकी प्रेजेंट वगैरह एबसेंट वगैरह यहाँ पे नीचे आके Attendance में, और यहाँ पे उसको दिख जाएगा total attendance, total present, total absent. Month ये था फेब्रवरी, व्यू Attendance उसको दिख जाएगा। आज डेट है फिफ्टीन जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, और फिफ्टीन मैंने अभी जस्ट आपके सामने किया है तो ये प्रेजेंट दिखा रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे एबसेंट प्रेजेंट का सिस्टम चलता है। उसके बाद यहाँ पे आ रहे हैं स्टूडेंट लीव्स का ऑप्शन। अगर स्टूडेंट अप्लाई करता है लीव के लिए तो यहाँ पे उसको दिख जाएगा। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे करना चाहूँ leave request, leave for single day, leave for multiple days, leave date आप सिक्सटीन कर सकते हैं, कोई भी रीज़न हो सकता है। और सबमिट लीव रिक्वेस्ट, सिंपल इस पर क्लिक करना है, ओके करना है। अभी हम सेट कर देंगे ये बटन जो हाइड हो रहा है, सी दिख नहीं रहा, ये सब हम सेट कर देंगे। एनी रीज़न डाल दिया अनअप्रूव्ड। अब यहाँ पे जाएंगे एडमिन सॉरी टीचर के उसके ऊपर, रिफ्रेश करेंगे। सो यहाँ पे दिख रहा है एनरोलमेंट नंबर ये था, स्टूडेंट नेम ये है, class first section A, any reason unapproved. आप यहाँ पे सिंपल इसको एडिट पे क्लिक करके अप्रूव करना चाहो तो अप्रूव कर सकते हो, या फिर अनअप्रूव रखना चाहते हो तो अनअप्रूव भी कर सकते हो। अपडेट स्टूडेंट लीव, और सॉरी इसको अप्रूव करके update student list leave and login पे यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं एक बारी। सो यहाँ पे दिखाई दे रहा है हमारी जो लीव थी अप्रूव हो चुकी है। तो इसके बाद यहाँ बारी आती है स्टडी मटेरियल हो गया, होमवर्क हो गया, नोटिस, सारी चीज़ें एक जैसी हैं। जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँ, यहाँ पे स्टडी मटेरियल आ रहा है, अभी कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पे ब्लैंक है क्योंकि वहाँ से कोई स्टडी मटेरियल अभी नहीं डाला गया। इसी तरीके से कोई अगर होमवर्क मिलता है स्टूडेंट को तो वो भी नहीं डाला गया, इसलिए वो भी यहाँ पे नहीं दिख रहा। तो एक काम करते हैं, अब मैं आपको दिखाई देता हूँ, होमवर्क पे क्लिक करते हैं। जैसे कि आ, कोई स्टूडेंट्स को होमवर्क देना है, ऐड न्यू होमवर्क, टाइटल डाल देते हैं हिंदी होमवर्क, ठीक है। क्लास फर्स्ट, टीचर क्योंकि फर्स्ट ए का है तो फर्स्ट ए के लिए ही काम करेंगे ए, और डेट आप डाल देते हैं सिक्सटीन, सब्जेक्ट हिंदी, कुछ भी आपको जो भी डालना हो है ना, मतलब मैं तो डमी डाल रहा हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए खाली। और यहाँ पे इस पर कुछ भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ फ़िलहाल। Make homework downloadable in application, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। Send S M S to students, send S M S to parents, ये सब चीज़ें, इसके लिए आपको एस एम एस का पेमेंट गेटवे ऐड करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा वो भी मैं थोड़ी देर में बता देता हूँ। एक काम करता हूँ, मैं नोट कर लेता हूँ, एस एम एस गेटवे, ठीक है, कोई बात नहीं, अभी इसको हम दोबारा देख लेंगे। तो यहाँ पे ये हो गया, ये सब चीज़ हो गई। असाइन होमवर्क, अभी मैं यहाँ पे स्टूडेंट के वहाँ पे जाऊँगा और रिफ़्रेश करके चेक करता हूँ यहाँ पे।
यहाँ आ गया हिंदी होमवर्क 16 व्यू, इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे सब सारी चीज़ें आ जाएंगी कि भाई टाइटल क्या था, सब्जेक्ट क्या था, डिस्क्रिप्शन क्या है, डेट क्या है और अटैचमेंट है तो अटैचमेंट क्या है। इस पर क्लिक करके मैं अटैचमेंट भी देखना चाहूँ तो अटैचमेंट भी देख सकता हूँ। सिंपल है ना। तो यहाँ पे ये हो गया। अगर आपको सबमिट करना है सबमिट होमवर्क, और यहाँ पे हिंदी होमवर्क अपलोड करना है कुछ तो अपलोड कर सकते हो, या फिर सिंपल कुछ टाइप करना है आपको, है ना, सिंपल कुछ टाइप करना है, सिंपल आप टाइप करके ऐसे सबमिट करना चाहो तो सबमिट कर सकते हो। ओके, तो अभी चेक करते हैं यहाँ पे, जैसे कि कोई अगर होमवर्क असाइन किया जाता है तो क्या असाइन किया, किसने सबमिट किया या नहीं किया, वो सब चीज़ें पता चल जाएंगी। ये हिंदी का होमवर्क था, अभी डिस्क्रिप्शन ये थी क्लास वन, और ये सबमिशन आ चुकी है। सबमिशन पे क्लिक करेंगे तो पता चलेगा किसने सबमिट किया है, किसने सबमिट नहीं किया। स्टूडेंट वन ने सबमिट कर दिया है और उसका ये अगर किसी को डाउनलोड करना है डाउनलोड भी कर सकती है टीचर। अब उसके बाद आती है यहाँ पे बारी नोटिस बोर्ड की। नोटिस बोर्ड में क्या चीज़ रहेगी, कुछ नोटिस बोर्ड है, ऐड न्यू नोटिस, इस पर सिंपल क्लिक करना है। नोटिस टाइटल कुछ भी, holiday notice, exam notice, holiday notice, मतलब जो भी हो उसके डिस्क्रिप्शन जो भी आप डालना चाहो डाल सकते हो यहाँ पे, है ना। Link to URL none, attachment, कोई लिंक नहीं है इस पर। अगर कोई लिंक है कि आपने जैसे कि एग्ज़ाम्स का कुछ नोटिस है तो एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी Timetable है आपका उसका यूआरएल डाल सकते हो। कोई आपका एनुअल डे फंक्शन हो रहा है उसकी कुछ एक्टिविटी का पेज आपकी वेबसाइट बना है उसका यूआरएल डाल सकते हो, है ना। या फिर किसी और वेबसाइट से रिलेटेड गूगल का कोई और यूआरएल डालना, मतलब एक एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपको। अटैचमेंट है कोई उसकी तो उसकी अटैचमेंट आप यहाँ पे डाल सकते हो कि उस पर सिंपल कोई अटैचमेंट ओपन हो जाए, या फिर कोई लिंक नहीं है, सिंपल एक हॉलीडे नोटिस है, भाई इतने से इतनी डेट तक आपकी हॉलीडे है, तो सिंपल कुछ भी नोटिफिकेशन कुछ भी हो सकता है ना नोटिस बोर्ड तो। तो ये एक्टिव और ऐड न्यू नोटिस पे सिंपल क्लिक करना है। अब स्टूडेंट यहाँ पे आएगा, अपने नोटिस बोर्ड पे आएगा, यहाँ पे आके उसको इस तरीके से दिखने लग जाएगा हॉलीडे नोटिस। ये अगर इस पर कोई लिंक होता तो लिंक जाता, लिंक नहीं है तो फिलहाल ये इस तरीके से दिख रहा है। इसी तरीके से हम दूसरी चीज़ पे जाते हैं जो कि है इवेंट। कोई इवेंट है आपके स्कूल में, स्पोर्ट्स कंपटीशन है, कुछ एनुअल डे फंक्शन है, तो वो भी बहुत सिंपल है। आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है add new event. Add new event पे आने के बाद यहाँ पे इवेंट का आपका टाइटल है जो भी है, स्पोर्ट्स कंपटीशन। इवेंट की जो डेट है आपकी हो सकता है ट्वेंटी को आपका स्पोर्ट्स कंपटीशन है, उसकी डिस्क्रिप्शन आप डाल देंगे जो भी रहेगी आपकी, है ना। इवेंट की इमेज कोई डालना चाहो तो वो डाल सकते हो, कोई बैनर वैनर बना हो उस एक्टिविटी का, एंड उसको सिंपल ऐड न्यू इवेंट कर सकते हो। अब यहाँ पे स्टूडेंट के पैनल में उसको सब कुछ दिख जाएगा, वो इवेंट पे क्लिक करेगा तो उसको पता चल जाएगा कि भाई इवेंट है कि नहीं है, कब है, स्पोर्ट्स कंपटीशन है, ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हो, देखना है तो यहाँ से देख सकते हो, सिंपल इस पर क्लिक करोगे आप, यहाँ पे आपको दिख जाएगा भाई ये इवेंट है, आपको ज्वाइन करना है। सिंपल इस पर क्लिक करोगे, ओके करोगे। अब टीचर के पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा कि भाई ये जो इवेंट है इसमें कौन कौन से स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन है, टोटल पार्टिसिपेंट जो है वो वन है और एक्टिव है, ठीक है। इस तरीके से लाइव क्लासेस का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। एंड उसके बाद जो बाकी चीज़ें हैं एक बार देख लेते हैं। क्लास का Timetable है जो कि दिख जाएगा स्टूडेंट को यहाँ से। लाइव क्लासेस का हो गया। बुक इशू, ठीक है, बुक इशू का भी एक बार देख लेते हैं फटाफट से। बुक इशू कौन करेगा? लाइब्रेरियन करेगा, इसमें टीचर का कोई रोल नहीं है। तो इसके लिए हम सिंपल एडमिन पे जाएंगे यहाँ पे और लाइब्रेरियन पे जाएंगे। तो यहाँ पे हमारी जो ऑल बुक्स है, पहले बुक्स देखते हैं हमारे पास कोई है कि नहीं है। तो यहाँ पे हम करेंगे ऐड न्यू बुक, कोई भी टाइप कर सकते हैं, बुक वन, ऑथर, ऑथर का नाम कुछ भी रख सकते हैं, Sachin, subject Hindi, price fifty rupees, quantity यहाँ पे इसकी टेन है, एंड डिस्क्रिप्शन कुछ भी हम डाल देते हैं। कौन से रैक में है, रैक नंबर फाइव में है, बुक नंबर ट्वेंटी और इसका I S B number वगैरह कुछ है तो डाल सकते हैं। ऐड न्यू बुक, ठीक है, एक बुक मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है। अब यहाँ पे लाइब्रेरी कार्ड पहले हमें इशू करने होते हैं स्टूडेंट्स के लिए, लाइब्रेरी कार्ड भी हमारे को असाइन करने होते हैं ना। तो इशू लाइब्रेरी कार्ड, उसका प्रीफिक्स वगैरह कुछ करना है तो कर सकते हैं, जैसे पहले हमने एडमिशन वगैरह के लिए किया था। तो L B L C start from zero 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 one, class first, section A, date issue sixteen, manage library card. तो यहाँ पे एक ही स्टूडेंट था तो उसके लिए एक असाइन हो चुका है। Issue library card, issue library card, ठीक है। अगर ज़्यादा होते, ओ सॉरी मैंने सेलेक्ट नहीं किया, तो यहाँ पे इशू लाइब्रेरी कार्ड कर दूंगा तो जितने भी स्टूडेंट्स होंगे सबके लिए वो लाइब्रेरी कार्ड जो होगा वो इशू हो जाएगा। अभी क्योंकि लाइब्रेरी कार्ड इशू हो चुका है, बुक भी इशू हो चुकी है, अब बुक इशू करनी है। लाइब्रेरी कार्ड तो इशू हो चुका है मगर बुक इशू नहीं हुई है। स्टूडेंट ने गया इशू बुक, सो ये बुक है, ये ऑथर है, ये सब्जेक्ट है, फाइव बुक नंबर ये है, टोटल टेन, इशू ज़ीरो, ठीक है। इसको सिंपली हम क्लिक करेंगे इशू बुक, बुक वन ये, ठीक है, for class first section A student quantity one, date issue और डे रिटर्न। अब चेक लाइब्रेरी कार्ड अगर चेक करना होता है स्टूडेंट का लाइब्रेरी कार्ड भी हम चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने लाइब्रेरी कार्ड अभी जस्ट इसका इशू किया था, प्रिंट भी कर सकते हैं। तो क्वांटिटी वन है, डेट इशू करने का टाइम क्या है, सिक्सटीन है, और रिटर्न कब तक करनी है स्टूडेंट को, एटीन तक रिटर्न करनी है। इशू कर दी बुक मैंने, स्टूडेंट को ये बुक मैंने इशू कर दिया, उसको दे दिया, तो मैंने यहाँ पे अपने डेटाबेस में ऐड कर दिया है। अब लॉगिन करेंगे, यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, स्टूडेंट आके चेक कर सकता है उसने कौन सी बुक ली है, कब ली है, बुक का टाइटल ये है, डेट ऑफ इशू ये है, रिटर्न का डेट ये है, रिटर्न स्टेटस पेंडिंग है अभी, ऑथर ये है, सब्जेक्ट ये है, रैक नंबर फाइव से ली है, बुक नंबर ट्वेंटी, ठीक है। अभी स्टूडेंट जब रिटर्न कर देगा उसके बाद जो वहाँ का लाइब्रेरियन है वो उसको अपडेट करेगा। तो, तो बुक इशू कर रखी है, इस स्टूडेंट को कर रखी है ये वाली बुक, ठीक है, ऑथर ये था, तो रिटर्न हो गया, हाँ भाई रिटर्न हो गया। रिटर्न यहाँ से उसने टिक कर दिया, मार्क एज रिटर्न। अब उसने रिटर्न कर दिया है तो यहाँ पे रिफ्रेश करेगा स्टूडेंट, चेक करेगा कि उसका यहाँ पे स्टेटस क्या दिखा रहा है, पेंडिंग या रिटर्न। रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि कौन सी डेट को उसने रिटर्न कर दिया है। तो इस तरीके से ये वाला सेक्शन भी काम करता है। अब ये जो बाकी चीज़ें हैं, exam time table, admit card, exam result, certificate, इन सब चीज़ों के ऊपर, ये दो चीज़ बची हैं, इसके ऊपर फटाफट से देख लेते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे एस एम स्टूडेंट के अंदर यहाँ पे उसका कुछ स्टूडेंट आई कार्ड, ये सब चीज़ें भी एक बार फटाफट से हम चेक कर लेते हैं। देन उसके बाद एग्जामिनेशन के ऊपर हम बात करेंगे। तो एस एम स्टूडेंट में आएगा, स्टूडेंट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट होंगे वो सारे स्टूडेंट उनके दिखेंगे, उनकी सारी डिटेल्स देख सकते हैं, आईडी प्रूफ, स्टूडेंट की आईडी प्रूफ, प्रिंट, Attendance, सारी चीज़ें यहाँ से आप टीचर देख सकता है स्टूडेंट की, ठीक है। उसके बाद उसके आईडी कार्ड पे अगर क्लिक करेगा तो यहाँ से first section A active student की खाली आईडी कार्ड करना, पब्लिश करना है या फिर ऑल स्टूडेंट के लिए करना है, तो ऑल स्टूडेंट करेगा और प्रिंट आईडी कार्ड, यहाँ से वो सारे के सारे स्टूडेंट्स का आईडी कार्ड निकाल सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट खाली एक है इसलिए आईडी कार्ड भी एक दिख रहा है। अगर मल्टीपल स्टूडेंट होते तो लिस्ट लग जाती है पूरी आईडी कार्ड की यहाँ पे, और प्रिंट आईडी कार्ड भी यहाँ से टीचर कर सकता है। सिंपल इस पर क्लिक करेगा, प्रिंट की कमांड लग जाएगी और यहाँ से प्रिंट भी कर सकता है स्टूडेंट का आईडी कार्ड, ठीक है। तो ये तो आईडी कार्ड का था। अब उसको प्रमोट करना है क्लास फर्स्ट से सेकंड में, तो वो कैसे हो सकता है, उसके लिए करंट सेशन ये एंड नेक्स्ट सेक्शन ये वाला आ जाएगा। Promote from class first to promote for class second and manage promotion पे जैसे क्लिक करेगा, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे दिखा रहा है कि भाई from first A to second A में डालना है, बी में डालना है, सी में डालना है, वो क्योंकि सेकंड का तो हमने कोई रोल नंबर ही नहीं बनाया तो उसमें ए ही दिखा रहा है। अगर बी होता तो बी दिखाता, सी होता तो सी भी दिखाता। और इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्ट करके स्टूडेंट को हम प्रमोट कर सकते हैं। और ट्रांसफ़र में क्या होता है भाई, एक स्कूल से दूसरे स्कूल में अगर ट्रांसफ़र करना है, जैसे किसी की बड़ी सारी ब्रांचेस हैं, उसको एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफ़र करना है, तो उस सिस्टम में ये चीज़ें काम करेंगी। जैसे ट्रांसफ़र स्टूडेंट करेंगे तो यहाँ से क्लास सेलेक्ट कर लेंगे, सेक्शन सेलेक्ट कर लेंगे, स्टूडेंट का सेलेक्ट कर लेंगे। अब दूसरे स्कूल में कौन से स्कूल से करना है, कोई और स्कूल है ही नहीं हमारे पास, इसलिए नहीं दिखा रहा। अगर स्कूल होते तो यहाँ से स्कूल सेलेक्ट करते, क्लास सेलेक्ट करते, सेक्शन सेलेक्ट करते और ट्रांसफ़र स्टूडेंट कर देते। इस तरीके से स्टूडेंट का ट्रांसफ़र का सेक्शन काम करता है। एंड सर्टिफिकेट्स में क्या होता है वो भी फटाफट से एक बार देख लेते हैं। ऐड न्यू सर्टिफिकेट, यहाँ पे सर्टिफिकेट का कुछ भी नाम हो सकता है, वो चाहे एनुअल डे फंक्शन का सर्टिफिकेट हो सकता है, उसके एग्ज़ाम को पास करने का सर्टिफिकेट हो सकता है, किसी भी चीज़ का सर्टिफिकेट हो, या फिर कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी में उसने पार्टिसिपेट किया था उसका सर्टिफिकेट हो सकता है। Annual day, add new certificate. यहाँ पे एक चीज़ है, आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे अपना खुद डालना पड़ेगा। जैसे कि ये बाय डिफ़ॉल्ट एक इमेज है और कुछ नहीं है। यहाँ से आप आके सीधा अपनी इमेज चेंज करेंगे तो इमेज भी चेंज आप कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली है, यहाँ पे आपको अपलोड ब्राउज पे करना है और आपकी जो भी इमेज आप डालेंगे वो यहाँ पे आ जाएगी। अभी मैं आपको लास्ट में करके दिखाऊंगा, मगर उससे पहले ये चीज़ें कुछ हैं समझनी ज़रूरी है। जैसे कि नेम, नेम क्या है यहाँ पे है, और उस नेम को अगर आपको पोजीशन वाइज चेंज करना है, एक्स वाइज वाइज या फिर फ़ॉन्ट का साइज़ चेंज करना है, जैसे फ़ॉन्ट का साइज़ अभी करेंटली क्या है 18, आप चाहते हो कि 22 हो जाए, हाँ यहाँ पे देखेंगे 22 हो गया है ना। आप चाहते हैं ये फ़ॉन्ट वेट और बोल्ड हो जाए, 700 हो जाए, तो ये और बोल्ड हो गया। इस तरीके से आप चीज़ें सेट कर सकते हैं। जैसे सर्टिफिकेट नंबर है यहाँ पे, है ना। अब इसको सॉरी मैं अच्छा इस पर कर रहा था, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे हो गया। इसका फ़ॉन्ट साइज़ अगर आपको बढ़ाना है 16 कर दिया। इस तरीके से आपका चीज़ें आप मैनेज कर सकते हो। तो इस तरीके से आप पोजीशनिंग और फॉन्ट वेट और फॉन्ट साइज़ के साथ सारी चीज़ों को प्ले कर सकते हैं। यहाँ से आप for example Q R code नहीं चाहते, आपने इस पर क्लिक कर दिया, क्यू आर कोड गायब। बच्चे की फ़ोटो चाहते हो, आपने फ़ोटो पे क्लिक कर रखा है, ठीक है, फ़ोटो चाहते हो, ठीक है। अब उसकी विड्थ क्या रखनी है, हाइट क्या रखनी है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से सारी चीज़ें मैनेज होती हैं यहाँ से। और फॉर एग्जांपल जैसे मुझे कुछ चेंज करना है, स्कूल लोगो ऐड करना है, इनेबल कर दूंगा तो स्कूल का लोगो भी आ जाएगा। जैसे कि स्कूल का लोगो यहाँ पे आ रहा है, है ना, और उसकी डायमेंशन ऐसी आ रही है। इसकी जो विड्थ होनी चाहिए 170 होनी चाहिए, हाइट 90 रखी है, नो प्रॉब्लम, ठीक है। हाइट को भी हम कर देते हैं इसकी सेवेंटी, इस तरीके से हो गया। अब मैं चाहता हूँ ये टॉप बॉटम में आ जाए, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, इसको मैं करूँगा यहाँ से 250 और सेट करना पड़ेगा। इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ 450 और इस साइड आ गया ना। इस तरीके से आप पोजीशनिंग के साथ प्ले कर सकते हो। 400 कर देते हैं इसको, अंदर आ गया। इसको मैं टॉप से थोड़ा और करना चाहूँ तो ज़ीरो कर दिया और टॉप पे चला गया, या फिर मैं इसको यहाँ से टेन कर दूँ या फिफ्टीन कर दूँ तब बिल्कुल सेट हो जाएगा। ये बिल्कुल सेट हो गया। इसकी मुझे हाइट थोड़ी और कम करनी है तो मैं इसको फिफ्टी कर सकता हूँ। अभी बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है इस तरीके से। तो इस तरीके से आप चीज़ें सेट कर सकते हो। सारी चीज़ें जितनी भी हैं यहाँ पे ऑप्शन को अनेबल डिसेबल करके अपने लिए प्रॉपर एक सर्टिफिकेट बना सकते हो स्टूडेंट्स के लिए। या फिर इमेज चेंज करनी है, फॉर एग्जांपल मैं आपको एक डमी दिखा रहा हूँ, आप इसको सीरियस ना लेना बिल्कुल भी। ओपन किया, अपडेट सर्टिफिकेट, अभी देखो वो इमेज आ गई, वो वाली इमेज हट गई, ये इमेज आ गई। मतलब आपको एक अपनी खुद की इमेज बनानी पड़ेगी सर्टिफिकेट की, उसके बाद इन सब चीज़ों के साथ प्ले करके आप चीज़ें कर सकते हो। तो चलो ठीक है, ये तो हमारा बन गया, इसको हमने अपडेट भी कर दिया, ठीक है। अपडेट करने के बाद अब हमें इसको स्टूडेंट्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट करना है, स्टूडेंट को देना है, तो वो हम कैसे देंगे। तो यहाँ पे टोटल सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट बिल्कुल भी नहीं हुए, डिस्ट्रीब्यूट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे first section A, student, date of issue, distribute certificate, certificate distribute कर दिया हमने। अब हम यहाँ पे जाएंगे, अपने इस सर्टिफिकेट वाले पे क्लिक करेंगे, और यहाँ से मुझे मेरा सर्टिफिकेट दिख जाएगा। मैं इस पर सिंपल क्लिक करके अपना सर्टिफिकेट देखना चाहूँ तो सर्टिफिकेट देख सकता हूँ। यहाँ पे मेरी फ़ोटो आ गई, हाँ मेरा जो नाम है रजिस्ट्रेशन का वो आ गया, और यहाँ पे स्टूडेंट वन आ गया, फर्स्ट क्लास आ गई। इस तरीके से सारी चीज़ें थी वो दिखनी शुरू हो गई हैं यहाँ पे। तो ये तो था सर्टिफिकेट का, आपको खाली दिखा रहा हूँ। अब मेन चीज़ जो हमारी वो एग्जाम Timetable, एडमिट, ये सब चीज़ों पे फटाफट से हम फोकस करते हैं। और यहाँ पे हम चलते हैं एस एम एस एग्जामिनेशन के अंदर। अब एस एम एग्जामिनेशन के अंदर यहाँ पे manage exam, manage group, admit का, ये सब चीज़ों पे करते हैं। एग्जाम बनाने से पहले उसका कुछ ग्रुप्स होते हैं, उस पर हम देखते हैं। मैनेज ग्रुप पे क्लिक करेंगे। अब एग्ज़ाम अलग-अलग तरह के हो सकते हैं, जैसे कि यूनिट टेस्ट होते हैं, session one, session two, final exam, अलग-अलग तरह के एग्ज़ाम्स हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक एग्ज़ाम का बना के आपको दिखा रहा हूँ, final exam, add new exam group. अब मैनेज एग्ज़ाम में जाएंगे, add new exam, exam title final exam, exam centre, obviously school का वही आएगा तो मैं स्कूल का नाम ही डाल देता हूँ। स्टार्ट डेट 2023 में है, फैब में है, दस से स्टार्ट हुआ है और ये ट्वेंटी तक ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट क्लास के लिए है एग्ज़ाम, फाइनल एग्ज़ाम है, ठीक है। जितने ग्रुप होते हैं सारे यहाँ पे दिखने शुरू होते हैं। तो ये फाइनल एग्ज़ाम का मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब एग्ज़ाम का पेपर कौन से कौन से हो सकते हैं, सब्जेक्ट कौन सा है, हिंदी, थ्योरी, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स कितने हो सकते हैं इसके, fifty. Paper code H N, paper की डेट क्या है, मैं इसको दस ही कर देता हूँ, दस। स्टार्ट डेट क्या है, दस ए एम और एंड, एक मिनट सॉरी, टेन ए एम और इसकी जो एंड होगा वो होगा इलेवन, एक घंटे का पेपर होगा बच्चों का, रूम नंबर टेन में। इसी तरीके से मैं ऐड मोर कर सकता हूँ। तो तीन एग्ज़ाम है यहाँ पे, सिंपल सी बात है। और, और भी ऐड करने हो तो और इस तरीके से ऐड हो सकते हैं। और इसको ओवरऑल ग्रेड जो है इनेबल कर देते हैं। और ये सिस्टम है यहाँ पे कि परसेंटेज किस हिसाब से डिफाइन की जाएगी। ज़ीरो टू फोर्टी परसेंट को क्या मिलेगा, F grade, forty one to fifty को D grade, ninety one to hundred को ए प्लस ग्रेड मिलेगा। इस तरीके से चीज़ें सारी सेट होंगी। और Admit Card पब्लिश करना है, हाँ भाई पब्लिश करना है, Timetable पब्लिश करना है, करना है, रूम नंबर करना है, एग्जाम Results भी करना है, शो इन ओवरऑल Results, ठीक है, show Results in, show rank in Result, ठीक है, शो सब्जेक्ट रिमार्क्स, ठीक है, शो रिमार्क्स, ठीक है, ये भी ठीक है, ठीक है। Add new exam.
तो यहाँ पे हमने एग्ज़ाम क्रिएट कर दिया भाई, एग्ज़ाम का आपका Timetable ये होने वाला है, ग्रुप कार्ड सब कुछ बन गया है। अब यहाँ पे जाएंगे, इसमें हम जाएंगे एग्ज़ाम Timetable में जाएंगे, यहाँ पे हमारे को हमारा Timetable दिखना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है फाइनल एग्ज़ाम दस से लेके बीस तारीख तक है, इस पर क्लिक करेगा स्टूडेंट और उसको उसके सारे की चीज़ें भी चीज़ें होंगी सारी दिखनी शुरू हो जाएंगी। हिंदी, इंग्लिश, साइंस दस तेरह सोलह, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, दस, ठीक है, ये सब चीज़ें सेट हो गई। अब इसको प्रिंट करना चाहे तो स्टूडेंट प्रिंट भी कर सकता है, अपने बार बार इसको लॉग इन ना करना पड़े, ये सब प्रिंट भी कर सकता है वो यहाँ पे आके करना चाहे तो प्रिंट एग्जाम Timetable, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट चीज़ आती है वो आती है एग्ज़ाम Results भी हो सकता है, मगर उससे पहले Timetable बन गया, Admit Card भी तो बनाने पड़ेंगे ना, Admit Card बनाएंगे भाई, उसी को दिखा के तो स्टूडेंट एग्ज़ाम देने बैठेगा। तो उसके लिए यहाँ पे आएगा सिंपल सा final exam first generate. So यहाँ पे Admit Card में आएगा और सिंपल इस पर क्लिक करेगा जनरेट, तो उस क्लास के जितने भी स्टूडेंट होंगे सबके नाम आएंगे, जिस जिसका आप चाहते हो या सबका चाहते हो सेलेक्ट करके सबका, क्योंकि एग्ज़ाम तो सारे बच्चे देंगे, तो उसके लिए सिंपल सा है जो भी आपका प्रीफिक्स रहेगा तो ई एक्स कर देते हैं या फिर Admit Card कर सकते हैं, ए सी Admit Card, और उसकी भी वही स्टार्टिंग वन से, ठीक है। अब इसको कर देंगे सिंपल जनरेट Admit Card, इस पर क्लिक करना है, जनरेट करना है, जितने भी स्टूडेंट होंगे सबके जनरेट हो जाएंगे automatic, no student without admit card, ठीक है, सबका Admit Card बन चुका है। अब यहाँ पे व्यू Admit Card पे क्लिक करेंगे, जितने भी स्टूडेंट होंगे सबके Admit Card हमारे को यहाँ पे दिखेंगे। Student one, A C one, first A, enrolment ये है, ये है। Admit Card यहाँ से प्रिंट करना चाहे तो आप प्रिंट कर सकते हो स्टूडेंट के लिए, इस तरीके से उसका Admit Card है। Admit card, final exam date, ये फर्स्ट, स्कूल का नाम, सारी चीज़ें सारी मेंशन हो रखी हैं पूरी डिटेल से। अब यहाँ पे आते हैं, चेक करते हैं हमने Admit Card बनाया, स्टूडेंट को दिखता है या फिर नहीं। Admit Card पे हम क्लिक करेंगे, फाइनल एग्ज़ाम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से स्टूडेंट को उसका Admit Card दिख जाएगा, और वो प्रिंट करना चाहे तो प्रिंट भी कर सकता है, ठीक है। सो इस तरीके से ये Admit Card वाला सेक्शन होगा। सो गाइस अभी तक वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो अभी तक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरह की यूजफुल वीडियो के लिए। काफ़ी एफर्ट्स लगते हैं इस तरह के वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ सपोर्ट करना। और यहाँ पे Admit Card को बल्क प्रिंट भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स को देने के लिए। तो सिंपल है, यहाँ पे आपको फर्स्ट आना सेलेक्ट करनी है, अपना सेक्शन सेलेक्ट करना है, एग्जाम सेलेक्ट करना है और प्रिंट Admit Card करेंगे तो आपके जितने भी स्टूडेंट होंगे सीक्वेंस में सारे दिखने शुरू हो जाएंगे और उनको आप एक ही बारी में प्रिंट करना चाहो तो प्रिंट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे क्योंकि स्टूडेंट एक ही है इसलिए एक ही दिख रहा है, तो ज़्यादा मल्टीपल स्टूडेंट होते तो सबका यहाँ पे दिखना शुरू हो जाता। तो यहाँ पे इस तरीके से इसी काम करेंगे। अब आती है बात एग्ज़ाम Result की। आपने स्टूडेंट का एग्ज़ाम ले लिया, स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दे दिया, अब उसका Result आपको शो करना है तो वो कैसे कर सकते हैं। फाइनल एग्ज़ाम ये ऐड Result, अब यहाँ पे भाई स्टूडेंट सेलेक्ट करेंगे। स्टूडेंट क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास एक ही है। फाइनल एग्ज़ाम था, ये डेट थी, ये सब्जेक्ट थे। अब उसको मार्क्स कितने मिले हैं? फिफ्टी में से उसको मिले हैं फोर्टी एट, एक में मिले हैं forty five, sorry forty five, और एक में मिले हैं उसको फोर्टी सेवन। अब टीचर का रिमार्क्स क्या है? Very good. स्कूल का कोई रिमार्क्स है तो वो डाल सकते हैं। अपलोड आंसर की, अगर उसकी कोई आंसर की है तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और सिंपल आपको एग्ज़ाम को ऐड एग्ज़ाम Result में यहाँ पे करना है सिंपल। उसके बाद अब आप आएंगे यहाँ पे व्यू एग्ज़ाम Results, इसमें आके आप एग्ज़ाम्स के Results देख सकते हैं बच्चों के, जितने बच्चों ने उस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट किया था वो सब दिखना आपको शुरू हो जाएगा। Student one ninety three percent, ninety three point three percent, enrolment number ये था उसका। इस पर क्लिक करके आप चाहो देखना तो उसका वो Results वगैरह सब कुछ देख सकते हो कि इसको हिंदी में कितने मिले हैं, फोर्टी एट, इंग्लिश में फोर्टी फाइव, साइंस में फोर्टी सेवन, वन फोर्टी बने हैं इसको वन फिफ्टी में से ninety three point three percent A plus. तो ये इस तरीके से जो रिमार्क वगैरह दिए गए सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन हो रखी हैं। अब स्टूडेंट को किस तरीके से दिखेगा, स्टूडेंट आएगा यहाँ पे एग्ज़ाम Results में जाएगा, वो अपने Results को चेक करेगा। यहाँ पे उसको कोई अगर वो जो आंसर की का ऑप्शन था अगर वो यहाँ पे रखते तो उसमें यहाँ से वो डाउनलोड कर सकता था आंसर की। तो यहाँ पे व्यू करेगा, इस पर सिंपल क्लिक करेगा और उसको उसका Result दिख जाएगा। स्टूडेंट वन, एडमिशन वन, ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी इस तरीके से, है ना। इस तरीके से सारी चीज़ें काम करेंगी। तो ये एग्ज़ाम का Results भी अगर आपको साइड में शो करना हो तो वो भी आप शो कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि यहाँ पे आपको आ, स्कूल में सेटिंग होती है एक, और सेटिंग में शॉर्ट कोड्स होते हैं, और यहाँ पे आपको exam time table, admit card, result, इसको कॉपी करते हैं। एक काम करते हैं, एक पेज बनाते हैं, चेक करते हैं Result किस तरीके से शो होते हैं अगर हमें शो कराने हो। ऐड न्यू Results ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ठीक है, शॉर्ट कोड डालते हैं और इसको पब्लिश करते हैं और टेस्ट करते हैं, कॉपी, और यहाँ पे आएंगे एक बारी पेस्ट। सो यहाँ पे आ गया सिलेक्ट एग्ज़ाम, फाइनल एग्ज़ाम। अब एनरोलमेंट एग्ज़ाम का जो रोल नंबर होता है स्टूडेंट का वो क्या था, रोल नंबर एक बार चेक कर लेते हैं। डैशबोर्ड, जो रोल नंबर है वो स्टूडेंट का है ज़ीरो वन, तो एक बार ज़ीरो वन डाल के देखते हैं। Zero one, search result, admit card, I sorry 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 sorry, admit card वाला रोल नंबर हमारे को डालना होगा। जो Admit Card का रोल नंबर है फाइनल एग्ज़ाम, तो यहाँ पे है ए सी वन, ये हमें कॉपी करना है, यहाँ पे हमारे को पेस्ट करना है और सर्च Result.
सो यहाँ पे आपके सामने है, सर्च Results दिख गए यहाँ पे, स्टूडेंट वन, ये सारी डिटेल थी, इतने परसेंट मार्क्स आया था। तो इस तरीके से प्रॉपर तरीके से ये चीज़ें काम करती हैं, ठीक है। तो अभी मेरे हिसाब से यहाँ पे जो हमारी चीज़ें थी ऑलमोस्ट यहाँ तक कि हमारी सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं। अभी मेन्यू है, ब्लॉग है, अपने जो होम पेज की जो डिज़ाइनिंग की सेटिंग है, थीम की सेटिंग है, एसएमएस गेटवे की सेटिंग है, वो सब चीज़ें रह गई हैं, फटाफट से उसको भी डन करते हैं। तो अभी यहाँ पे हमारी सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं। प्रिंट, बल्क प्रिंट Result का ऑप्शन अगर आपको दिखाना चाहता हूँ तो उसमें क्या होगा, आपको फर्स्ट में आना है, सेक्शन में आना है, सेलेक्ट करना है प्रिंट Result. जितने भी Results होंगे सारे लाइन से आ जाएंगे, सबको एक बारी में आप प्रिंट कर सकते हो। सिंपल सा फंडा है और कुछ नहीं है। Result असेसमेंट में क्या होगा, यहाँ पे आएंगे, first section A, get exam result assessment. यहाँ से हम चेक कर सकते हैं भाई जो स्टूडेंट्स थे कितने थे, section, roll number, father name, ये ओवरऑल Result क्या था, सब्जेक्ट वाइज Result क्या था, इस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि भाई कितने आए थे उसके टोटल से टोटल। और यहाँ पे चेक कर सकते हैं सब्जेक्ट वाइज भाई कितने मार्क्स उसको मिले थे। ये सब चीज़ें सारी चीज़ें हम चेक कर सकते हैं। तो ये तो था टीचर की प्रोफाइल में सब कुछ क्या दिखेगा, और ये तो था स्टूडेंट की प्रोफाइल में सब कुछ क्या चीज़ दिखेंगी और किससे क्या चीज़ होती है, सारी चीज़ें मैंने आपको बिल्कुल क्लियर करके दिखा दी। तो अभी इसको एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक स्टूडेंट अगर कोई ऑनलाइन ऐड करना चाहे तो वो कैसे हो सकता है, वो भी एक बार फटाफट से मैं आपको दिखा देता हूँ कि किसी को इंक्वायरी करनी है अगर ऑनलाइन तो वो कैसे कर सकता है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको यहाँ पे पहले first of all log out करते हैं और यहाँ से टीचर को खुला रहने देते हैं और यहाँ पे जाते हैं हम, इस पर क्लिक करते हैं, इसको भी बंद करते हैं एंड यहाँ पे जाते हैं। हमने कुछ पेजेस बनाए थे, पेजेस में हमारा एक था रजिस्ट्रेशन का और एक था एडमिशन इंक्वायरी का। तो वो सब चीज़ें कैसे काम करती हैं वो भी फटाफट से देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा था एडमिशन इंक्वायरी, इसको हम करते हैं कॉपी, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम करेंगे इसको simple paste. Admission inquiry, class first, section first A, name Suraj, phone number मैं अपना ही डालूंगा, मतलब कि जो पेरेंट रहेगा वो अपना फ़ोन नंबर डालेगा, ईमेल आईडी जो भी उसकी रहेगी, रेफरेंस कोई नहीं है, मैसेज अगर कुछ डालना है, वांट टू इन्फॉर्मेशन, ये जो भी है, एडमिशन इंक्वायरी, ठीक है, एडमिशन इंक्वायरी और सिंपल सबमिट। अब ये इंक्वायरी हमें कहाँ दिखेगी, यहाँ पे हम आएंगे, ये रहे यहाँ पे एसएम स्कूल, इसमें इंक्वायरी, ये यहाँ पे हमारे को इंक्वायरी दिखी, कोई भी इंक्वायरी करेगा तो यहाँ से आएगी। फर्स्ट सूरज ये है ना, ऐड एडमिशन में हम क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे मैसेज पढ़ना चाहें मैसेज पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे ऐड एडमिशन पे अगर हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे इस तरीके से इस चीज़ में ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से हम इसको एडमिशन करना हो तो एडमिशन कर सकते हैं, बट हम एडमिशन यहाँ से नहीं करेंगे। एडमिशन के लिए हम कहाँ जाएंगे, हमारा एक पेज है यहाँ पे जो कि हमने बनाया है रजिस्ट्रेशन का। तो यहाँ पे इसको खोलते हैं ओपन, कॉपी लिंक, यहाँ पे जाएंगे, सिंपल इसको हम पेस्ट करके यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो जैसे मैंने वहाँ पे एडमिन ने रजिस्ट्रेशन किया था, ऐड किया था, सेम वही प्रोसेस है, बट फिर भी आप लोगों को दिखाने के लिए स्कूल ये रहा, स्टूडेंट का नेम क्या है। अब मैं student two, student two male, ठीक है, date of birth, sorry date of birth Feb की है, थर्ड की, रिलीजियस हिंदू, ब्लड ग्रुप जो भी रहेगा, बी पॉजिटिव, एड्रेस उसका, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, मतलब मैं आपको दिखाने के लिए फटाफट से कर देता हूँ, जो जो चीज़ ज़रूरी है वो मैं खाली कर देता हूँ, बाकी सब चीज़ें मैं इसको छोड़ रहा हूँ। उसकी फ़ोटो डालनी है, फ़ोटो डाल देते हैं कोई भी किसी एक बच्चे की। Father's name, father two, phone number, mother's name, mother two, parent ID proof, कुछ भी डाल देते हैं। अब लॉगिन डिटेल यहाँ पे are allow parent login, parent login करे या नहीं करे वो सब ऑप्शन है। अगर रखेंगे तो उसका बनाना पड़ेगा, नहीं तो सिंपल में चल जाएगा। तो यूज़र नेम मैं डाल देता हूँ student two, student two at Gmail dot com. और यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन, अगर वो द्वारका का है तो द्वारका वाला करेगा, आउट ऑफ द्वारका तो आउट ऑफ द्वारका वाला। सबमिट, अब यहाँ पे सबमिट हो गया, किसी ने इंक्वायरी कर ली, रजिस्ट्रेशन मतलब रजिस्ट्रेशन कर लिया ऑनलाइन। अब यहाँ पे हम आएंगे तो यहाँ पे हमारे को स्टूडेंट्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देखेंगे दो दिखाई देंगे हमारे को स्टूडेंट, एक तो वो जो मैंने पहले किया था और एक ये है जो मैंने अभी जस्ट रजिस्ट्रेशन किसी ने ऑनलाइन किया है। तो यहाँ पे स्टेटस एक्टिव है और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो उसकी सारी डिटेल्स हमारे को दिख जाएंगी। बट अभी हम यहाँ पे अकाउंटिंग में आएंगे तो यहाँ पे हमारे को फ़ी इनवॉइस पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक तो हमारे को पेड दिखाएगा और एक अनपेड दिखाएगा हमारे को। फिलहाल इतना हमारे को रिसीव हो चुका है और इतना हमारा पेंडिंग है। यहाँ पे तीन अनपेड दिखाई दे रहा है। तीन अनपेड में क्या है, एक लाख रुपये तो भाई इसकी एडमिनिस्ट्रेशन जो एडमिशन फ़ीस है, दस हज़ार रुपये इसकी मेंटेनेंस फ़ीस है और पाँच हज़ार रुपये इसकी ट्यूशन फीस है। Collect payment, collect payment manual करेगा, कैश करेगा तो हो सकता है, बट ये अगर ऑनलाइन करना हो तो कैसे करेगा यूज़र, वो हम फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे लॉगिन करेंगे, एंड यहाँ पे स्टूडेंट टू है ये, तो स्टूडेंट टू। एक तरीका तो ये है कि यहाँ पे आके फ़ीस इनवॉइस में आके यहाँ से वो तीनों सेलेक्ट करेगा और पे सेलेक्टेड कर देगा। एक तरीका तो ये है, लॉगिन करके वो कर सकता है। और एक तरीका और है जो कि हमने पेज बनाया था, ये वाला फ़ी सबमिशन वाला, कॉपी करते हैं इसको, यहाँ पे काम करते हैं, इस पे पेस्ट करते हैं फ़ी सबमिशन, और यहाँ पे आ रहा है सेशन, क्लास, नेम स्टूडेंट का और एडमिशन नंबर, कुछ भी। स्टूडेंट का नेम हमारा है स्टूडेंट टू, स्टूडेंट टू और सिंपल सर्च। तो यहाँ भी हमारे को सारी चीज़ें दिख जाएंगी। स्टूडेंट टू, ये रोल नंबर टू व्यू करेंगे, उसी के नीचे हमारे को सारी उसकी डिटेल्स दिखनी शुरू हो जाएंगी। सेलेक्ट करके पे सेलेक्टेड यहाँ से भी हम कर सकते हैं। तो दो तरीके हैं हमारे पास, चाहे हम यहाँ से करें चाहे हम वहाँ से करें, तो कोई भी ऑप्शन एक सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि साइड में मैंने यहाँ पे ऑप्शन रखा हुआ था ये वाला पे फी ऑनलाइन, सिंपल इस पर क्लिक करके भी कोई एडमिशन करता है तो पेमेंट कर सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जाएंगे, पे सेलेक्टेड करेंगे, बट यहाँ पे क्या आ रहा है, no payment method available right now, क्योंकि हमने कोई पेमेंट मेथड सेलेक्ट किया ही नहीं है अभी तक। तो उसको करने के लिए क्या करना है हमारे को, यहाँ पे हमारे को आना है यहाँ पे आ, स्कूल की सेटिंग में, एस एम स्कूल की सेटिंग में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। जैसे कि मैंने आपको एस एम एस वाला भी बोला था ना, एस एम एस गेटवे वाला, वो भी आपको यहीं मिल जाएगा। जैसे ईमेल करियर है, इसमें यहाँ पे आप डायरेक्ट ईमेल भी सेट कर सकते हैं या फिर डब्ल्यू पी मेल या फिर एस एम टी पी के थ्रू भी ईमेल सेंड कर सकते हैं। ईमेल टेम्पलेट्स हैं यहाँ पे, स्टूडेंट का एडमिशन का ईमेल टेम्पलेट कैसे हो सकता है, उसमें उसके जो शॉर्ट कोड्स होते हैं, स्टूडेंट का नाम, class, section, roll number, enrolment number, admission number, register number, login user name, email I D, password, school name, ये सब चीज़ें हैं। सब्जेक्ट डालो, बॉडी में डालो हाई स्टूडेंट नेम, उसके बाद कोई welcome note, you are from class, class डाल दें कौन सी क्लास के लिए है वो, सेक्शन डल जाएगा, रोल नंबर, मतलब इस तरीके से आप पूरा एक ईमेल बना सकते हो, सेंड कर सकते हो, टेस्ट ईमेल भी अपनी ईमेल आईडी डाल के सिंपल ना, इस तरीके से। तो ये सब चीज़ें इनेबल करने से स्टूडेंट को एडमिशन ईमेल पहुंच जाएगी। जैसे उसका एडमिशन होगा उसके पास ईमेल पहुंच जाएगी। आपको टेस्ट करना हो तो पहले टेस्ट कर सकते हो, या फिर आप एक प्रॉपर टेम्पलेट बना लो कि वही कोई स्टूडेंट एडमिशन करता है तो उसको वेलकम नोट भेजना है तो किस तरीके से भेजना है, इस तरीके से एनेबल करके। सेम वही है, इनवॉइस जनरेट अगर होता है तो उसके लिए भी आप बना सकते हो कि your invoice number this, online fee submission की टेम्पलेट क्या रहेगा वो आप बना सकते हो, है ना। ऑफलाइन फ़ी सबमिशन टेम्पलेट क्या रहेगा, इंक्वायरी का क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हो। टेम्पलेट्स बने हैं बहुत सारे। इसी तरीके से एस एम एस करियर भी है यहाँ पे।
जिसमें कि यहाँ पे इंटरनेशनल इंटरनेशनल वेबलाइजर इंडिया ये है, ये इंडिया के लिए है, ये इंडिया के लिए, ये इंडिया के लिए, इंडिया के लिए बहुत सारे यहाँ पे। इनमें से किसी भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हो। उनकी साइट पे आपको जाना है, अपना अकाउंट बनाना है, उनका एसएमएस का पैकेज लेना है, आपको बाय करना है। जब आप बाय कर लोगे तो उनकी तरफ से आपको यहाँ पे एपीआई की मिल जाती है। Click for SMS package feature and pricing. Simple इस पर आप क्लिक करेंगे, आप वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे यहाँ पे टेक्स्ट लोकल डॉट कॉम पर। यहाँ पे इनकी प्राइसिंग वगैरह भी देख सकते हो, है ना। और यहाँ पे आके सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हो, जैसे कि एशिया के लिए है, इंडिया के लिए है। अब यहाँ पे इनकी प्राइसिंग है, तो यहाँ पे आके इसकी प्राइसिंग आप चेक कर सकते हो। दस मैसेज फ्री है एंड थाउजेंड मैसेज के इतने पैसे हैं। ऐसे आप बल्क में मैसेज लेना चाहो तो बल्क में मैसेज ले सकते हो। जैसे कि आपका स्कूल है तो बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, बहुत सारे मैसेजेस जाएंगे, तो आप एक बड़ा पैकेज ले सकते हो जो कि आपका पचास हज़ार मैसेज का होगा, जो कि आपको मतलब इस तरह के अगर एडवांस रखना चाहते हो ऑप्शन तो ये सब चीज़ें करनी पड़ती हैं और लोग करते भी हैं, तो इस तरीके से कर सकते हो आप। उसके बाद नीचे आपको डेवलपमेंट में एपीआई की वगैरह सारे ऑप्शन मिल जाते हैं और आप जब बाय कर लेंगे उसके बाद आपको सारी चीज़ें वैसे भी एक्सेस अपने आप मिल जाता है। आपको लॉगिन अकाउंट जब बना लेंगे तो सारी चीज़ें आपको वहीं पे आपकी मिल जाती हैं। तो आपको वो एपीआई की डालनी होगी और उसके बाद आपको आपका जो भी उसका सेंडर है वो डालना होगा, सेव करना होगा। उसके बाद जितनी भी एक्टिविटी होंगी एसएमएस अपने आप सबके पास पहुंचता रहेगा। इसी तरीके से एसएमएस का टेम्पलेट भी है। स्कूल स्कूल स्टूडेंट एडमिशन पे कौन से टेम्पलेट जाना चाहिए, बट उसको आपको एनेबल करना पड़ेगा, ये सब चीज़ें। इसी तरीके से अलग अलग चीज़ें बहुत सारी बनी हुई हैं। पेमेंट मेथड में आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे रेजर पे और पेटीएम दो ऑप्शन हैं। इंडिया के लिए पेटीएम का है और रेजर पे भी इंडिया में चलता है, दोनों ही चलते हैं। अब यहाँ पेमेंट गेटवे लेके आपको मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। यहाँ पे आपको मेरे चैनल पे जाना है, यहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे की वीडियो मिल जाएगी मेरी वाली। आपको सिंपल या तो यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हो, web technical tips razor पे, तो आपको जो पहली पहली ये वीडियो मिल रही है जो मैंने बनाई, इसमें मैंने पूरा डिटेल में आपको प्रोसेस बताया कि एग्जैक्टली रेजर पे का इंटीग्रेशन कैसे किया जाता है अपनी वेबसाइट के अंदर, उसकी एपीआई की वगैरह कैसे मिलती है, सारी चीज़ें कैसे मिलती हैं। या फिर आप पेटीएम का भी ढूंढना चाहो तो पेटीएम का भी आप सर्च कर सकते हो, web technical tips Paytm gateway, तो भी आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी ये वाली। इसको भी आप देख के सीख सकते हो कि पे जो पेटीएम का पेमेंट गेटवे इंटीग्रेशन है वो कैसे होता है वेबसाइट के अंदर। तो दोनों के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, आपको उसको देखना है। एंड उसके बाद आप अगर फॉर एग्जांपल रेजर पे का करते हो तो इसको आपको सिंपल एनेबल करना है और आपकी जो रेजर पे की एपीआई की है वो आपको यहाँ पे डालनी होती है। अब वो आपको कैसे मिलेगी वो भी मैं आपको फटाफट से जल्दी से बता देता हूँ। तो मैं रेजर पे यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा यहाँ पे आने का, या फिर अभी आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा होगा। तो लॉगिन के बटन पे सिंपल मुझे क्लिक करना है। आपका अकाउंट पहले आपको बनाना होगा, अकाउंट नहीं बना होगा तो साइन अप करना है, अकाउंट बना हुआ है तो सिंपल नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है।
जब आप लॉगिन कर लेंगे, फर्स्ट टाइम अगर आप आ रहे होगे तो सारे आपको डॉक्यूमेंटेशन पूरे करने होंगे इनके, जो भी के वाई सी वगैरह होती है। अकाउंट को अपना एक्टिवेट करवा लेना है। अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद सिंपल सा है, आपको आपके अकाउंट में नीचे यहाँ पे आप आएंगे तो सेटिंग का आपको ऑप्शन मिलेगा, ये वाला ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का। सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहीं पे आपको ए पी आई की का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि अभी जस्ट मैंने क्रिएट किया था। आईडी तो दिख रही है पर इसकी जो, जो सीक्रेट की होती है वो यहाँ पे हाइड हो रखी होती है, ठीक है। तो मेरे पास मगर मैंने नोट करके रखी हुई है तो वो आपको की आईडी यहाँ से मिल जाती है। अगर आप रीजनरेट करेंगे तो रीजनरेट भी हो जाती है इंस्टेंट। तो इस तरीके से आपको की आईडी वगैरह मिलती है। मैं इसको फटाफट से डाल लेता हूँ, कॉपी, और की की जगह की को डालूँगा। सिंपल मुझे सेव के बटन पे क्लिक करना है। अभी मैं चेक करता हूँ कि मुझे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन मिलता है या फिर अभी भी नहीं मिलता। रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार फटाफट से, सेलेक्ट ऑल कर लेते हैं फटाफट से, पे सेलेक्टेड करते हैं। अभी आपके सामने रेजर पे का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। सिंपल मैं इस पर सेलेक्ट करूँगा, प्रोसीड टू पे करूँगा। अभी जो आप देख रहे हैं ये बटन अजीब अजीब से हो रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, गायब हो रहे हैं, समझ नहीं आ रहा। तो ये इस तरीके से कर सकते, मैं इसको भी ठीक करके आपको दिखाऊंगा। सी एस एस लिखनी है सिंपल, और कुछ नहीं करना। आ, मैं एक बार काम करता हूँ, पहले मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ और आपको एक करके दिखाता हूँ छोटा सा, मतलब करके तो नहीं दिखाऊंगा, इतनी बड़ी पेमेंट थोड़ी नहीं करूँगा मैं। यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ, पे सेलेक्टेड करता हूँ, रेजर पे, प्रोसीड टू पे, यहाँ पे ऑप्शन आएगा प्रोसीड पेमेंट का, और आपके सामने पेमेंट गेट पे यहाँ पे ओपन हो जाएगा। Study international school, total amount five thousand rupees. यहाँ से रेजर पे से फ़ोन नंबर वगैरह डाल के प्रोसीड करके पेमेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा प्रॉपर प्रोसेस है ऑनलाइन पेमेंट करने का। तो इस तरीके से आप ऑनलाइन पेमेंट वगैरह भी कर सकते हो। और इंक्वायरी से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन है, क्या रखना है क्या नहीं रखना है, ये बेसिक सी चीज़ें हैं। आप आके थोड़ा एक्सप्लोर करो ताकि आपको भी ढंग से उन चीज़ों के बारे में नॉलेज मिल सके और आप भी उसके बारे में अच्छे से सीख सको। तो ये बेसिक सी चीज़ें यहाँ से आके सेटिंग वेटिंग में सब कुछ चेक कर सकते हो। सो ये तो चीज़ थी सारी मैंने आपके सामने करके दिखा दी है। फटाफट से कुछ क्रिएट कर लेते हैं मेन्यू, देन अपने होम पेज वगैरह के डिज़ाइन को सेट करते हैं, थीम की सेटिंग को देखते हैं एंड अपने इस ट्यूटोरियल को हम एंड कर सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले अपने मेन्यू को क्रिएट करते हैं। मेन्यू को क्रिएट करने के लिए सिंपल सा है, आपको आना है यहाँ पे आपके अपीयरेंस के अंदर ही मेन्यू का ऑप्शन मिलता है आपको। आपका प्राइमरी मेन्यू जो बना हुआ है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बट मैं नहीं चाहता कि इसमें सब चीज़ें दिखें। अगर आप मेरे पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको होम, एकेडमिक, एक्टिविटी, कॉन्टैक्ट और ऑनलाइन एडमिशन का ही फॉर्म मिलता है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें रखूँगा फटाफट से। होम, अबाउट नहीं चाहिए मुझे यहाँ पे, इसको मैं रिमूव कर दूँगा। एक्टिविटी दिख रही है, अकेडमी दिख रहा है, कॉन्टैक्ट दिख रहा है और ऑनलाइन एडमिशन। तो यहाँ पे मैं ऑनलाइन एडमिशन का भी ऐड कर देता हूँ फटाफट से। तो यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन का है आई थिंक रजिस्ट्रेशन, ठीक है, रजिस्ट्रेशन वाला ही है, ऐड टू मेन्यू। तो यहाँ पे मैं इसको कर सकता हूँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ठीक है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी ओके रिपोर्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको यहाँ से हम करके सिंपल क्या करेंगे, यहाँ से सारी चीज़ें हटा के प्राइमरी मेन्यू ही रखेंगे खाली इसको, और सेव मेन्यू के बटन पे सिंपल हम क्लिक करेंगे। उसके बाद अब एक मेन्यू और क्रिएट करेंगे जो हम फुटर के लिए करेंगे, क्रिएट अ न्यू मेन्यू, और यहाँ पे इसको हम कर देते हैं, इसका नाम रखते हैं फुटर रख देते हैं सिंपल सा, क्रिएट मेन्यू। तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ फुटर को और यहाँ पे इसको फुटर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मुझे जो फुटर में मेन्यू दिखाने हैं वो फटाफट से देख लेते हैं। फुटर में हमारे कौन कौन से मेन्यू हैं। फुटर में हमारे अबाउट, कॉन्टैक्ट, एडमिशन इंक्वायरी और online fee submission. तो यहाँ पे अबाउट, कॉन्टैक्ट, एडमिशन इंक्वायरी और online fee submission. तो यहाँ पे fee submission, add menu, save menu. ठीक है, हमारे मेन्यू का काम भी हो गया। अब हमारे को क्या करना है, हमारे होम पेज के डिज़ाइन को ठीक करना है, हमारे थीम की सेटिंग्स को ठीक करना है। तो पहले एक काम करेंगे, हम होम पेज के डिज़ाइन को ठीक करेंगे, देन उसके बाद अपनी थीम की सेटिंग को ठीक करके इस वीडियो को एंड करेंगे। चलते हैं अपने होम पेज के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पे पेजेस में जाना है आपको। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहे, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ एक एक चीज़ कवर करने के बारे में, और वीडियो भी काफ़ी लंबी होती जा रही है, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पूरा डिटेल में आप लोगों को बता सकूँ। फिर भी हो सकता है मुझसे कोई चीज़ रह गई हो, क्या पता, तो आप, आपको करने में अगर कोई दिक्कत आ रही है आप मुझे कमेंट करना, मैं उसके रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। साथ ही साथ आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर मुझसे बात कर सकते हो, डायरेक्ट कुछ पूछना हो मुझसे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो यहाँ पर मेरा जो होम पेज है उस पर जाऊँगा, होम फ्रंट पेज बना हुआ मेरा, एडिट विद एलिमेंटर सिंपल मुझे करना है, इस पर क्लिक, और मैं यहाँ पे अपना होम पेज का डिज़ाइन भी ओपन कर लेता हूँ। या फिर आप सिंपल WEBTECHNICALTIPS और उसके आगे एलिमेंटर लिखोगे या फिर मेरी वेबसाइट पे आओगे तो बहुत सारे आपको ट्यूटोरियल मिल जाएंगे। तो यहाँ पे ये वेबसाइट है, ये वेबसाइट है, मतलब बहुत सारी वेबसाइट्स मैंने बना रखी है एलिमेंटर का यूज़ करके, उसके अलग अलग ट्यूटोरियल बना रखे हैं एलिमेंटर कैसे यूज़ किया जाता है। तो इसके ऊपर आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल मिल जाएंगे। आपको सिंपली सर्च करना है WEBTECHNICALTIPS एलिमेंटर या फिर WEBTECHNICALTIPS WordPress भी आप करेंगे तो भी बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, जिसमें कि एलिमेंटर की हेल्प से मैंने पूरी वेबसाइट्स वगैरह बनाई हुई हैं और उसको यूज़ करके आप भी अपने लिए बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग WordPress के ऊपर पूरा मैंने एक ट्यूटोरियल बना रखा है जिसमें कि पूरा डिटेल में WordPress के बारे में बताया। अगर आपको WordPress की नॉलेज नहीं है तो ये वीडियो भी आपके लिए मैं रिकमेंड करता हूँ, इसको आके एक बार ज़रूर देखना ताकि आपको बेसिक्स क्लियर हो जाए WordPress के, देन आप आराम से काम कर सको। ठीक है, तो अभी चलते हैं यहाँ पे अपने एलिमेंटर वाले पेज के ऊपर। यहाँ पे अगर फर्स्ट टाइम आप आए हैं तो आपको बता दूं, लेफ्ट साइड में हमारे कुछ विजेट्स होते हैं, राइट साइड में हमारा डिज़ाइन दिखता है। ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने पूरे विजेट्स की हेल्प से हम अपने डिज़ाइन को क्रिएट करते हैं, उसके डिज़ाइंस को हम ठीक करते हैं, उसकी सी एस एस स्टाइल वगैरह की हेल्प से हम सब कुछ सेट कर लेते हैं। ये नेविगेशन बार है जो कि हमारे सेक्शन वाइज हमारे को दिखता है। हमारा फर्स्ट सेक्शन है ये, सेकंड सेक्शन में जाएंगे तो ये सेकंड सेक्शन दिखा देगा, थर्ड सेक्शन में जाएंगे थर्ड सेक्शन पे ले जाएगा, fourth section, fifth section, fifth, six and seventh last section हमारा कुछ इस तरीके से। एंड उस सेक्शन के अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, कुछ कॉलम्स हैं, उसको हम सेट कर सकते हैं।
इस तरीके से हम कॉलम सेट कर सकते हैं, उसमें डिवाइडर है, उसमें हेडिंग्स हैं एंड उसमें डब्ल्यू पी फॉर्म है। इस तरीके से चीज़ों को सेट कर सकते हो। तो नेविगेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे किसी भी तरह के डिज़ाइन के लिए। जैसे कि फर्स्ट सेक्शन है, इस फर्स्ट सेक्शन में हमारा कॉलम है, इस कॉलम के अंदर हमारे डिवाइडर है, हमारा हेडिंग है, हमारे टेक्स्ट है, हमारे बटन है, सारी चीज़ें हम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, इसको सेट कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं, हमें कुछ चेंजेस करने हैं, डिज़ाइन सेट करना है, तो वो सब चीज़ें कैसे हम कर सकते हैं, वो सब चीज़ें कैसे पॉसिबल हैं। फॉर एग्जांपल मुझे टेक्स्ट चेंज करना है, द चैम्पियन स्कूल टेक्सास, मुझे ये नाम नहीं चाहिए, मुझे मेरा नाम चाहिए ये वाला जो मेरे स्कूल का नाम है, study international school Dwarka. Simple है, आपको बस टाइप करना है, वो चीज़ें आपके सामने इंस्टेंट ठीक हो जाएंगी, आपको और कुछ भी नहीं करना। अब यहाँ पे इस साइड आ रहा है कंटेंट, थोड़ा नीचे जा रहा है, थोड़ा ऊपर इस साइड होना चाहिए, उसको सेट करना है, तो वो सब चीज़ें कैसे हो सकती हैं। या फिर इस फॉन्ट के साथ हमें प्ले करना है, जैसे कि यहाँ पे ये फॉन्ट है, एच वन सेलेक्टेड है, इसका फॉन्ट का साइज़ मुझे कम करना है या फिर मुझे ज़्यादा करना है, इसकी स्टाइलिंग मुझे चेंज करनी है, तो वो मैं कैसे करता हूँ, फॉन्ट का साइज़ मैं थर्टी करता हूँ, फॉन्ट छोटा हो जाएगा। फॉन्ट का साइज़ मैं यहाँ पे सेवेंटी करता हूँ, फॉन्ट बड़ा हो जाएगा। मतलब इस तरीके से आप प्ले कर सकते हो। उसका वेट आपको नॉर्मल रखना है, उसको आपको लाइट करना है, उसको आपको बोल्ड करना है, मतलब वो टोटल आपके ऊपर, आप उसको कैसे सेट करना चाहते हो टोटली आपके हाथ में। ट्रांसफॉर्मेशन उसके अपर केस रखना है, नॉर्मल रखना है, उसकी स्टाइलिंग में कुछ उसको आपको इटैलिक करना है या फिर नॉर्मल रखना है, यहाँ से आप सारी चीज़ें प्ले कर सकते हो स्टाइल में जाके। एंड एडवांस में जाके उसकी पैडिंग वैडिंग के साथ प्ले कर सकते हो। जैसे कि मैं इस पर कॉलम को सिलेक्ट करता हूँ, इसके एडवांस में जाता हूँ, यहाँ पे इसके राइट से फिफ्टी की फिफ्टी परसेंट की पैडिंग हो रखी है, मैं इसको यहाँ से फोर्टी परसेंट की कर देता हूँ, तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा ना, सेक्शन बन जाएगा हमारा। या फिर मैं इसको ट्वेंटी परसेंट की कर दूंगा तो इस तरीके से टेक्स्ट हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हमें प्ले करनी पड़ती है, करके देखनी पड़ती है, तब हमारे को समझ आती हैं कि कौन सी चीज़ बेस्ट है, कौन सी चीज़ सेट है। तो यहाँ पे आके इसकी दोबारा टाइपोग्राफी में एक बार इसकी जो हमारा फ़ॉन्ट साइज़ है इसको हम बढ़ा देते हैं, जो नॉर्मल हमने बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर रखा है एच वन का ये कॉल करा लेगा। इसी तरीके से ये टेक्स्ट है, इसी तरीके से ये आपका ये मेन्यू होता है, मतलब बटन होता है। बटन आप टेक्स्ट चेंज करना है, लिंक कुछ डालना है, जैसे कि आपको अकेडमिक वाले पेज का लिंक डालना है, तो यहाँ पे आपको सिंपल अकेडमिक सर्च करोगे, आपका पेज आ जाएगा, उसका लिंक ऑटोमेटिक लग जाएगा। और मैं अपने डिज़ाइन के साथ साथ चलता रहूँगा, आपको लोगों को दिखाता रहूँगा कि डिज़ाइन मेरे कैसे हो, यहाँ पे कैसे है। यहाँ पे ये फिक्स इमेज है, तो मुझे इस इमेज को अगर फिक्स करना है या फिर इस इमेज को चेंज करना है तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा, स्टाइल में जाऊँगा, यहाँ पे ये इमेज है। अगर मुझे इमेज चेंज करनी है तो मैं यहाँ पे सिंपल रिमूव करके चेंज कर सकता हूँ, या फिर मुझे इस इमेज को फिक्स करना है तो मैं अटैचमेंट में जाऊँगा, यहाँ पे सिंपल फिक्स कर दूँगा, ये इमेज फिक्स हो जाएगी एज it is, जैसे मैंने अपना डेमो में दिखाया था, है ना। तो इस तरीके से इमेजेस भी ला सकते हो, होवर इफेक्ट कुछ डालना है, कुछ ट्रांजेक्शन करनी है, वो सब चीज़ आप प्ले कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हमारा फॉन्ट वगैरह भी चेंज है, हम बाद में सारे फॉन्ट वगैरह चेंज कर लेंगे, सारे के सारे फॉन्ट हम एक बार में चेंज कर लेंगे, बाद में थीम सेटिंग में जाके या फिर यहाँ पे एलिमेंटर में भी सेट कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हम नेक्स्ट जाते हैं, हमारा जो कंटेंट है कुछ यहाँ पे बोल्ड है या फिर बड़ा है। सो इसके बाद अब जैसे ये सेक्शन है उसमें मैंने थोड़ा बड़ा कर रखा है, इसको मुझे बोल्ड करना है, सिंपल इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे एच सिक्स सेलेक्टेड हो रखा है, मैं यहाँ से इसको एच फोर कर सकता हूँ या फिर एच थ्री कर सकता हूँ। मतलब जितना बड़ा एच वन, जितना एच वन मतलब बड़ा और एच सिक्स मतलब छोटा, तो उस हिसाब से आपको सेट करना होता है। हेडिंग सही है, heading one, heading two, heading three, heading four, heading five, heading six, तो इस हिसाब से आप हेडिंग सेट करना चाहो हेडिंग टू भी कर सकते हो या फिर हेडिंग थ्री या फोर बेटर रहेगा मेरे हिसाब से। उसके बाद ये नंबर्स हैं, इन नंबर्स को आप चेंज करना चाहो चेंज कर सकते हो, इनको आप थ्री करना चाहो थ्री कर सकते हो, है ना, या फिर इनको बढ़ाना चाहो या कम करना चाहो, इसके सफिक्स प्रीफिक्स ये सब चीज़ें आप सेट कर सकते हो यहाँ से। और इसके बाद यहाँ पे नीचे अगर आते हैं तो ये इमेज मैंने चेंज कर रखी है। अगर आपको मैं अपने डिज़ाइन में दिखाना चाहूँ, मैंने ये इमेज चेंज कर रखी है। सिंपल सा है, अगर कोई इमेज आपको चेंज करनी है उसको आपको इस पर क्लिक करना है, उसके स्टाइल में जाना है। सॉरी ये यहाँ से नहीं होगा, यहाँ पे जाएंगे, उसके कॉलम के अंदर I think इन्होंने इमेज डाल रखी है। तो यहाँ पे जाना है, आपको इमेज चेंज करनी है, सिंपल अपलोड करनी है, फाइल सेलेक्ट करनी है, फाइल ये इमेज है, सिंपल मैंने सेलेक्ट किया। और जैसे मैंने बोला जितनी भी इमेज यूज़ करोगे उसका आप ऑल टैग्स आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। आपके स्कूल का नाम आप डाल सकते हो यहाँ पे ऑल टैग में, सिंपल आप सर्च करें, कॉपी पेस्ट करेंगे, इंसर्ट मीडिया करेंगे, आपकी वो इमेज आ जाएगी। अब उस इमेज को आप किस कंडीशन में फुल रखना चाहते हो, आ, सेंटर में करना चाहते हो, डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हो, तो ये सेंटर सेंटर में बेटर है। और ये अटैचमेंट में स्क्रॉल में रहेगी, नो रिपीट होगी, कवर रहेगी, बिल्कुल ठीक है। तो ये सेट है बिल्कुल। एंड इसी तरीके से जो मेरा नेक्स्ट सेक्शन है वो यहाँ पे है। आ, मैंने ये सब चीज़ें थोड़ी प्ले करी इनके साथ। अगर मुझे इसको थोड़ा सेट करना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे आया, मैंने इस पर क्लिक किया, अब मैं इसकी स्टाइल पे गया। अब इसकी स्टाइल पे यहाँ पे नॉर्मल होवर का ऑप्शन आ रहा है। नॉर्मल में मैंने इसकी जो ओपेसिटी है इसको कर दिया ज़ीरो पॉइंट नाइन, और होवर पे इसकी ओपेसिटी क्या रहेगी, पूरी रहेगी, इस तरीके से रहेगी। बट यहाँ पे एनिमेशन भी चाहिए होवर पे, तो होवर पे मैं इसको फ्लोट कर सकता हूँ, है ना, या सिंक कर सकता हूँ फ्लोट। इस तरीके से एनिमेशन आ रही है आपके सामने वहाँ पे दिखाया है। तो इस तरीके से आप एनिमेशन वगैरह ऐड करके थोड़ा अट्रैक्टिव बना सकते हो अपने टेम्पलेट्स को, बने बने टेम्पलेट्स अगर आप यूज़ करते हो। जैसे कि जैसे कि ये सेक्शन है, इस सेक्शन में मैंने क्या किया, इसके बैकग्राउंड पे मैंने एक इमेज डाल दी, है ना, इस सेक्शन के बैकग्राउंड में। तो मैं यहाँ पे स्टाइल में आऊँगा एक बारी, यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे मैंने इसी में इनकी एक इमेज उठाई थी, I think ये वाली इमेज उठाई थी शायद मैंने, हाँ यही वाली इमेज उठाई थी मैंने, और मैंने इसको यहाँ पे इंसर्ट मीडिया कर दिया था सिंपल। तो कुछ इस तरीके से दिखने लग गया था मुझे सेक्शन। अब इसके ऊपर मैंने एक ब्लैक ओवरले भी डाला है, अगर आपको दिखाना चाहूँ, एक ब्लैक ओवरले भी डाला है मैंने इसके अंदर। तो ब्लैक ओवरले कैसे डलता है, यहाँ पे आप आएंगे इसके ऊपर, इसमें आप आएंगे, यहाँ पे इसमें जाएंगे आप, ब्लैक करेंगे। अब इसको आप सिक्स करना चाहो तो सिक्स कर सकते हो, मैंने यहाँ पे इसको सिक्स ही किया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स किया हुआ है। और इसकी एक चीज़ है, पोजीशन मैंने फिक्स रखी हुई है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे आएंगे तो ये फुल है, पोजीशन सेंटर सेंटर रखी है मैंने, और इसको मैंने यहाँ पे फिक्स किया हुआ है और सिंपल से इसको नो रिपीट किया हुआ है और यहाँ पे इसको मैंने कवर किया हुआ है। इस तरीके से मैंने सेट किया हुआ है। अब यहाँ पे मैं आऊँगा तो ये ये टेक्स्ट विजिबल नहीं है, सिंपल मुझे इस पर क्लिक करना है, स्टाइल में जाना है, जो टेक्स्ट का कलर है मैं इसको वाइट कर सकता हूँ। सेम इसी तरीके से मुझे इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे इसकी स्टाइल में जाऊँगा। अब इसके नॉर्मल पे, अब इसके नॉर्मल पे कंटेंट में जाऊँगा मैं। कंटेंट में आने के बाद यहाँ पे मैं इसकी सिंपल जो कलर है उसके वाइट कर सकता हूँ। ऐसे ही मैं इसके जो डिस्क्रिप्शन है इसको मैं यहाँ से वाइट कर सकता हूँ। और मैं एक बार इसको कॉपी कर लूँगा यहाँ से, एंड उसके बाद सिंपल यहाँ पे आना है मुझे पेस्ट स्टाइल, सिंपल यहाँ पे आना है पेस्ट स्टाइल। इस तरीके से सेक्शन भी मैंने यहाँ पे प्ले किया हुआ है। और यहाँ पे अगर मैं आता हूँ इस सेक्शन के अंदर, जबकि मेरा ये वाला सेक्शन है, यहाँ पे ऊपर से भी पैडिंग है, नीचे से भी पैडिंग है, बट इस वाले में सिर्फ नीचे से पैडिंग है। तो इस सेक्शन को मुझे ठीक करना तो सिंपल मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे इसके कॉलम सॉरी सेक्शन पे जाऊँगा, यहाँ इसके एडवांस में जाऊँगा, नीचे बॉटम से हंड्रेड है तो इसको मैं टॉप से भी हंड्रेड कर सकता हूँ, तो टॉप से भी हंड्रेड मिल जाएगा। सिंपल सा है, कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। तो इस तरीके से अपने सेक्शन पे, डिज़ाइन पे, एलिमेंट्स पे प्ले करके अपने डिज़ाइन को हम ठीक कर सकते हैं। तो मैंने आपके सामने दो मिनट फटाफट करके दिखा दिया कि होम पेज में कुछ एडिट करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। और एक चीज़ और होती है यहाँ पे एलिमेंटर में ही, इसकी अगर हम सेटिंग्स में जाएंगे, यहाँ पे साइट सेटिंग में जाएंगे तो साइट सेटिंग में ही यहाँ पे हमें कुछ ग्लोबल कलर हो गए, कुछ कलर हमें डिफाइन करने हैं वो कर सकते हैं। ग्लोबल फॉन्ट हो गए, कुछ फॉन्ट्स हमें यहाँ पे सेट करने हैं वो हम सेट कर सकते हैं। जैसे रोबोट हमें डला हुआ है बाय डिफॉल्ट, एंड सेकेंडरी यहाँ पे रोबोटो स्लैब डला हुआ है, तो मैं उसकी जगह रोबोट कंडेंस्ड कर सकता हूँ यहाँ पे। इसी तरीके से और भी बहुत सारे अलग अलग फॉन्ट आप मतलब ज़्यादा ही फॉन्ट आपको यूज़ नहीं करने होते, एक दो फॉन्ट ही आपको यूज़ करने होते हैं। अपडेट कर सकते हैं इसके साथ यहाँ पे, यहाँ से हम बैक जा सकते हैं, इसकी टाइपोग्राफी में जाके हम सेट कर सकते हैं एच वन का क्या रखना है, एच टू का क्या रखना है, या फिर टेक्स्ट कलर क्या रहेगा, उसकी टाइपोग्राफी क्या रहेगी, सारी चीज़ें हम सेट कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। और टाइप बाय डिफ़ॉल्ट ये डिफ़ॉल्ट ही आ रहा है, तो ये थीम से सब कुछ उठा रहा है, तो यहाँ से इसको हम अपडेट कर देते हैं। थीम में जाते हैं, अब सारा काम थीम की सेटिंग का है, हमारे को अपने थीम से सब कुछ सेट करना है। तो चलते हैं फटाफट से इसको क्रॉस करके यहाँ से क्रॉस करते हैं, इस पर क्लिक करना है, एग्जिट करना है, इसको अप्लाई कर देते हैं, इसको लीव कर देते हैं। तो चलते हैं सबसे पहले यहाँ पे अपने अपीयरेंस के अंदर, कस्टमाइज़ के अंदर, यहीं से सारे हमारे को सेटिंग वेटिंग थीम सब कुछ ठीक करनी है। जो हमारा अब लास्ट पार्ट रह गया हमारे इस वीडियो का, ये वाला थीम की सेटिंग। ब्लॉग के बारे में भी मैं अभी आपको बता दूंगा, बाकी थीम की सेटिंग सबसे इंपॉर्टेंट है, मस्ट है, इसको हम देख लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे ग्लोबल में आना है आपको, टाइपोग्राफी में आना है, यहाँ पे हमारे को सेट करना है कि हमें कौन से फ़ॉन्ट के साथ जाना है। यहाँ पे अलग अलग बहुत सारे फ़ॉन्ट आपको मिल जाते हैं, तो आपके ऊपर है कौन से फ़ॉन्ट के साथ आपको जाना है, आप यहाँ से सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो फिलहाल मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। और बेस फ़ॉन्ट में बॉडी फ़ॉन्ट क्या रहेगा, रोबोटो, ठीक है। हेडिंग फ़ॉन्ट क्या रहेगा, जॉर्जिया है, इसको मैं यहाँ से रोबोटो कंडेंस कर देता हूँ क्योंकि मुझे एक ही फ़ॉन्ट की तरफ रखना है, मतलब अलग अलग फ़ॉन्ट नहीं रखना, एच वन का अलग, एच टू का, ये सब चीज़ें प्रोफेशनल नहीं लगती हैं। आपको एक ही फ़ॉन्ट रखना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा दो फ़ॉन्ट, इससे ज़्यादा नहीं रखना चाहिए, ठीक है। और इनहेरिट का मतलब यहाँ पे ये रहता है जो बाय डिफ़ॉल्ट आपका लास्ट फ़ॉन्ट आपने सेलेक्ट किया उसी को फॉलो करेगा हर जगह। तो टाइपोग्राफी में कुछ इस तरीके से काम करना होता है। कलर में यहाँ पे आपको पैटर्न्स मिल जाते हैं, अलग अलग काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, है ना। आप चेंज करना चाहो पैलेट कलर तो यहाँ से चेंज कर सकते हो, बट बाय डिफ़ॉल्ट मेरा जो सिलेक्टेड है वो थीम के हिसाब से मेरे बिल्कुल सेट है, मुझे इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और कलर के बाद अब बारी आती है यहाँ पे कंटेनर की। कंटेनर ठीक है, बटन भी ठीक है, हमारे बटन भी छेड़ने की हमारे को ज़रूरत नहीं है। स्क्रॉल टू टॉप का ऑप्शन आपको अनेबल रखना है, आप अनेबल कर सकते हो। राइट साइड में नीचे की तरफ आ जाएगा, यहाँ पे भी आपके सामने देखते हैं आप, ये आपके सामने आ गया। अब इसका आइकन का साइज़ आपको बढ़ाना हो बढ़ा सकते हो, लेफ्ट राइट करना वो कर सकते हो। एंड उसके बाद आपका यहाँ पे बैक करेंगे आप। अब आते हैं आपकी मेन चीज़ जो है हेडर बिल्डर, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है फ़िलहाल। आपका लोगो, आपका प्राइमरी मेन्यू, आपके सोशल आइकन्स। अब ये हम अपने डिज़ाइन में देखते हैं तो हमारा हेडर कैसा है, लेफ़्ट राइट इस तरीके से हमारा चल रहा है। तो अभी यहाँ पे क्या करना है, सोशल वाले आइकन को मुझे डालना है यहाँ पे ऊपर, ठीक है। और जो प्राइमरी मेन्यू मेरा रहेगा वो मेरा रहेगा इस साइड, राइट साइड में। मुझे यहाँ पे एक बटन चाहिए तो मैं उस बटन को यहाँ पे ऐड करूँगा और बटन मेरा ये रहा। और इस बटन पे क्या रहेगा, पे फी ऑनलाइन। अब मेरे जो फीस ऑनलाइन का जो मेरा यूआरएल है वो मुझे कहाँ से मिलेगा, आपको सिंपल अपने पेजेस में जाना है। अब यहाँ पे ऑप्शन है फ़ीस सबमिशन का, आपको सिंपल राइट क्लिक करना है, कॉपी लिंक करना है, आपको यहाँ पे आना है और सिंपल इसको यहाँ पे आपको सिंपल इसे पेस्ट कर देना है। ये आपका लिंक है पे फी ऑनलाइन का। अब इसको आप न्यू टैब में खोलते हैं या नहीं खोलती, टोटली आपके ऊपर है, आप इसको सेट कर सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से। आपको इसका टेक्स्ट का कलर क्या रखना है, यहाँ पे हमने वाइट रखा है। बैकग्राउंड कलर क्या रखना है, हम बैकग्राउंड कलर ये रखेंगे, टेक्स्ट का कलर हम इसका वाइट रखेंगे, है ना। इस तरीके से सेट कर सकते हो। या फिर हम एक काम कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर हम थोड़ा लाइट रख लेंगे ये वाला, और बॉर्डर कलर हमें रखना है तो बॉर्डर कलर हम ये रख लेंगे। और होवर पे अगर कुछ चेंज करना है तो होवर पे हम चेंज कर सकते हैं। जैसे होवर में बैकग्राउंड हम इसका ब्लैक कर देंगे, टेक्स्ट का कलर तो चलो वाइट ही रहेगा, और जो इसका बॉर्डर रहेगा वो भी थोड़ा डार्क ही रहेगा। तो इस तरीके से हम सेट कर सकते हैं यहाँ पे। इसके मेन्यू वगैरह को भी सेट कर लेंगे, मेन्यू का नेविगेशन वगैरह भी हम चेंज कर लेंगे, उससे वो सब चीज़ें सेट हो जाएंगी। अब ये छोटा है, थोड़ा बड़ा है, यहाँ से इसको हम फॉन्ट से या फिर बॉर्डर की विड्थ वगैरह या फिर इसकी पैडिंग वैडिंग दे के भी हम इसको सेट करना चाहें सेट कर सकते हैं। अगर मैं जीरो कर दूंगा तो बिल्कुल जीरो हो जाएगा। अब मुझे इसकी पैडिंग किस तरह से चाहिए, टेन, तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। या फिर मैं एक काम कर सकता हूँ, राइट से पंद्रह और लेफ़्ट से भी पंद्रह, थोड़ा इस तरीके से गैप आएगा, देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से चीज़ें हम सेट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे एक चीज़ और है, ऊपर ये सेक्शन डला हुआ है, एक बार आई हुई है, ये इस तरीके से चीज़ें हैं। तो ये सब चीज़ें कैसे सेट हो सकती हैं इसको भी फटाफट से हम देख लेते हैं। यहाँ पे हम कॉपी कर लेते हैं इसको। अभी यहाँ पे मैं जाऊँगा ऊपर की तरफ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं डालूँगा एक text S T M L one.
और इस एच टी एम एल वन पे मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो टेक्स्ट मैं डाल दूँगा वो टेक्स्ट मेरा यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। सिंपल मैं इसको यहाँ से पेस्ट करूँगा, मेरा ये टेक्स्ट विजिबल हो जाएगा। बट मुझे इसका कलर बैकग्राउंड का कुछ और चाहिए, मुझे इसके डिज़ाइन पे जाना पड़ेगा। बैकग्राउंड पे जाऊँगा, यहाँ से मैं इसका कलर ये रख सकता हूँ, ये रख सकता हूँ, जो भी मुझे ठीक लगे मैं रखूँगा। यहाँ पे जाऊँगा, अब मुझे इसको जो इसका कलर है मुझे इसको वाइट करना पड़ेगा, तो मुझे सिंपल यहाँ पे आना है, इसको यहाँ से हम वाइट करेंगे तब ये टेक्स्ट विजिबल होगा, वरना विजिबल नहीं होगा। और एक चीज़ और है, इसकी जो हाइट है मैं थोड़ी ज़्यादा लग रही है मुझे, इसको मैं थर्टी फाइव कर देता हूँ ताकि देखने में थोड़ा ठीक लगे। एंड राइट साइड में इसके सोशल आइकन्स हैं, कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं। सोशल आइकन्स को कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। डिज़ाइन में जाएंगे, सिंपल डिज़ाइन में जाने के बाद आइकन कलर हमारा क्या रहेगा, वाइट एंड होवर पे ब्लैक हो जाता है। तो आइकन कलर हमारा रहेगा यहाँ पे वाइट, होवर पे ये इस तरीके से ब्लैक हो जाएगा। बट ये ब्लैक होवर पे ठीक लग नहीं रहा, इस तरीके से रखेंगे तो फिर भी मच बेटर है। एंड लेबल कलर है नहीं, बैकग्राउंड कलर कोई है नहीं, इस तरीके से हम सेट कर सकते हैं। एंड आइकन की स्पेसिंग थोड़ी हम कर देते हैं कम, कुछ ज़्यादा स्पेसिंग है तो आइकन की स्पेसिंग थोड़ी मैंने कम कर दी है, यहाँ पे टेन कर दिया है। और उस आइकन के साथ यहाँ पे एक टेक्स्ट भी आ रहा है, स्टूडेंट एंड टीचर लॉगिन। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, एच टी एम एल टू करना है और यहाँ पे सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मुझे जनरल में आना है, सॉरी इसको मुझे इधर करना है एच टी एम एल टू को, इस पर आना है मुझे एच टी एम एल टू पे और यहाँ पे मैं सिंपल लिख लेता हूँ स्टूडेंट टीचर लॉगिन और इस तरीके से थोड़ा स्पेस बना देता हूँ। बट यहाँ पे मुझे इस पर लिंक डालना है। अब लिंक क्या रहेगा, लिंक पे इस पर क्लिक करेंगे, जो लिंक रहेगा वो रहेगा लॉगिन का, मेरा जो लॉगिन का पेज है उसका लिंक रहेगा। तो सिंपल मैं इस पर क्लिक करूँगा, वो ऑटोमेटिक यूआरएल वो वाला उठा लेगा और मुझे यहाँ से इसको मगर वाइट भी करना पड़ेगा। तो वाइट करने के लिए मैं काम करूँगा, सबको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसको वाइट करूँगा। इस तरीके से यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। तो ये मेरा सेक्शन ऊपर वाला भी बन गया एक तरह से। और अब मैं अगर आ, अपने फुटर की अगर बात करूँ तो इसको एक बार पब्लिश कर देता हूँ और अपने फुटर को भी एक बार फटाफट से देख लेता हूँ। यहाँ पे आता हूँ फुटर बिल्डर पे, तो फुटर बिल्डर कुछ हमारा इस तरीके से है। यहाँ से अगर मुझे इसका नाम वगैरह चेंज करना है तो मैं सिंपल है, इसका नाम यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। विजेट वन में जाऊँगा एंड यहाँ पे यहाँ से मुझे कुछ भी चेंज करना है तो मैं इस तरीके से चेंज कर सकता हूँ। जो भी मेरा स्कूल का नाम है, फॉर एग्जांपल मेरे स्कूल का नाम है यहाँ पे स्टडी इंटरनेशनल स्कूल, सिंपल मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा, स्टडी इंटरनेशनल स्कूल यहाँ पे मेरा आ जाएगा इसकी जगह, है ना। और टेक्स्ट चेंज करना है, टेक्स्ट यहाँ से चेंज कर सकता हूँ, यहाँ पे कुछ चेंज करना है तो बिल्कुल बहुत ही ईजी है। और यहाँ पे मेरा फॉन्ट भी आ गया फुटर में, सारी चीज़ें मेरी बिल्कुल बाय डिफ़ॉल्ट सेट हैं। कॉपीराइटेड वाले में भी कॉपीराइट आ रहा है, पावर्ड बाय स्कूल ये लिखा हुआ आ रहा है। अगर मुझे कुछ चेंज करना है तो यहाँ से मैं चेंज करना चाहूँ तो चेंज कर सकता हूँ। अगर मुझे ये नहीं चाहिए पावर्ड बाय स्कूल, क्योंकि स्कूल की वेबसाइट है, स्कूल का नाम आ रहा है, आप सिंपल से ऐसे रख सकते हैं कॉपीराइट तो स्कूल का नाम जो भी हमारा साइट का टाइटल रहेगा वो ऑटोमेटिक यहाँ से उठा लेगा साइट का टाइटल। अब साइट का टाइटल कहाँ से डिफाइन होता है, साइट का टाइटल भी देख लेते हैं फटाफट से एक बारी। ये रही site identity, site title and logo, और ये रहा हमारा साइट का टाइटल। यहाँ मैं पूरे स्कूल का नाम डाल देता हूँ, स्कूल इंटरनेशनल स्कूल, तो यहाँ पे आ जाएगा school international school, study international school sorry. तो इस तरीके से सब चीज़ें काम करती हैं। हेडर हो गया हमारा, फुटर हो गया। अभी यहाँ पे जो हमारा मेन्यू है इसका हमारा जो फॉन्ट है वो ठीक नहीं लग रहा मुझे, तो मेन्यू के हम यहाँ पे डिज़ाइन में जाएंगे एंड यहाँ पे जो फॉन्ट है इसको हम सिंपली कर देंगे। सो इसको यहाँ पे हम सिंपली करेंगे रोबोटो, या फिर रोबोटो कंडेंस भी करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा फॉन्ट है रोबोटो। और इसका फॉन्ट वगैरह बढ़ाना हो तो यहाँ से हम फॉन्ट बढ़ा सकते हैं, सिक्स सिक्सटीन कर सकते हैं इसको। इस तरीके से फॉन्ट वॉन्ट वगैरह बढ़ा सकते हैं हम यहाँ पे। और यहाँ बटन पे भी आके बटन में भी इसकी फटाफट से एक बारी डिज़ाइन में जाके इसके फ़ॉन्ट को भी हम सेट करना चाहें तो फ़ॉन्ट को सेट कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे फ़ॉन्ट पे आना है सिंपल, और जो फ़ॉन्ट आपने रखा है उसी को यहाँ पे आप कॉल करा सकते हो, रोबोटो। ठीक है, तो ये भी कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अभी यहाँ पे मेरे पास कुछ सी एस एस है आप लोगों के लिए, जो कि मेरे इसमें से मैं निकाल के आपको फटाफट से दे देता हूँ। अब मैं इसी वीडियो के नोटपैड फाइल एक दे दूंगा, उस नोटपैड फाइल में ही आपको सी एस एस मिल जाएगी, जो कि कुछ काम आएगी आपकी, जो कि हमारे कुछ बटन सही से विजिबल नहीं हो रहे थे जब हम पेमेंट कर रहे थे, या फिर कुछ हम लॉगिन सेक्शन करते हैं स्टूडेंट का, वहाँ पे चीज़ें विजिबल नहीं होती हैं। तो यहाँ पे पूरी सी एस एस लिखी हुई है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और अपने यहाँ बैक करके अपने इस वाले सी एस एस में डाल देता हूँ, इस वाले कस्टम सी एस एस वाले सेक्शन में डाल देता हूँ, एडिशनल सी एस एस वाले में, और ये मेरा जो बाकी चीज़ें हैं वो दिखनी शुरू हो जाएंगी, वो सेट हो जाएंगी बिल्कुल। पब्लिश कर दूंगा इसको यहाँ से मैं। अब एक बार चलते हैं यहाँ पे जो ये चीज़ें आ रही है ना, ये सब सेट करने के लिए। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, राइट साइड में ये भी देख रहे हो, इसको भी हम सेट कर लेंगे बारे में। रिफ्रेश करेंगे, खाली मैंने वो कोड डाला है, उसके बाद ऑटोमेटिक सेट हो गया, ये बिल्कुल सेट हो गया आपके सामने, पे सेलेक्टेड। ये अब वो गायब नहीं होगा, वो बिल्कुल ठीक रहेगा, है ना, ऐसे रहेगा ये। और राइट साइड वाला भी हमारा ठीक हो गया। तो वो सी एस एस डालने के बाद ये चीज़ हुई है, सी एस एस डालने का है ये फ़ायदा है। तो ये सब चीज़ें सेट कर दी हैं, हमारी जो बेसिक सेटिंग थी वो भी हो गई है ऑलमोस्ट डन। एक बार अपनी वेबसाइट को एक बार ओपन करके चेक करके देखते हैं यहाँ पे कि कैसे लग रही है हमारी वेबसाइट। लॉग आउट करते हैं इसको यहाँ से और इसको यहाँ पे एक बार ओपन करके चेक कर लेते हैं। ये ठीक है, ये भी ठीक है। ये लॉगिन वाला बटन काम नहीं कर रहा हमारा, एक बार चेक कर लेते हैं लॉगिन वाला बटन काम क्यों नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे इस पे जाएंगे, ओके, इस पर यहाँ पे लॉगिन ये करना था, उसके बाद एंटर करना था, पब्लिश करना था। अब ये लॉगिन वाला बटन काम करेगा। रिफ्रेश करके हम फटाफट से चेक कर लेते हैं। रिफ्रेश करते हैं, ये लॉगिन वाला बटन अब हमारा काम कर रहा है आपके सामने, नए पेज पे खुलेगा। इसी तरीके से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाला अगर खोलें वो भी खुलेगा, सारी चीज़ें प्रॉपर खुलेंगी। पे फी ऑनलाइन का खोलें वो खुलेगा। एडमिशन इंक्वायरी का करना हो वो खुलेगा। कॉन्टैक्ट अस का पेज हमारा खुलेगा। अबाउट अस का पेज हमारा खुलेगा। तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ हमारी काम कर रही है, फंक्शनैलिटी सारी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही हैं। ऑलमोस्ट हमारी ये वीडियो अब हो चुकी है डन। एक ब्लॉग का सेक्शन अगर ब्लॉग का भी आपको बताना चाहूँ तो ब्लॉग का भी फटाफट से बता देता हूँ। ब्लॉग के लिए क्या करना है, ये पोस्ट होती है यहाँ पे, यहाँ पे हमारे को अपनी पोस्ट को लिखना होता है सिंपल। अगर मैं आपको एक लिख के दिखाना चाहूँ, ऐड न्यू करता हूँ, डमी टेक्स्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें होती हैं, एक आपका टाइटल होता है, एक आपका डिस्क्रिप्शन कंटेंट एरिया होता है और राइट साइड पैनल होता है। तो यहाँ पे करते हैं नर्सरी एडमिशन ओपन, ठीक है। यहाँ पे डमी टेक्स्ट कुछ भी डाल देता हूँ, इस तरीके से डाल दिया। अब मुझे यहाँ पे आना है पोस्ट वाले सेक्शन में, यहाँ पे मुझे कुछ कैटेगरी पहले क्रिएट करनी होगी क्योंकि मैंने कोई क्रिएट नहीं की कैटेगरी। तो यहाँ पे मैं ऐड न्यू करूँगा एडमिशन, ये मैंने एक कैटेगरी बना दी एडमिशन की, ताकि ये पोस्ट मेरी एडमिशन कैटेगरी में जाए। उसके कुछ टैग हैं तो मैं डाल दूँगा नर्सरी एडमिशन या फिर एडमिशन, है ना। इस तरीके से टैग वगैरह डालने होते हैं। फीचर इमेज आप कोई डाल सकते हो, सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं बाय डिफ़ॉल्ट मीडिया लाइब्रेरी में से कोई सी भी, ये सिलेक्ट कर लेता हूँ, सेट फीचर इमेज। और उसके बाद यहाँ पे एक्सपर्ट वगैरह का कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब ठीक है, ओके। तो यहाँ पे मैं सिंपल इसको पब्लिश कर दूँगा, पब्लिश कर दूँगा और यहाँ पे मेरा एक पोस्ट बन जाएगा। अब इस पोस्ट को मुझे देखना होता है, मैं देख सकता हूँ, सिंपल इसको ओपन न्यू करूँगा तो इस तरीके से मेरी ये पोस्ट बन गई है, है ना। इस तरीके से कोई किसी को कमेंट करना हो, कुछ पोस्ट की इंक्वायरी करनी हो कर सकता है। और ये मेरा फीचर इमेज, क्योंकि मैंने डमी उठा ली कोई सी भी, ये एडमिशन है, category, leave comment, title, description. इस तरीके से आपका ब्लॉग सेक्शन काम करता है। आपको अगर ब्लॉग सेट करना है तो ब्लॉग कैसे सेट कर सकते हो वो भी एक बार फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जाएंगे हम डैशबोर्ड में, डैशबोर्ड के अंदर हम काम करेंगे पेजेस, पेजेस के अंदर ऐड न्यू, और ऐड न्यू में सिंपल ब्लॉग, पब्लिश पब्लिश, और इसको करें हम एग्जिट। तो यहाँ पे हम आएंगे नीचे सेटिंग में, रीडिंग के अंदर यहाँ पे होम सेलेक्टेड है, पोस्ट पेज में आपको ब्लॉग सेलेक्ट करना है और सिंपल इसको करना है सेव। और एक चीज़ मुझे और याद आ गई यहाँ पे आने के बाद कि हमें इसकी सेटिंग में जाना है, इसकी जनरल सेटिंग में जाना है, और जैसे कि मैंने बोला था साइट अगर हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो हमारे को इसको लेवल टू करके सेव चेंजेस करना है। फ़िलहाल हो गया ओके रिपोर्ट ये। अभी मुझे एक काम करना है, मेरे अपीयरेंस के अंदर मेन्यू में जाना है। मैं ब्लॉग सेक्शन अपने टॉप नेविगेशन में भी ऐड कर रहा हूँ और बॉटम नेविगेशन में भी ऐड करके आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से ये सब चीज़ें वर्क करती हैं। फुटर सेलेक्टेड है, व्यू ऑल करूँगा, ब्लॉग में जाऊँगा, ऐड टू मेन्यू, इसको कर देता हूँ सबसे आगे या फिर कॉन्टैक्ट के बाद में, सेव मेन्यू। एंड उसी की तरह मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा अपना दूसरा जो मेरा प्राइमरी मेन्यू है, सेलेक्ट मेन्यू, और यहाँ पे भी मैं व्यू ऑल करूँगा, ब्लॉग को करूँगा ऐड टू मेन्यू, और यह लास्ट में यहाँ पे ब्लॉग आ गया, सेव मेन्यू। अभी चलते हैं यहाँ पे हमारी वेबसाइट की तरफ जो कि है ये वाली। कॉपी कर लेता हूँ इसको फटाफट से, यहाँ पे आएंगे, पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ब्लॉग यहाँ पे भी ऐड हो चुका है और ब्लॉग यहाँ पे भी ऐड हो चुका है। अब अगर मैं ब्लॉग पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे दो आएंगे, एक हेलो वर्ल्ड का और एक ही आएगा। हेलो वर्ल्ड कुछ नहीं होता, उसको हम छोड़ सकते हैं। ब्लॉग पे क्लिक करके यहाँ पे हमारे हमारे सारे ब्लॉग दिखने शुरू हो जाएंगे डिटेल में, ठीक है। तो इस तरीके से ब्लॉग सेक्शन भी काम करता है, आप ब्लॉग भी क्रिएट कर सकते हो, ब्लॉग से भी अपनी वेबसाइट के अंदर अच्छा खासा ट्रैफिक लेके आ सकते हो। तो अगर कोई भी अभी तक आपको डाउट हो रही है, कुछ भी कंफ्यूजन हो रही है इस ट्यूटोरियल को लेके, आप मुझे अभी के अभी वीडियो के साथ कमेंट करो एंड मुझसे पूछ सकते हो। एंड गाइस आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी मुझसे बात करना चाहो तो बात कर सकते हो। कुछ भी आपकी क्वेरीज आप मुझसे वहाँ पे आके पूछ सकते हो, अपने क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हो, यहाँ पे डायरेक्ट मैसेज में मुझसे बात करना चाहो तो कर सकते हो अपनी प्रॉब्लम से रिलेटेड। तो अभी तक की आज के जो ट्यूटोरियल था School Management से रिलेटेड, वो ऑलमोस्ट हमारा हो चुका है डन। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने पूरी बताने की कोशिश की थी अपनी तरफ से, कुछ रह गया हो तो मुझे आप लोग कमेंट करना, देन मैं आपके कमेंट का यहाँ पे वेट करूँगा। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, लोगों के साथ शेयर करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब जरूर करना। एंड जैसे कि मैंने वीडियो में सब कुछ आपको कवर करके दिखा दिया, जैसे कि स्टार्टिंग में बताया था कि जो जो मॉड्यूल हम कवर करने वाले सब कुछ आपको बताएं, फिर भी आपके कोई डाउट रह गए हैं तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मुझसे डायरेक्ट बात करनी हो तो बात भी कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे अपने यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।